तेरे कैलाशों के अंत न पाए अंत बे अंत तेरी माया ओ भुले बाबा अंत बे अंत तेरी माया तो स्टूडेंट्स सभी का स्वागत है Learn and Share के इस प्लेटफर्म पर आज के इस धमाकेदा 12th क्लास Chemistry के और गयनिक के एक और वन शॉट में कायदे से देखा जाए तो यह और गयनिक केमेस्ट्री का 12th क्लास का पहला चेप्टर है जिसका वन शॉट हम लोग यहां पर आज शुरू कर रहे हैं जिसका नाव है Hello Alkane और Hello Arine तो आज एक ही लेक्चर में अपने इसको पूरा पढ़ने वाले हैं पूरा डीटेल से मतलब बुक में जितना भी कॉंटेंट दे रखा है सारा हम आज के आज ही कवर करने वाले हैं बिल्कुल भी टेंशन आप लोगों को नहीं लेनी है अब सब जने सुनेंगे मेरी बात ध करनेक्शन नहीं टूटेगा पूरा चैप्टर शुरू से एंड तक कनेक्ट हो जाएगा आपके दिमाग में दूसरा नियम है हमारे पास में कि यहां पर क्लास में आप हो और हम है बस तीसरा कोई है ही नहीं कोई नहीं है क्यों क्यों क्योंकि मैं जो बोल रहा हूं आपको उस पर ध्यां देना है चैट में चले गए अरे शिष्टर तुम आ गई गया ब्रदर तुम आ गया डियर फ्रेंड कई से हो करिश्मा कहां गई थी तुम कल क्यों नहीं आई थी तो तुम्हारा उससे बहुत बड़ा समय व्यर्थ हो रहा है जो आपका बहुत जादा कीमती स जाएगा उनको तो लेकिन जो पड़ी सीधा पहली बार वन शॉट ही रहें क्योंकि उनके पास समय नहीं जा गई अभी है तो उनको मेरी एडवाइस रहेगी कि वो फिर ना वन शॉट को या तो फिर दो बार देखने वो इस बात पर बहुत जादा ध्यान नहीं कि हम क्या क ऐन कोई चीज है हमारे पास में अपन जब चैप्टर शुडू करेंगे तो सब से पहले क्या देखेंगे इनको फहीं परीच siis कह ती यह क्या चीज हूति यह देखेंगें सब से बाद में इनका अपन लोग क्या देखेंगे कि कोई वरगी करण कर रखा है क्या कि ऑगर 2 हि तो इस तरह का basic एक वर्गी करण फिर हम लोग नाम पद्दती सीखते हैं IUPAC नाम से संभावना होती है exam में एकात question आने की फिर उसके बाद क्या है हमारे पास में इनके आजाते हैं विर्चन बनाएं कैसे इसको बनाओगे कैसे chemical reactions तो वहाँ पे कुछ-कुछ chemical reactions important होती है उनसे question आ सकते है फिर उसके बाद हम लोग इस ऑटर में क्या पढ़ेंगे बहुत एक गुण धर्म की इसका बहुत एक गुण धर्म क्या है इसका बहुत एक गुण धर्म क्या है ये क्या-क्या बना करके दे सकते हैं तो इस पूरे सिलसिले में जो खास करके नेम रियक्शन्स होती है वो हमारे लिए बहुत ज़्यदा important है, नॉमनक्लेचर हमारे लिए important है और उसके लावा इस chapter में हमें एक आप देखोंगे ना किसा चलता है मुद्दे की बात तो मुद्दे की बात यह है, चैप्टर शुरू ही कर रहे है तो हमें देखने को मिल रहा है सबसे पहले हलोजन क्या होता है, भया हलोजन X होता है, X क्या-क्या हो सकता है फ्लोरीन हो सकता है, क्लोरीन हो सकता है, ब्रोमीन हो सकता है, आयोडीन हो सकता है, सबको पता है फिर इसके बाद में हमने कहा, हेलो एलकेन क्या होता है तो इसको ध्यान से सुन लो, हमसे कोई परिभाशा नहीं पूछता है कि हेलो एलकेन क्या है, हेलो एरीन क्या है बाकी डीटेल लेक्चर में तो सब कुछ ही रहता है बट यहां पर मैं कोशिश करूँगा कि मैं आपका कम से कम कम से कम समय लूँ तो हेलो एलकेन क्या है सब जने स्टूडेंट सुनें के ध्यान से कि भाईया ये एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन में एकस जुड़ा हुआ होता है एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन क्या होता है एक ऐसा हाइड्रोकार्बन जो सीधी चेन है एलिफेटिक का मतलब होता है चेन वाला हाइड्रोकार्बन यह जैसे आप यहां देखो कि न एलकिल हेलाइड है एल्किल हेलाइड का क्या मतलब होता है कि भाईया एल्किल मतलब वही कार्बन चेन की बात हो रही है और हेलाइड मतलब हेलोजन लग रहा है उसमें जागर के एक्स जागर के उसमें लग रहा है तो यह हो गया एल्किल हेलाइड मतलब short में आप यह ध्यान रखेंगे कि कोई R है और उससे जो है X जुड़ा हुआ है R क्या है? कार्बन की चेन है उससे क्या जुड़ा हुआ है? X जुड़ा हुआ है X क्या है? X hello जैने ना तो यह कार्बन की चेन है, ऐसे हो सकता है हैलोजन उसमें लगा हुआ होगा, simple एक हाइडोजन हट की हैलोजन लग जाता है सेम हैलोएरीन क्या है हमारे पास में aromatic hydrocarbon में क्या लगा हुआ होगा? X लगा हुआ होगा वैसे तो देखो aromatic hydrocarbon कौन से होते हैं यह एक इंटरेस्टिंग बात है 11th class में एक hydrocarbon नाम से chapter है वहाँ पर एक नियम आता है हकल का नियम तो हकल के नियम का पालन करने वाले जो योगिक होते हैं वो aromatic hydrocarbon होते हैं तो वैसे तो aromatic hydrocarbon काफी सारे हैं लेकिन हमारे कुछ जिसके बारे में पढ़ना होता है वो केवल और केवल एक मांतर एक है और वो है बेंजीन वाला बेंजीन एक aromatic hydrocarbon है तो अगर ऐसा कोई hydrocarbon दिख रहा है तो वो एक aromatic hydrocarbon है इसको इस चेप्टर में हम लोग हेलो एरीन बोल रहे है या फिर इसको एरिल हेलाइड भी बोल रहे है aryl halide एक तरह से सामाने नाम हो गया हेलो एरीन एक तरह स्टेंडर नाम हो गया थोड़ा सा पस फर्क है नाम तो एक जने का काफी सारे हो सकता है मेरा घर पे नाम चिंटू याँपे नाम राहुत हला कि मेरा नाम चिंटू नहीं यहाँ ध्यान देंगे तो समझ गया क्या आर एक्स हेलो एलकेन है और हेलो एरीन क्या है फैनल में मतलब बेंजीन रिंग में अगर एक्स डुड़ा हुआ है तो वो आला कि और भी दस चीज़े जुड़ी भी हो अपने को उससे मतलब नहीं है बट इसको हम लोग क्या बोलते हैं हेलो एरीन बोलते हैं आगे बढ़ सकते हैं तो अब इनके महतोपूर्ण कुछ एक उपयोग देख लेते हैं वैसे तो यह इतना इंपोर्टन नहीं है लेकिन अगर भूले विसरे मान लो कि कुछ एक नंबर का कहीं पर आजाए तो कर पाएं अपन फिर बहुत बेसिक बेसिक उपयोग देखने वाले हैं जैसे पहला उपयोग हो गया हमारे पास में कि एक दवाई है क्लो रेमफेनिक कॉल नाम में आ रहा है ना क्लोरो क्लोरो मतलब हेलो एलकेन, हेलो एरीन जैसा ही कुछ है यह तो इसका यूस कहा करते हैं देखो एंटिबायोटेक है टाइफाइड में काम में लेते हैं जो बेक्टीरिया से लड़ती है हमारे शरीर में जाकर रुके समझ गए फिर क्या है दूसरा देखो थायरोक्सिन हर्मोन जो हर्मोन हमको ची होता है ना बुलता है नमक में क्या आपके नमक में आयोडीन है तो थायरोक्सिन में असल में क्या होता है आयोडीन होता है तो देखो आयोडीन, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन तो यह हॉर्मोन अगर कम हो जाए हमारे शरीर में तो क्या? गलगंडर हो जाता ना, गला ऐसे मोटा हो, सूच जाता है क्लोरोक्विन, मलेरिया के उपचार में काम में आती है तो देखो, क्लोरो, क्लोरो है, इसमें कुछ हाँ है, वाँ ख्लोरो वाली दवाई है वह यह तो यह क्यों बता रहा हूँ मैं आपको एक्जाम में आजा एक नमबर में कि निम्नमे से लेकिन अब नहीं लेते नहीं को क्योंकि थोड़ा सी खतरनाक होता है और ये बहुत अच्छा की विलायक होता है, bisa भी लिएक के रूप में इसको हो लोग काम में लेते हैं मतलब वो तुरंत ऐसे शरीर पर असर करती है, आँखों पर असर करती है, तुरंत इसका असर दिखता नहीं है, बट इतना बीमार हो जाता है एक इंसान, कि माल लो अगले दिन ऑस्पताल पहुचे का, उसके अगले दिन तो व्यक्ति निपड़ दयागा, इतनी खतरना ग्यास होती, और फिर उसके अलावा DDT तो आप सबने सुना होगा, DDT क्या होती, कीट नाशक दवाई होती है हमारे शहर में, नहीं वो नगर पालिका वाले, नगर निकम वाले कभी मच्छर उच्छर बहुत जादा बढ़ जाते हैं, तो वही दवाई है, लेकिन अब इसको काम में नहीं लेते हैं, क्योंकि इसके भी side effects होता है, DDT के बारे में इस chapter में अपने को पढ़ना है, यह थोड़ा सा important topic है अपना, इसको पढ़ेंगे अपन बाद में, और freons क्या होता है हमारे पास में, यह प्रशीतक है, मतलब AC में, refrigerator में, जो ठंडा करने वाली जो gas हम लोग डाल देते हैं, तो वो बड़े नुकसान वाले थे, तो इसको बंद कर दिया था इसके उपयोग को, तो अभी फिलहाल दूसरे जो प्रशीतक हैं, वो काम में लेते हैं, बट freons भी क्या है हमारे पास में, प्रशीतक हैं, और नाम से देखो freon है, मतलब fluorine होगा इसमें, इसमें, चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग, फटा-फट से, तो हमारा main, अब आगे पन चेप्टर में, कि हेलो एलकेन और हेलो एरीन्स का वरगी करण कर रहे हैं पन, तो पहला वरगी करण तो दोनों के लिए common है, हेलोजन परमानों की संख्या के आधार पर, बहुत simple है, कि अगर मान लो वो, एलकेन है, तो mono-hello-eलकेन, मतलो सीधी चेन है, तो mono-hello-eलकेन, अगर दो जुडे हुए हैं और सीधी चेन है, तो di-hello-eलकेन simple, इसमें तो कोई दिमाग नहीं लगा न, ऐसे मानलो अगर 3-3 हैलोजन जुडे हुए हैं किसी carbon की चेन में, एक, दो, तीन, तो tri-hello- इसे बेंजीन है तो इसको एरीन बोल रहे हैं और ट्राइयलो एरीन मतलब इसमें जुड़े हुए रहे हैं तो नाम पर फोकस नहीं करना ना विया अहीमें से नड़किया उससे है तो यहाँ देखेंगे हम लोग Mono Hello Yogicों के बारे में पढ़ रहे हैं अभी हम ने देखा देखो Mono Hello Yogic भी होंगे, Dai वाले भी होंगे, Try वाले भी होंगे लेकिन हम किसके बारे में पढ़ रहे हैं, Mono आवले के भी Lewis तो दो इसके वर्गी करने हैं हमारे पास में, एक में जिसमें कार्बन जो है SP3 संकरित होगा, जिससे हलोजन जुड़ा हुआ है, और अगला जो हम अगले पेज पर एक दो पेज में पढ़ेंगे, वो यह होगा कि जिसमें जो कार्बन X से जुड़ा हुआ है, हलोजन से सिंगल बॉन्ड होगे उसके, मतलब यह कार्बन जैसे है, तो यह चारों इसके सिंगल बॉन्ड है, कैसे देख लो, यह वन डिगरी कार्बन है, मतलब यह दो हाइड्रोन से जुड़ा हुआ है, इधर माललो X से जुड़ा हुआ है, और इधर R से जुड़ा हुआ है, इस व सारे Carbon जिन से X जड़ा हुआ है वो सारे SP सचारों सिंगल Voron कारबन वे वर आगये वर कार्बन यह कार्बन कार्बन हो सकती है आरका मतलब आप दिमाग में कार्बन यह कार्बन की टेंदर के में यह एक स्क्रण पर स्क्रक्राइब सकते हैं एसा मेला कुछ carbon का है समूं ऐसा तो यह हमारे वास में एक सिंपल सा वर्गीकरण हो गया SP3 वाले में इसमें एक है लिलिक मस्त ना हो यह तो यह सारे सुझेंगे इसको यह क्या होता है देखो शकल से देखो इसको यह वाला carbon carbon से आगे जुड़ा हुआ है ये कैसा है ये SP2 संकरत carbon है देखो सब धने ध्यान से SP2 मतलब क्या होता है जो double bonds है अब देखो आप में से कोई ऐसा है जो संकरण के बारे में कुछ याद ही नहीं कुछ पताई कोई बात नहीं आप ध्यान रखोगे SP3 मतलब चारों single bond SP2 मतलब एक double bond carbon का यह ध्यान रखना है carbon के लिए तो ऐसे को हम एलिलिक बोलते हैं अब जैसे for example एक तो यह हो गया हमारे पास में यहां फिर जैसे मालो कोई हम एक example बनाते हैं जैसे एक example हो गया हमारे पास में let's say CH2 double bond C H single bond C और यहां पर है हमारे पास में let's say यहां पर hydrogen आ गया यहां hydrogen आ गया यहां X आ गया तो यह देखो जिस carbon से hydrogen जुड़ा हुआ है X की जगे चाहो जू डाल दो आप chlorine डाल दो, fluorine डाल दो, bromine डाल दो, iodine डाल दो, iodine डाल दिया है तो यह इस से जुड़ा हुआ है यह खुद तो SP3 है और यह आगे जिस carbon से जुड़ा हुआ है वो SP2 संकरित है मतलब वो खुद double bonded है साफ साफ दिख रहा है इसमें भी 1 degree, 2 degree, 3 degree होता है यह वाला 1 degree है क्योंकि यह वाला carbon 1 degree आगे एक carbon सुड़ा है माल लो यहां पर भी CS3 होता तो 2 degree हो जाता है माल लो यहां भी CS3 होता तो वो 3 degree हेलो एलकेन हो जाता हमारे पास इसमें ऐ को यह लोग करोगे डिया है, यह आपके पास में SP3 संकरित कारवन और यह वाला है आपके पास में SP2 संकरित कारवन, मदलब जिस कारवन से हमारा हिलोगन दुढा हुआ है वो तो SP3 संकरित है और जिस कार्बन से वो जिस कार्बन से आगे चुड़ा हुआ है वो खुद SP2 संकरत अलेलिक मतलब यह चीज ध्यान रखने है आपको अब उसके बाद यहां देखो कि बैंजलिक बैंजली बैंजली अब वाया बैंजिल बनाओ बैंजली बनाओ आरे मस्थीा आप सोचओ कि बैंजली बनाओ ओ स्ञोली Sis बइंजली बनाओ और ऊसमें x जोड़ दो बिल्कुल ना ऐसे नहीं होता यह तो हेलो बैंजेण होजाएक करोणी ब्रों तो वो फिर बेंजिलिक नहीं होगा, बेंजिलिक क्या होता है हमेशा ध्यान रखना ये वाला जो गुरुप है ना स्टुडेंट्स, इसको बेंजिलिक बोलते हैं हम लोग, बैंजीन हो उस पर CH2 जड़ा हो और फिर कुछ भी जोड़ दो उस पर, बैंजीन पर कार्बन हो फि समझ में आगे सबको, तो जैसे इसका एक्जामपल हमारे पास में क्या हो गया, फॉर एक्जामपल ही हो जाएगा हमारे पास में पिडिबलायड आ यहां पर आपके पास में चाहे कार्बन है कर से कज़ए और फिर क्लोरीन है यह , तो फिर इसमें आप चाहो तो 3 degree वाला भी देख सकते हो, मतलब ये carbon, इधर R माल लो, इधर R dash माल लो, और इधर आपका X माल लो जो भी है, तो ये वाला कैसा हो जाएगा, 3 degree, तो इसमें भी हमारे पास में 3 degree possible है, बढ़ता हो, आगे बढ़ता हो, फटा फट से, तो देखो next क्या है हमारे पास में यहाँ प पर फटा है, और फिर वो आगे जुड़ा होता है किस से, हैलोजन से, SP3 वाला है, हैलोजन से उड़ा होता है, फिर उसके पीछे क्या चल रहा होता है वो देखने है पर, यहाँ पर बहुत सिंपल है, दो ही तरीके के होते है, यह वाइनलिक हैलाइड और है एरल हैलाइड, तो देखो बहुत सिंपल है, वाइनल क्या होता है, वा, वा, ऐसे हैं, देखो वाद पकड़ो, यहाँ दो दो दंडिया न शुरू में ही वा, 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 ऐसे, तो बस यह ही से ट्रिक आ गए अपने को, क्या होगा, यह होगा हमारे पास में, माल लो कुछ ऐसा, कि जिस क कारबन से हलोजन जुड़ा हुआ है, वो खुद दबल बॉंड से जुड़ा हुआ है, सिंपल, जैसे माल लो अगर यह वाला एक्जामपल बनाऊं मैं, यह वाला, तो इसमें मैं कहूंगा कि यहीं पर ही हमारे को एक्स जोड़ के देतो, फॉर एक्जामपल, जैसे माल लो म क्योंट से जुड़ा हुआ हो, खतम, अलिलिक में क्यां, एक कादम आगे वाला जुड़ा हुआ हुऐ, अब यह वाला कारबन डबल बॉन ड़ॉन डेड होगा, इसमें यही वाला हुगा, मतलब जिस कारबन से हमारा हेलोजन जुड़ा हुआ है न, वो खुद कैसा होना चा का ही example है, देखो simple नाम है यह वाले है ज़्यादा परिशान नहीं हो ना इनको लेकर करके और ऐसे ही aryl है, तो aryl तो देखो aryl मतलब benzeen के लिए शब्द आता है यह दोनों similar ही होते हैं, बट benzeen के लिए इसको थोड़ा सा हम specify कर देते हैं मतलब benzeen बनाई, इसमें मानलो सीधा ही अपनने को एक्स जोड़ दिया for example, मानलो यह एक example हो गया let's say यह Cl हो गया, हमारे बाद क्लोरो बेंजीन हो गया यहां फिर मानलो कि यह बेंजीन है, इधर let's say chlorine है और इधर let's say CS3 है ऐसे तो कुछ भी हो सकता है, कुछ भी जुड़ा हो, बट हमारे को यह देखना है, benzeen पर सीधा ही कोई chlorine, chlorine जुड़ा हुआ है क्या, halogen जुड़ा हुआ है क्या तो वह फिर यह वाली चीज हमारे पास में हो जाती है तो फटा-फट से इसकी photo भीचे लेंगे students, तो यह नाम पद्धिति में देखो, सबसे पहले ऐसे करेंगे, अपन यहाँ योगिकों को लिख लेंगे, यहाँ सामने नाम आजाएंगे, यहाँ आयोपेसी नाम अपने पास में लिख लेंगे, अपन फटा-फट से देख लो, तो पहला यह रहा, पहला आयोपेसी नाम लेखने से शुरू करते हैं अपन, आयोपेसी ज़्यादा important है अपने लिए, सामने तो बस ऐसे ही, सीखना है, अब देखो, exam में आते हैं, कुछ एक नाम आते हैं, लेकिन थोड़े अच्छे आते हैं, easy वाले नहीं आते हैं, तो अ इनका नाम जैसे chloro, bromo, fluoro, iodo, यह नाम के पहले आता है, दस वी क्लास से सीखते हैं, दस वी में, ग्यार वी में, बार वी में, कि जो भी हमारे पास मेथेन, अथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन, उसमें सबसे पहले ही लिखते, इनका क्या होता है, पूर्व लगन होता है हमार प्रोपेन, यह तो हो गया, इसका हमारे पास में आयूपेसी ना, सामने नाम क्या होगा, तो देखो सामने नाम में हम लोग यह देखेंगे, अगर मैं इसको यह रफ बना के दिखाऊं एक बार आपको, तो कुछ ऐसा है, तो आप यह चीज नोटिस करो, कि यह जो हमारे पा पास में जुड़ा हुआ है, तो असल में यह secondary chloride है, यहां पर, जो भी है secondary है, दुटियक है, ठीक है, समझ में आगया, फिर उसके बाद देखें, तो कितने carbon हैं total, 4 carbon है, तो इसको हम लोग क्या नाम देते हैं, secondary butyl chloride, सामने नामों में chloride, bromide, fluoride, last में लिख देते हैं, तो क्या हो जाएगा, यह, दुटियक, butyl, kilolide, अरे वा, सब को समझ में आई, यह butyl लिखे देते हैं उसको, बस और कुछ नहीं, हाला कि देखो, सामने नामों के हाथ-पैर हैं नहीं, बस चलते हैं यह बढ़िया अपने आप में, तो अब देखो, second क्या है हमारे पास में, CH3, फिर C, फिर CH2 और फिर BR, अब असल में बता हूँ, आपको यह वाला गलत लिखा हुआ है, बुक में इसका नाम सही लिखा हुआ है, लेकिन यह जो चीज है, मारे पास में यह गलत लिखी हुई है, अच्छा एक छोटी सी चीज देखेंगे, कि यहाँ पर यह जो butyl है ना, बुक ब्रेकेट लगाया है, और ब्रेकेट के बाहर कुछ संख्या नहीं लिखी, तो वो गलती कर दी इन्होंने, और फिर यहाँ लिखा है CH2 और फिर यह BR, तो देखो इस वाले कार्बन की वैलेंसी पूरी नहीं होरी, तो असल में इस पर दो CH3 और जुड़े हुए, अब सब ज जिसमें हमारा functional group भी आ रहा है, तो इसको देंगे 1 number, इसको देंगे 2 number, इसको देंगे 3 number, तो अब यहाँ पर आप देखो, 1 पर है, हमारे पास में ब्रोमो और 2 पर है दो-दो methyl, तो हम लेकेंगे 1 ब्रोमो और 2 तो डाई मेथिल, आयूपीसी नाम तो simple है न, क्या लेकेंग 1 ब्रोमो, 2-2 डाई मेथिल, 1 ब्रोमो, 2-2 डाई मेथिल, और फिर आपके पास में आ जाएगा main जो chain है, उसमें कितने कारबन है, 1, 2, 3, 3 कारबन है प्रोप, तो हो जाएगा प्रोप, और सब में single bond है, तो क्या बोलेंगे प्रोपेन, आप देखो इसमें ब्रोमो पहले क्य पहले आता है, méthyl बाद में क्यों लिखा, क्योंकि M बाद में आता है, कैसे नाम दिया? तो अब यहाँ देखो, total carbon कितने हैं, बोला 4 तो यह रहे, 5 वो यह रह तो 5 carbon है, तो इसका नाम हम लोग कैसे देते हैं, हम लोग बोलते हैं neo-pentl, bromide, यह इसका नाम हो जाएगा, इस सन coral को बोल दिया neo, मददलब जो main chain है, उसमें जो second last carbon है, उस पर दो-दो मैथिल अगर जुडे हुए हो तो वो समझना नियो कहलाती है नियो पेंटिल ब्रोमाइड ये इसका नाम हो जाएगा इसको मिटा देते हैं अगला देखते हैं स्ट्रक्चर हमारे पास में क्या है ये बना ले ना आप लोग कॉपे में कहीं साइड में बनाओ तो बाकि समझने का काम है पूरा अब देखो अगला क्या है हमारे पास में सिंपल है देखो ब्रोमीन हैubby Virgin है और तीन CS3 है तो यीवाला कैसे है कार्बन है ब्रोमीन है और तीन CS3 है मतले माल düouter को नियो है यह तो दिख रहा है और चार ही carbon है तो नियो ब्यूटल हो जाएगा न अरे भया बात तो अडिया करते हो यह तो नियो ब्यूटल यह 3 है 3, 2 नमबर पर मैथिल, 2 नमबर पर ब्रोमो, हो गया ना काम, 2 नमबर पर मैथिल और 2 नमबर पर ब्रोमो, तो 2 ब्रोमो पहले आएगा हमारे पास में, हम लेकेंगे 2 ब्रोमो और 2 नमबर पर मैथिल आएगो, और कार्बन कितने हैं हमारे पास में 1,2,3, प्रोप प्रोपेन तो 2 ब्रोमो, 2 मेथल, प्रोपेन यह हो गया काम, इसका भी काम हो गया अचा उसके बाद, उसके बाद इसका सामन नाम लिख लो नियोब्यूटल ब्रोमाइड क्या हो जाएगा नियो ब्यूटिल ब्रॉमाइड अच्छा इसमें एक और चीज बदा सकते हैं आपको अब एक और चीज आप ऐसे समझ सकते हो कि यह वाला स्ट्रक्चर तो यह ख़त देखा था ना वो ऐसा कुछ था असल में यह वाला कर्बन 3डी हैं तो 3डी के लिए टृटियक व्यूटिल-ब्रॉमाइड भी लिख सकते हैं इसको नियो न लिख karate को भी लिख सकते हैं शट्र को उतिक first time victorious boom Frame book बूख लेते हैं व्यूं किया लिखा है तो बूख में Hmmm Lord निखा है तृतियक या बुक में भी आप पढ़ोगे तो तृतियक नहीं करके लिखता है तर्ट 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 व्यूतिल ब्रॉमाइट और अगर एक और भी कार्बन एड हो जाता है तो फिर उसमें नहीं हो लिखता है यह लोग ऐसा बुक वाले अपना ऐसा करते हैं हला कि सामने नाम यह भी है वह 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 बही है अगला है हमारे पास में students CH2CHCl आप देखो यह वाला अभी भी पढ़के आए वाप वाँ याद करो वाँ में दो रंडी थी न तो दो रंडी वाला आगया देखो दो रंडी वाले से क्लोरीन जुड़ा हुआ सीधा कारबन से तो मतलब यह वाइनिल क्लोराइड है कौन सा है? वाइनिल है, हेलाइड बोलते हैं यहापे क्लोरीन जुड़ा हुआ है तो क्लोराइड बोलेंगे तो सामयने नाम तो क्या हो जाएगा? वाइनिल क्लोराइड सामयने नाम हो जाएगा वाइनिल क्लोराइड और इसका IUP-C नाम students अपने लोग क्या लिखेंगे तो IUP-C simple है यह पहले नंबर का carbon है दूसरे नंबर का carbon है तो यह क्या है हमारे पास में एथ root word एथ डबल बॉण है तो एन एथीन तो एथीन पर ही पहले पर क्या जुड़ाओ है तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं 1-chloro-ethene 1-chloro-ethene और वैसे चाहें तो सीधा chloro-ethene भी लिख सकते हैं उससे कोई फर्क नी पड़ेगा क्यों क्यों क्लोरी निधर भी जुड़ावा होगा तो अभी नाम तो यह होगा 1-chloro-ethene तो नाम में तो फर्क पड़ेगा नी चलो next देखो next है हमारे पास में CH2-CH-CH2-BR अब देखो यह वाला हम लोग पढ़ चुके है अब भी थोड़ी सी देर पहले ही पढ़ा था अपने जिस कार्बन से ब्रोमीन जुड़ा है मादला हेलोजन जुड़ा है वो खुद तो SP3 संकरत है सारे single bonds है लेकिन वो जिस कार्बन से जुड़ा है वो SP2 संकरत है तो SA को हमने क्या बोला था Allelic, याद है क्या बोला था हमने Students Allel Allelic तो वही चीज है हमारे पास में और इसका IUPAC तो देखो लिखी सकते हो IUPAC नाम कैसे लिखो के Very Simple ये 1 नमबर, ये 2 नमबर, ये 3 नमबर तो 3 कार्बन है तो प्रो पाजाएगा Bromopropane है हलाकि सुनना आप यहाँ पर एक interesting बात बताऊँ मैं आपको क्यार देखो यहाँ Double Bond पहले नमबर पर आ रहा है और यहाँ पर Bromine पहले नमबर पर आ रहा है इज़त किसको देनी है तो हम इज़त किसको देंगे यहाँ पर इसको Double Bond की इज़त जो है वो इससे ज़्यादा है किससे ज़्यादा है Bromine से ज़्यादा है तो 1 नमबर वाला कार्बन हमारा ये होगा वन नमबर यह होगा, टू नमबर यह होगा, थ्री नमबर यह होगा तो अब देखो नाम क्या होगा, ध्यान रखना, भई देखो कैसे याद रख सकते हैं जो नाम के पीछे आते हैं, उनका सरनेम होता है, अजज़त जादा होती है तो नाम के पीछे in आता है, लेकिन bromo तो नाम के पहले लिखना बढ़ता है, तो नाम के पहले वाले का इतना value नहीं होता, समझ गए इस बात को, तो bromo पहले आएगा, तो क्या आएगा हमारे पास में ये नाम आएगा इसका one bromo, one bromo, then you will have one bromo probe, तीन कारबने तो आप लिखें में ये वाली बात, और इसका देखो हम लोग IUPAC नाम के अलावा, सामने नाम क्या लिखेंगे students, तो सामने नाम है हमारे पास में, allyl bromide, क्या है, allyl bromide, ये वाले नहीं पूसता अपन जाना, टेंजन ही ले नहीं, देखो पीछे पढ़ा था अपने, मैं आपको दिखायता कहां पढ़ा था, allyl bromide, ये देखो हमारे पास में, ये रहा, allylik, ये रहा ना, कि जो carbon खुद है वो तो SP3 है, लेकिन जो अगले carbon चुड़ा वो SP2 होना चीए, तो उसको allylik बोलते हैं, और नाम allyl लिख दिया, allyl, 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 allyl तो IUPAC से है, चलो आजाओ आगे देखते हैं, तो next है students हमारे पास में, यहाँ पर एक योगे को कौन सा है, देखो, बड़ा सुंदर लग रहा है, वा, क्या बोलेंगे इसको, तो देखो, IUPAC नाम रखने का तरीका हमारे पास में easy है, IUPAC नाम कैसे रखोगे आप लो, कि ये तो ये क्लोरो का C है, ये मैथिल का M है, तो क्लोरो के C को इज़त मिलेगी, मैथिल के M को कम मिलेगी, वही बात है, तो नाम तो इसका क्या आजाएगा, हमारे पास में IUPAC नाम देखें, IUPAC नाम लिखेंगे, ये हो जाएगा 1 क्लोरो 2 मैथिल बेंजीन, 1 क्लोरो 2 मैथिल ब लिखेंगे तो सामाने नाम में अपर लोग और था मेटा पेरा यूज करते हैं और तो मेटा पेरा यूज है मलब क्या होता है कि बेंजीन की रिंग है अगर दोनों चीजे पास-पास में हैं तो उसको और थो बोलते हैं अगर एक जगे छोड़ करें एक यहां पर है और एक य पर ओम प्रकास तो यह क्या नाम आएगा इसका हमारे पास में और थो और फिर है क्लोरो और फिर इस पूरी चीज को हम लोग स्टोरेंट्स क्या बोलते हैं तोलूइन देखो क्लोरीन के साथ में बेंजीन का कोई नाम नहीं होता क्लोरो बेंजीन होता है लेकिन वो तो जुड़ा हुआ मिल जाए तो इसका एक सामने नाम है बहुत famous that is toluene got it तो क्या है हमारे पास में और्थो ख्लोरो तालूइन और थो ख्लोरो टालूइन टॉलूइन ऐसा है नाम हमारे पास में अच्छा आप यहां पर देखो यह वाला क्या है हमारे पास में बड़ा संदर है यहां पड़ चूक है अपने आदे आपको यह आपको सामने नाम में आदा अपने बढ़ा था ना बैंजल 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 क्या था बैंजाइल कि बैंजीन होता है फिर पिर आगे कुछ भी हो बैंजल अल्कोहॉल हो बैंजल हिलाईड यह इसका सामने नाम बहुत सिंपल है बैंजल क्लोड़ राइड वाओ फिर उसका नाम लेखेंगे यह अई-पीस नाम में क्या होता है अगर मालो बाहर वाली कारबन्चें है हमारे पास में उसमें अगर कोई भी मेहमान आगया तो इसकी बेंजीन रिंग इफ्जित ही चली जाएगा अब उसको बेंजीन नहीं बोलते है उसकोने फैननल चल ले के आना जा इफजेशली गई उसके तो आभी है यह क्या है हमारे पास मेथे7 है देखो न तो methen पर एक तो क्लोरो जुड़ा हुआ और एक फैनल जुड़ा हुआ ऐसे नाम दिना इसका तो रूट वर्ड हमारे पास में क्या हो जाएगा रूट वर्ड हो जाएगा मैथ और देखा जाए तो सिंगल बॉर्ड अकेला ही है तो मैथे ही नहीं आएगा उसमें तो कोई टेंशन ही अब दोनों ही हमारे पास में पूरू लगना आएगे है और फैनिल है दोनों बन नमबर पर तो आपको वन ख्लोड वन फैनिल लिखने की जुड़ात टो अतमisen को meidän को या पहले लिखेंगे हैं कि क्लोरो और खैनल का पी बैंजीन रंग जब ही प्रतिश्था पी तरह जुड़ता है ना तो इसको फैनिल बोलते है फैनिल तो क्या हो जाएगा chloropanil methane chloropanil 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 यहां आप ऐसे लेख सकते हैं one chloro one phenyl methane बात एक ही बात तो एक ही है बागु अच्छा इसका नाम कहचे रिखेंगे यह तो यहां देखो आप यह कैसा है carbon पर hydrogen है hydrogen है वह दो-दो chlorine भी उसी carbon पर ही है आयू-पेसी नाम लिखना तो देखो बहुत आसान है एक ही carbon है तो मैथ हाएगा कोई tension वाली बात ही नहीं उस पर दो-दो chlorine है हमारे पास में तो हम लोग क्या लेखेंगे इक चीज आपको बता ही नहीं ओ थोड़ी ना complicated होती है मैं देखो एक खाली पेज है कि हमारे पास में तो मैं आपको बहां बता दो हाँ एक खाली पेज है हमारे पास में यहां पर देख लो क्या है दो नाम होते हैं एक होता है geminal और एक होता है vicinal क्या होता है geminal और एक होता है vicinal geminal vicinal तो gem gem इसको हम लोग ऐसे बोलते हैं gem dihalide मालोग अगर हेलोजन के लिए बात कर रहे हैं तो gem dihalide और एक होता है vis dihalide लिखते हैं इसको यह vicinal dihalide बोल सकते हैं इसको vis dihalide अभी समझाता हूँ क्या है तो यहां देखना है geminal और vicinal vicinal शब्द है vicinity से vicinity का मतलब है पास में जैसे मालोग कोई योगी खेल जिसमें दो-दो कार्बन है अब इसमें दो हैलोजन जुड़े हैं लेकिन पास-पास वाले पे जुड़े इस पे और इस पे तो इसको हम लोग vicinal dihalide बोल सकते हैं बाकी hydrogen होगे ठीक है यहां आगे भी carbon हो सकते हैं कुछ भी हो सकता है उससे मतलब नहीं हो यहां जिसे मालोग जैमिनल का मतलब है तो यह सामने नामों में हम ऐसा बोलतें कि carbon है एक ही carbon पर अगर दो-दो हमारे पास में हैलोजन जुड़े हुए हूं तो इसको बोला जाता है इनका नाम रखने के लिए जिसे यहां पर एक शब्द हम लोग काम में लेते हैं vicinal dyrhylide के लिए ethyledine क्या शब्द काम में लेते हैं sorry ethylene और इसके लिए क्या शब्द काम में लेते हैं ethyledine अब तुम सोच रहे होगे कि भाया नहीं बताते तो ठीक रहता हमारे लिए बढ़िया ही रहता काश आप नहीं बताते यह ना माते का दर्द हो गया ना तो यह वाला मैं skip ही करता हूं वैसे हाला कि main class में तो अपन पढ़ते हैं फिर इसको अच्छे से तो जैसे हमारे पास में यह है ethyledine chloride जैसे मानलो अगर एक example में आपको बताऊं कि यह carbon है मानलो इदर H है इदर H है इदर CL है इदर CL है इदर CL है तो इसका नाम होता है ethyledine chloride क्या नाम होगा ethyledine chloride समझ गया क्या इस वन इस एथिलीन एथिलीडीन chloride मतला एथिलीडीन कहां से आया इसका सामाने नाम हमें ऐसे रखते है अगर chlorine है तो chloride fluorine होता फ्लोराइड bromine होता तो bromide हो जाता ठीक है और उसका क्या है हमारे पास में एथिलीन simple में एथिलीन लगा देंगे तो जैसे इसका देखो हमारे पास में example है इसका example है हमारे पास में एथिलीन डाइक्लोराइड तो यह एथिलीन डाइक्लोराइड जैसे माल लो यह carbon यह carbon यह carbon यह chlorine है यह chlorine है और बाकी चलो hydrogen जोड़ेड़े ऐसा माल लो तो इसका नाम क्या होगा? एथिलीन डाइड़ोरेड अब याद अगर नहीं भी रहे तो कोई बहुत ज़्यादा फरक नहीं पड़ रहा है बस आपको ध्यान रखना है थोड़ा सा तो एथिलीन डाइड़ोरेड हो गया और यहाँ पर भी एथिलीडीन से डाई क्लोराइड होना चाहिए यहाँ पर अशा डाई नहीं तो भी तो एथिलीडीन इसके लिए आता है आप तो यह धियान रखो, देखो बुक में क्या लिख रखा है मैं आपको भी बताता हूँ बुक में इनों ने मेरे हिसाब से गड़वर लिखा हुआ इसका नाम बुक में इनों ने लिखा है मैथिलीन क्लोराइड यह जो बुक में हमको यह दे रखा न यह वाला योगिक यह वाला, यह वाला तो इसके लिए लिखा है methylene मेरे हिसाब से होना चाहिए methyledine methyledine then you should have methylene dichloride methyledine chloride simple में chloride methyledine chloride होना चाहिए और book वालों ने मेरे हिसाब से गड़बड print किया बागी ठीक है, चलता है methyledine chloride तो ये सामाने नामों के है भचड़, हमें सामने नामों से इतना मतलब नहीं है अब tension मतलों है हमें सामने नामों से कूई इतना खास लगाव नहीं है English वाली बुक में भी देख लेता हूँ English वाली बुक में भी विन्ने methylene लिख था है methylene chloride बट मेरे के साब से methyledine होना चाहिए क्योंकि बुक में उन्होंने ऐसे समझा रखा उसको थियोरी में अपन आगे बढ़ते हैं छोड़ो इसको तो आगे क्या है हमारे पास में यौगे के रहा CHCl3 बहुत फेमस चीज है तो क्लोरोफॉर्म होता है CH और इसमें 3-3 अगर क्लोरीन जुड़े होते हैं तो इसको बोलते हैं हम लोग क्लोरोफॉर्म क्लोरोफॉर्म और इसका ऐसे नाम क्या दोगे आप लो ट्राइक्लोरोमेथिन सिंपल में 3-3 क्लोरीन जुड़े होए ट्राइक्लोरोमेथिन क्या कोई दिक्कित, क्या कोई परिचानी क्या है यह हमारे पास में, bromoform chloroform का बाई, bromoform सामने नाम है bromoform और यह क्या है, हमारे पास में tribromo methane tribromo methane और देखो, चलो CCL4 क्या होगा हमारे पास में यह होगा हमारे पास में tetra chloro methane, IUPC तो क्या हो जाएगा tetra tetra नहीं, tetra chloro tetra chloro then you will have methane tetra 4 के लिए chloro chloride chlorine 4 है हमारे पास में, और methane क्योंकि एक ही carbon है हमारे पास में और इसका हमारे पास में student से सामने नाम होगा, इसको बोलेंगे हम लोग यह हो जाएगा, हमारे पास में carbon tetra chloride क्या नाम है students इसका carbon tetra chloride और last तीन कारबन है, तो prop और F है, fluorine है तो क्या हो जाएगा, fluoropropene क्या नाम हो जाएगा, fluoropropene simple फिर इसको देखेंगे, हमारे पास में सामन नाम कैसे लिखेंगे तो propyl fluoride propyl fluoride last में fluoride तीन कारबन है ना, तो propyl propyl और fluoride लिखे लो या fluoride लिखे लो, क्या परकपटर propyl fluoride और यह N-Propyl fluoride N मतब normal, carbon की चेन सीधी सीधी है ना तो बीच में से कुछ नियो तो नहीं है यहाँ पर यहाँ फिर कोई वो तो नहीं है sec तो नहीं है हमारे पास में ऐसा, ISO या Neo जासा कुछ तो नहीं है तो इसलिए N-Normal, मतब सीधी चेन है हमारे पास में तो students यह हमारे पास में example दे रखे हैं IUPSC नाम करने के, फटा-फट से फोटो कहीं चलो तो अपन आगे main topic में जंप करें यह पीछे वालो के भी फोटो ले लिना एक बार यह रहे अपने, यह वाले है ना और एक और पेस्ता, नहीं लियो तो ले लिना फटा-फट से एक मिनिट यह वाला अपन ने one bromo कर दिया है इसको सही भी कर दिया ना, देख लो, सही हो गया मतलब अपन आ गये यहाँ पर ना, वापस एक बार इसको सही कर दो यह नाम यह नहीं होगा हमने one bromo लिख दिया ना, जबकि मैंने numbering सही किये, three bromo होगा तो यह उगा three bromo propene इसका नाम होगा हमारे पास में three bromo propene चैट में लिखा भी होगा students ने मैंने थोड़ा ध्यान नहीं दिया, चलो ठीक है होगा होगा सही, भागो भागो भागो, फोटो भी ले लिया आप लोगो ने तो अब यहाँ देखो, अब next है हमारे पास में CX आबंद की प्रकृति nature of CX bond, तो बड़ा simple सा topic है, इनकी प्रकृति कैसी होती है, धुरुवी है, यह जो योगिक है हमारे पास में कैसी प्रकृति के है students, धुरुवी है, मतलब कैसी समझेंगे, जैसे मालो carbon है, यह X से जुड़ा हुआ है, यहाँ hydrogen है, यहाँ hydrogen है, और यहाँ hydrogen है, अब विध्युत रिणी ततो, और इस दुनिया में सबसे ज़्यादा विध्युत रिणी पता न, कौन होता है, सबसे ज़्यादा विध्युत रिणी होता है, fluorine, तो यहाँ पर अगर यह लोग जुड़े होते हैं, तो यह क्या करते हैं, carbon के इस वाले electron को भी अपनी तरफ इस लेते हैं, तो इन पर आंशिक रिणाविश आता है, और इन पर आंशिक धनाविश आता है, तो धुरूव बना लेता है, इधर positive इधर negative, तो कैसी प्रकरती होगे इनकी धुरूविये प्रकरती होगे, यह अपने को याद रखना है, मतलब कोई negative वाली चीज़ अटेक कर लिए कि आबंद वियोजन एंथेल्पी किसकी ज़्यादा होगी energy, मतलब बंद तोड़ने के लिए किसमे energy ज़्यादा देनी पड़ेगी, देखो CS3F, CS3Cl, CS3VR, CS3I, तो अब होता क्या है, फ्लोरीन छोटा है, और विदूदरनी भी ज़्यादा है, तो वो CS3 के कार्बन के electron उनको जोर से अपनी तरफ खीशता है, तो यहाँ पर आप देखोगे न, इनकी आबंद लंबाई एक तो बहुत कम है, बहुत छोटा आबंद, फिर नीचे आओगे क्लोरीन का, तो क्लोरीन थोड़ा बड़ा है, तो आबंद लंबाई बड़ी होगे, ब्रोमीन और बड़ा है, आयोडिन और बड़ा है, तो नीचे आते जा रहे हैं, तो बंद की लंबाई और बड़ी होती जा रहे हैं, तो हमें यहाँ पर क्या देखने को मिल रहा है, कि उपर से जैसे जैसे हम लोग नीचे आ रहे हैं, तो बंद की लंबाई बड़ी होती जा रहे हैं, मतलब जब 52 किलो जूल प्रती मोल एंथल्पी देनी पड़ रही है, energy देनी पड़ रही है कार्बन और हमारे पास में क्लोरिन के लिए इतनी और कार्बन और ब्रोमीन के बॉंड के लिए और कम और आयोडिन के बॉंड के लिए और कम, मतलब तूटने की जब बात आएगी तो CSRI सबसे पहले तूटेगा और सबसे लेट कौन तूटेगा CSRIF इसलिए अपन आगे देखेंगे कि CSRIF को तो अपन काम में नहीं लेते reactions में क्योंकि इसका bond तोड़ने के लिए तिनी energy लग दाती ये बात ध्यान रखने है अपने को उसके बाद क्या है हमारे पास में दूइधरुव आगोन डाइपोल मॉमेंट तो इसके लिए बस आप ये सुन लो दूइधरुव आगोन के लिए हमारे पास में एक सूत्र होता है μू बराबर Q इंटू R लिखलो या L लिखलो फरक नहीं पढ़ रहा क्या है सुन लो भसाब इसका मातरक होता है dewey क्या होता है मातरक ये रहा है debye debye bye bye debye मातरक है हमारे पास में ये इसका क्या होता है आवेश दुए दूइधरुपे जी जितना इस पर partial negative होगा तो उतना है पार्च पॉलिटिव होगा तो कोई सा भी चार्ज हो सकता है तो यह तो क्या होगे हमारे पास में आवेश और इंटू में है आबंद की लंबाई क्या है बॉंड लेंथ क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स बॉंड लेंड जी तो इसका मातरक है हमारे पास में डिवाई और यह इसकी कुछ हमारे पास में यहाँ पर वैल्यू दे रखेंगे यह कहाँ पर होता है जहाँ पर दुई-दुरू बनता है ना वही निकालते है इसकी वैल्यू अदर्वाइस तो 0 आ जाएगा अगर माल लो आवेश ही नहीं आया इन दोनों चीजों पर तो क्यू 0 हो जाएगा यू की वैल्यू 0 हो जाएगा फिर कोई मतलब नहीं होता इसका तो यहाँ पर हम देखते हैं कि यह वाला जो है ना कौन CS3, CL जो है यह सबसे ज़्यादा धुरुवी यह योगिक है काईदे से कौन होना चीज़िए सबसे ज़्यादा धुरुवी 1.847 यह होना चीज़िए क्यों क्यों क्योंकि फ्लोरीन पर चार्ज बहुत जादा नेगेट वा जाता है तो चार्ज की वैल्यू फ्लोरीन के क्योंकि bond length बहुत जादा नहीं बढ़ती लेकिन जो चार्ज न वह कम हो जाता है चार्ज देखोगे क्लोरीन से ब्रोमीन ब्रोमीन से आयोडिन आ रहे है तो चार्ज का separation जो है पडोसी का electron खींचने की जो शक्ती है वो थोड़ी थोड़ी कम होती जाती है मतलब क्यों की value कम होती जाती है इसलिए mu का जो value है उपर से नीचे जाते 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 कम हो जाता है लेकिन अपवाद हमें कहां देखने को मिलता है शुरू की दोनों values में इन दोनों में comparison हमें समझ में नहीं आता होना कायते सी चाहिए कि इसकी हमारे पास में mu की value हमारे पास में सबसे फटाफट से अब आगे बढ़ रहे हैं किस पर students next हमारा topic है एलकल हैलाइडों के विर्चन की विधिया तो भया आपन इसको बनाना सीखने वाले हैं फटाफट फटाफट से देख लो कुछ-कुछ methods है अपने पास में तो पहला method है hydrocarbonों से तो hydrocarbonों में भी हमारे पास में अं हें मुक्त मूलक द्वारा. तो क्या होता है हमारे पास में देखो समझें मुक्त मूलक उता होता है बस वह समय हो के तो काम हो जाएगा जैसे मानलो क्लोरीन है और यह क्लोरीन होता नहीं है आप यह हर ECLOR कि असे जुड़े हुए थे, 2 दने क्लोरीन एसे बांड कर रखख conocido ये एलेक्ट्रोन इसके पास से लागया और ये एलेक्ट्रोन इसके पास से लागया तो ये क्या बन गया क्लोरीन मुक्त मूलक बन गया तो ये जो मुक्त मूलक होते हैं बहुत जादा अस्था ही होते हैं जाकर करके धार से पगड़ लेते हैं किसी चीज को रियक्शन कर लेत तो देखो हम बना किस से रहे हैं? हाइड्रोकार्बन से बना रहे हैं तो कोई साथ भी मानलो चलो हमाइड्रोकार्बन ले लेते हैं let's say CS3, CH3 ले लिया आपन लोगो ने अब इसका हम लोग ये करा रहे हैं मुक्तमूलक क्लोरीन चाहिए हमको तो अब मुक्तमुलक बनता कैसे सवाल है होना चाहिए दिवांग में तो बहुत सिंपल है अगर हम H new ले ले सूर्य का प्रकाश अगर ले ले तो यह जो क्लोरीन है यह इस तरह से तूट जाता है अभी इस तरह से तूट करके जाकर के इस पर हमारे पास में अटैक कर देता है और हमारे पास में हमारा प्रोडक्ट बन करके तैयार हो जाता है यह बन जाएगा CS3 और मालो लेकिन अगर मानलो क्या होता हमारे पास में, अगर मानलो हमारे पास में ऐसा example हो, CH3, CH2, let's say CH2, और यहाँ पर हो आपके पास में CH3, ऐसा कोई example हो, तो फिर क्या करोगे, यहाँ तीन वाला ही हो, तीन वाला भी ले सकते हो, छोटा करके उसको, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं ह यह देलो, चलो, यह CH3, तो यह सामने, let's say, Cl2 डाला, यहाँ फिर यहाँ पर हम लोग, यहाँ तो फिर क्लोरीन यूज करते हैं, यहाँ ब्रोमीन यूज करते हैं, फ्लोरीन और आयोडीन यूज नी करते हैं, फ्लोरीन का इस तारे से मुक्तमलक नहीं बनता, और आयोडीन इस तरह से सीधे reaction नहीं करता, फ्लोरीन और आयोडीन इस तरह से सीधे reaction नहीं करते, तो क्लोरीन ले सकते हो, यहां ब्रोमीन ले सकते हो, H new धूप में रखा इसको, तो वही चीज, अब देखना, यहां मस्ट चीज है, अब यहां पर ऐसा होगा, कि यह जो क्लोरीन है, यहां जाकर जुड़ेगा तो अलग प्रोड़क्ट बनेगा, यहां फिर क्लोरीन यहां जाकर जुड़ेगा तो अलग प्रोड़क्ट बनेगा, मतलब कहने का मतलब है, CS3, CH, यहां क्लोरीन आ जाएगा, और ये भी तो बन सकता है प्रोड़क्ट CS3CH2CH2CL ये भी तो बन सकता है तो यहाँ पर काईदे से हमारे पास में ये वाला ज्यादा स्थाई होता है लेकिन हमारी बुक में ज्यादा इसके बारे में चर्चा की नहीं यहाँ बात 11th class का topic है यह तो यह 11th का topic होने के कारण 12th में अपना इतना important नहीं है board class में आप बस ही समझें यह एक बिकार method अगर मैं short में बोलूँ आपको तो यह एक बिकार method है क्यों क्योंकि इसमें ना हमें इस तरह के अलग-अलग Hello LKNO क्या mixture मिलता है अब यार mixture में से फिर अलग-अलग करने की माथा फोड़ी तो इसलिए कोई खास अच्छी विधी है नि बिकार method है एक्जाम में पूछे जाने की संभावना बहुत ही कम है बस आप ध्यान रखो कि H new कर कभी आ जाता है सामने इस तरह से तो आपको इस तरह का product बना करके दे देना है समझ में आगए कि सब कोई वाली बात बाकि मैंने आप लोगों को बता दिया कि इसमें जो 2 degree वाला होगा ये ज़्यादा stable होगा 1 degree वाला जो होगा ये कम stable होगा ये बात भी even हमारी NCRT में मेंचन नहीं 12th में अगर chlorine ज़्यादा मातरा में ली है अपने तो ये reaction आगे continue करती है मतलब मालो ये भी मिल गया फिर मालो chlorine ने वापस इसी पर जैसे मालो ये चीज मिली chlorine ने वापस इस पर attack कर दिया तो यहाँ भी chlorine आ गया तो poly-hello-alcane भी मिल जाते है तो यही हमको लिप करके बोला है और I और F के साथ ये अभी chlorine सीधे सीधे नहीं होती तो बेकार विधी है तो कुछ खास ध्यान में रखने लायक नहीं है दूसरी विधी देखो हमारे पास में अलकीनों से ये students हमारे पास में बहुत important है तो हम लोग अभी इसके अंदर ही चल रहे है हाइड्रोकारबनों से ही बना रहे है पहला अपने हैलोजन मुक्त मोलक से देखा अब हम अलकीनों से बना रहे है तो बहुत सिंपल है हमारे पास में पहला है हाइड्रोजन हेलाइडों के सैयोजन के द्वारा hydrogen halide के सेयोजन के द्वारा तो hydrogen halide क्या होते है students Hx hydrogen halide hydrogen halide और है क्या हमारे वास में hydrocarbon main heading तो hydrocarbon है तो जैसे मालो यह ले लिया आपने CS3 और यह CS3 अब यहाँ क्या होगा reaction जब होती है interesting बात है एक तरफ जाकर के x जोड़ता है एक तरफ जो है आप लोग x जोड़ सकते हो तो यह CS3, C, H3 बहुत ही बढ़ी बात है हमारे पास में तो एक तरफ CH4 हो रहा है हमारे पास में और एक तरफ x आजाएगा हमारे पास में क्या गड़बड कर रहा हूँ मैं यहाँ पर है न अच्छा सॉरी हमको यह लिखना था है अपर अल्कीनों से न मैं वही टेंजन कर दिया अल्कीन बनाना है भाई मेरे को मैं वह सोच रहा हूँ क्या जोड़ेगा इसमें अल्कीन है अल्कीन यह लो यह चीज़ है तो अब देखो क्या होगा एक तरफ जोड़ेगा ह और एक तरफ जोड़ेगा एकस तोड़ दो डबल बॉंड और इस तरह का कोई प्रोड़क्ट बना दो आप क्या बनगे आपके पास में CH2X किस से बना रहे हैं एलकीनों से बना रहे हैं है तो हाइड्रोकार्बन ही हाइड्रोकार्बन में भी अलकीन है तो अलकीन में डबल बॉंड लेना है डबल बॉंड को तोड़ना है एक तरफ हाइड्रोन को डालना है एक तरफ X को डालना है एक तरफ हमने H को डाल दिया एक तरफ X को डाल दिया इससे फरक नहीं पड़ता कि कहा हाईडरिन डाला कहा हाईज डाला क्योंकि यहाँ पर सबकु सेम आएगा उल्टा भी बनाओगे तो प्रोड़क्ट आपके पास में सेम ही बन करके मिलेगा यह देखने को मिल रहा है सबको अब देखना है यहाँ पर यह समय तेलकीन से है असल में इसको मैं मिटा करके एक बार और नीचे लिख देता हूँ देखो एक बार बहुत सिंपल है समय तेलकीन का मतलब होता है हमारे पास में जिसका दाहिने बाहिने जो लोग हैं वो सब सेम हैं जैसे मालनो यह वाला एक्जामपल है अब इसके क्या है आपने HX जोड़ा मालो चलो HCl जोड़ लिया आपने तो क्या देखने को मिलेगा एक तरफ हमारे पास में hydrogen जाएगा और एक तरफ हमारे पास में chlorine चला जाएगा अब यह सम्मित है सम्मित का मतलब है कहीं भी chlorine डाल दो कहीं भी hydrogen डाल दो फरक नहीं पड़ रहा लेफ्ट साइड राइट साइड सेम है यहां जैसे बड़ा एक्जामपल लो जैसे माल लो आप लोगो उने ऐसा एक्जामपल ले लिया C double bond C यहां पर आपके पास में है CH3 फिर अगेन यहां पर है CH3 और इसके लिए देखोगे तो तीन bonds तो हुई रहे तो एक CH है यहां पर और एक CH यहां पर तो यह समोमित है जैसा left hand side है double bond के उधर भी वैसा ही double bond के इधर भी ऐसा ही अब जैसे इसमें आपने फिर से क्या किया HBR को add कर दिया तो क्या देखोगे double bond को तोड़ोगे कहीं पर भी H डाल दो कहीं पर भी BR डाल दो product सेम आएगा CS3 C और यहां पर आगया हमारे पास में let's say BR यहां पर आगया हमारे पास में let's say H और यह CS3 यहां पर भी H है यहां पर भी H है same product आएगा मतलब नाम जब रखोगे तो नाम दोनों का सेम होगा मतलब चीज सेम बन रही है हमारी तो यह कैसे alkenes हो गए हमारे पास में sammit sammit alkenes double bond वाले यहोगे जो sammit है double bond की left hand जैसे है double bond की right hand भी वो वैसे ही है simple लेकिन आप समस्या कब पैदा होगी कि हमारे पास में जब हम लोग sammit alkenes इसको बनाएंगे तो sammit alkenes का क्या मतलब है जैसे मान लो हमारे पास में इस तरह का कोई योगिक है CH2 double bond CH और यहाँ पर है आपके पास में CH3 मान लो इस तरह का हमारे पास में कोई योगिक है अब इसमें आपने जोड़ा कि वहिया हम HBR जोड़ रहे हैं अब समस्या क्या होगी यहाँ दो-दो product बनेंगे कैसे भाई एक बार ऐसे हो सकता है कि hydrogen यहाँ लगे तो different product बने और एक बार हो सकता है bromine यहाँ पर लग जाए तो different cheese बन जाए मतलब मैं आपको बताता हूँ बना के देख लो दोनों ही product बना करके देख लो आप तो यहाँ पर यह भी बन सकता है कि CH3 हो जाए और यहाँ पर यह CH पे BR जुड़ जाए और यह CH3 तो हई मतलब यह क्या हो जाएगा 2-bromopropane हो जाएगा हमारे पास में बीच में है तो यह हो जाएगा आपके पास में CH2 और यह CH3 यह क्या हो जाएगा आपके पास में 1-bromopropane तो अब मैं आपको एक चीज़ बताओ एक इसमें से मुख्या बनता है और एक अल्ब बनता है कैसे बता हम लोगों को तो हम लोग यहां पर लगाते हैं students Markovnikov का नियम किसका नियम Markovnikov सुनाएं कैसे हबने Markovnikov का नियम क्या होता है ग्यालव व्क्लास का यह नियम होता है बट़ एाद रखना है बहुत important नियम होता है यह है यह नियम है हमारे पास में अमीर और अमीर हो जाता है और गरीब और गरीब हो जाता है हाँ यही वोला मारको निका भी या मस्ती कर रहे है मतलब समझना हाइड्रोजन उसके पास जाता है जहाँ पर पहले से हाइड्रोजन जाता है और हैलोजन उसके पास जाता है हमारे पास में, समझ मैं ही, और दूसरी तरफ जहाँ पर हाइड्रोजिन ज़्यादा थे, वहाँ ब्रोमीन के जाने के संभावना कम ही होती है, तो यहाँ पर यह वाला प्रोडक्ट मिलता है हमको, यह वाला अल्प मातरा में हमें देखने को मिलता है, समझ मैं ही सबको, तो देखो इस तरह का इलकीन भी हो सकता है, उस तरह का इलकीन भी हो सकता है, मतलब सम्मित और असम्मित दोनों तरह के इलकीन हमारे पास में हो सकता है, उसको नोटिस करें, अचाही उपर देखें क्या लिखा हु देखा HF को लेते ही नहीं क्यों कि HF को तोड़ने के लिए मात्य कदर जादा एनर्जी बहुत जादा देने पड़ती है उसको देखा था ना पने आबंद विद्धन एंथल्पी उसकी जादा होती है तो यह हो गया हमारे पास में असममित एलकीन से क्या बात भीगा हुम कहर है हमारे पास में यह अलकीन टेस्ट कर सकते हो इससे आप लोग अगर कोई अलकीन है आपके पास में और उसमें आपने बिरोमीन डाल दी बिरोमीन और आपने साथ में रखा है शीशील फोर कार्बन तेत्रा त्लोलाइद अगर इसको डाला है आपने तो क्या होगा डबल ब ब्रोमीन को टेंचन है कि उनका लिंग कौन सा रखा जा रहा है यहां पर तो यहां देखें सब दिने ऐसी कोई चीज बनती है तो यह टेस्ट कैसे हुआ इसका हमारे पास में लाल भूरा कलर होता है रेडिश कलर है मानलो तो यह कलर गायब हो जाता है जैसे यह रियक्शन इससे होते हैं तो ब्रोमीन खतम हो जाता ब्रोमीन खतम हो गया तो अब इसका कोई कलर नहीं है कलर नहीं है कलर लिख रहा हूं मैं है रंग नहीं लिख रहा समझे तो ये क्या बना करके दिया है इसने हमको vicinal di bromide बना करके दिया vicinal मतलब पडोस पडोस वाले carbon पर सामने नाम में लेकिन आप vicinal को डालो खड़े में आप नॉर्मल तो नाम लिखी सकते हो di bromo जो भी बना करके दिया आपको तो देखो क्या है CCL4 में घुली ब्रोमीन ब्रोमीन को CCL4 में घुल देते और अलकीन में डालने पर ब्रोमीन का लाल रंग गाया हो जाता है लाल भोरा रंग इसका फिचुक जाता है इस विदी से किसी अणू में double bond की पहचान की जाती है बराबर नहीं है तो कहीं पर अगर double bond बोले अलकीन है आप कैसे यह लो भाईया यह लो सिंगल bond वाला है एक टेस्ट ट्यूब में आपके पास में योगिक है और एक में double bond वाला है बोले टेस्ट करके बताओ कैसे बताओ ऐसे बताएंगे उतपाद क्या बनता है सनिधी Di-Bromide सनिधी का मतला वहाँ पास-पास वाला तो पास-पास वाले कार्बन पर Di-Bromide मतलब दोथो Bromine आजाते हैं विस, Dibromide इस प्रोडक्ट को हम लोग बोल सकते हैं vicinal Dibromide मतलब पास-पास वाले कार्बन पर Bromine Grumide जुड़ा हुआ हाई तो यह हो गया हेलोजन के सायोग द्वारा, तो देखो अभी भी हाइड्रोकार्बन ही है, तो अभी तक जो भी पड़े न, उस सारे हाइड्रोकार्बन वाले ही हैं, कि हाइड्रोकार्बन से कैसे बनाएंगे, अब नेक्स देखो हमारे पास में हेलोजन विनिमा द्वारा, त कि सीधे सीधे हमारे पास में सीधे मुंग वाले method होते नहीं, आप सीधा जैसे अभी जो methods देखे ना, उसमें I2 लेकर के RI नहीं बना सकते, थोड़ी limitations है, तो RI बनाने के लिए method है, अब देखो नाम आ गया ना भाई साब का, Finkelstein reaction, तो देखो ये क्या है Finkelstein reaction, ये RI बनाने का method हड़ है, इससे हम लोग Iodoalkane बना सकते हैं, क्या बना सकते है students, Iodoalkane, नेम reaction है, एक्जाम में बोले, Finkelstein reaction लिएक्शन लिख क्या हो, तो तुमको आनी चाहिए, अब देखो याद कैसे करनी है, मैं बताता हूं तुम लोग को, पहले लिख लो फिर मैं बताता हूं, तो देख माल लो आपके पास है है, R, chloroqu रो होना चाहिए, या riff होना चाहिए, लो होना चाहिए, तो अपने एक ही लिखे और को यह लिखे है, कोई? एक लिख लो, RCl होना चाहिए, माल लो, तो इसके साथ में हम किसकी reaction कराते है, NAI की, और साथ में क्या होता है, Acetone, Acetone, Acetone पता है स तो हम क्या कर रहे हैं? रेक्षन जब होती है, तो यहां ध्यान दो सब्दने क्या होगा? यह जो CL है, NA को बुलेगा, आजा, आजा, मैं हूं प्यार तेरा RI के साथ रवाना हो जाएगा, और NA CL के साथ रवाना हो जाएगा सेम रियक्शन किसके साथ कर सकते हो ब्रोमीन के साथ देकर सकते हो सौरी यहा लेना है BR और यहां तो हमें I ही लेना है क्योंकि हमको IODO-ALKAN बनाना रहता है और यह acetone यहां पर भी आपको लेना पढ़ेगा तो वही RI है जाएगा और यहाँ पर बस आपके पास अने ये बी आर बन दे है तो याद कैसे करेंगे? तो ट्रिक है देखो फिंकेल्स्टाइन को बोल राई फिंकेल्स्टाइन आई देखो टाई टाईन आई आइन आ रहा ना आई ऐसी एसी तो वो नह रहा है कि नहीं आ रहाई, आ रहाई हमने Finkelstein को बोला Finkelstein तेरे को समझ में आ रहाई, आई, Finkelstein आई तो Finkelstein बोलता है नहीं, आ रहाई मतलब आ रहा है हमको समझ में आ गई, बोले नहीं, आ रहा है आ रहाई, आ रहाई, क्या बन रहा है इसमें आरही आरही Vinkal sign में क्या हुलना है क्या होता है तुमको तुम आर भाइया ऐसे ही है मतलब ये दोनों चीजें जो है ना यह अवकशेप के रूप में बाहर आ जाती है मतलब इसमें घुलती नहीं अशिटोन में और वैसे अशिटोन की जगए पर शायद हम लोग मैथिल एलकोहल भी यहां काम में लेते हैं बट बुक ने हमको ऐसी टोनी बोला तो हाएछिटोन से लेगा है स्वैट ये भी इसंन नेम रिक्सोल पॉर्च तो क्या है ह忙 में बहुत सिंपल है तो यह तो दूसरी चीज नहीं बनती न वह बनाने का मैथर इस कि हम लोग अरएफ बना सकते हैं तो Finkelstein और Swartz को आप लोगों को याद साथ में ही रखना चाहिए कायदे से. तो क्या है reaction हमारे पास में? Alkyl fluoride के संचलेशन का सबसे अच्छा तरीका. Alkyl fluoride बनाने का तरीका है यह. Alkyl fluoride मतलब carbon chain में अगर fluorine जुड़ा हुआ है, तो वो चीज़ बनाने का सबसे अच्छा तरीका हमारे पास में यह है. तो यहाँ देखो for example हम लोग कहरे है, धात्यों fluoride जैसे AGF, HG2F2, COF2 यह cobalt है. Cobalt वाला fluoride है यह हमारे पास में Sb fluoride है, कि opacity में alkyl chloride bromide को घरम करने पर RF बनता है. तो बहुत simple है, जैसे माललो आप लोगों ने कहा कि आपको तो एक चीज़ ध्यान रखने है, जैसे माललो AGF लिया हम लोगों ने. क्या कहते हैं, कि opacity में alkyl chloride यह ब्रोमाइड लेना है आपको. तो alkyl chloride यह ब्रोमाइड, जैसे माललो हम लोगों ने ले लिया CS3 chloride. reaction कराई और क्या करना है गरम करना इसको तो क्या बनेगा हमारे पास में देखो CH3F बन जाएगा और साथ में क्या बनेगा AGCl के साथ निकल जायागा सिंपल अच्छा ऐसे ही कुछ भी कलोरीन था आप ब्रोमीन ले सकते हो तो यहां तो कलोराइड ले सकते हो यहां फिर ब्रोमाइड ले सकते हो तो AGBR ले लो सॉरी यहां पर तो आपको फ्लोरीन लेना ही पड़ेगा ज़्यों कि फ्लोरीन चाहिए अपने को तो यहां तो फ्लोरीन यहां चाहो तो आप लोग ब्रोमीन वाला ब्रोमीन ले सकते हो ब्रोमीन वाला रियक्टेंट CS3BR गरम करोगे क्या बनेगा CS3F प्लस AGBR silver bromide क्या बोलती पबलिक तो ये है हमारे पास में ये वाली reaction इसको याद कैसे करना है तो देखो इसका मैंने ऐसे SS trick बना ही नहीं आप finger stein के साथ में याद रख सकते हो swarts को बाकी कुछ बनाना जाहो trick तो अपनी मरजी से बना सकते हो आप ऐसे कर सकते हो की èn रहा है RF बनाने की तो बोले PT जो है राहूल भीया पूलो पूलो तो मतलब ख्राट राहूल भीया R और पूलो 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 मतलब तो RF बन रहा हमारे पास में सीधा पूछिई या कहीं पर conversion में लिखकर के देगा कि निमन अभिक्रियाओं को पूरा करो और सामने यह ऐसा product हम लोगों को लिखना होगा तो देखो next दो फटाफट से देखो alcoholों से तो यह तीसरा आपने पास method आगया alcoholों से तीन बोले था न में हम तो टीन में हैं हमारे पास में पीछे देखो कि तो दिख जाएंगे ऐसे कोई बड़ी बात नहीं है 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 लो जन विनी में द्वारा सेकंड था और थर्ड अब हम लोग पढ़ रहे हैं alcohol के द्वारा तो यह वाला थोड़ा ना बुक में बहुत ज्यादा short में दिर्खा है मुझे पसंतला देख लो तुम है easy बस तुम तो एक-दो चीज़े ध्यानक्तना हो जाए the हमारे पास में है जैसे मालो yet एक दो एक स्टों किया है n इक सबिया करा है और और पना क सिर the तो यहां पर एक तो H2O बनेगा हटाओ उसको हमारा में प्रोड़क्ट क्या है Rx यह में प्रोड़क्ट बनेगे हमारे पास में तो अब इसमें आप देखोगे ना तो हमारे पास में अगर अभी क्रिया शील्टा के क्रम की बात करोगे तो अभी क्रिया शील्टा का क्रम तो तीनों चीजों के लिए होता है देखो अमलों के लिए तो हमने हाईडोजन हेलाइट के लिए तो पड़ी लिया था मतलब HI सबसे तेज reaction करता है उससे धीरे HBR करता है और उससे धीरे HCL करता है HF लेते ही नहीं है और similarly अगर alcoholों की बात करें तो हमारे पास में 3 degree जो alcohol होता है वो सबसे तेज करता है reaction मतलब 3 degree OH सबसे तेज करता है फिर उससे धीरे 2 degree OH करता है और उससे धीरे हमारे पास में 1 degree OH ये reaction करता है मैं आपको लिख करके इस बात को समझाता हूँ जैसे माल लो अगर आप लोगों ने क्या किया ये बात अपनी बुक में लिखी हुई है इसलिए सोड़ा समझना जरूरी है कि माल लो हमने ले लिया CH3 CH2 OH 1 degree alcohol है कैसा है 1 degree ये जो carbon है केवल आगे एक ही carbon से जुड़ा हुआ है तो इसका reaction हमने कर रहा है suppose HCl से तो ये reaction अपने आप नहीं होती इसमें हम लोगों को निर्जल ZNCl2 लेना पड़ता है एन हाइडरस ZNCl2 निर्जल ZNCl2 हम लोगों को इस reaction में students लेना पड़ता है और यहाँ पर जो HCl है आप notice करोगे तो book में इसको gaseous state में लिखा है क्या आप तो देहन दो क्या होगा product बन जायागा हमारे पास में क्या CH3 CH2 CL प्लस आप देखोगे तो H2 ओलग thumbs up अब उसके बाद देखेंगे सब देने यहाँ पर हमारे पास में है next अगर माल लो अगर I am saying कि CH3 CH2 OH ना हो करके 2 degree हो 2 degree मतलब यहाँ पर hydrogen ना हो और यहाँ पर एक और suppose CS3 जुड़ा हुआ हो यह कैसा हो जाए हमारे पास में निर्जल Z and CL2 यह बहुत important reaction आगे भी खूप काम आती है तो यह बनेगा CS3 CH अब देखो यहाँ पर क्या है 2 degree है तो उसको as it is बनाना है OH बहार निकालना है यहाँ पर आपको CL लगाना है दिमाग भी लगाना आपको यह माल लो CL है अगेन यहाँ पर CS3 है बनाना चाहो तो CS3 को यहाँ लिख दो CL को नीचे है उपर लिख दो वो कोई दिखकत वाली बात नहीं और रेश्टू बनेगा लेकिन 3 degree alcohol इतने ज़्यादा active होते है CS3 C माल लो उपर भी CH3 है और नीचे भी CH3 है और यह OH है यह इतने ज़्यादा active होते है reactive होते है कि इनकी reaction के लिए निर्जल ZNCl2 की जरूरती नहीं होती हमको सीधही reaction हो जाती है CS3 C इधर भी CH3 और इधर भी CH3 और इसके सामने हमारे पास में क्या आजाता है CL आजाता है Is this clear? और H2 हो तो बन के बाहर निकलेगा ही निकलेगा तो मतलब अपने को तो पानी बाहर निकाल देने पर ध्यान देना है बाकी reaction अपने आँख शलट जाएगी बढ़े आगे बढ़े students दे ताली समझ गए सारे students simple reaction थी कोई साभी alcohol हो सकता है उसके इस तरह से हम लोग reaction करा सकते है 3 degree है तो बहुत बढ़िया हमको उत्पुरे रखी नहीं चाहिए तो 3 degree बहुत तेजी से reaction दे देते हैं यह वाली अपनको अब उसके बाद में next है हमारे पास में Bromo Alkenes का निर्माण अगर मान लो Bromo Alkenes बनाना हो तो देखो दिमाग तो वही लगाना है अपने को कि alcohol लेना है चल तो reaction alcohol की रही है क्योंकि तो alcohol लेना है और Bromo Alkenes लेना तो यार Bromo Alkenes तो HBR होगा मतलब Bromo Helide लेना पड़ेगा न तो इसमें से भी क्या होगा यहां पर लग जाएगा लेकिन बस यहां पर एक छोटा सा जोल है वो जोल क्या है HBR बना बनाया नहीं होता है जैसे HCL बजार से खरीट किलाते हैं चलो चलो HCL हमाद HBR थोड़ी खरीट किलाते हैं कि चलो चलो HBR HBR को ताजा ताजा बनाना पड़ता है और कोई बात नहीं है बस तो यहां पर हम इसको कैसे बनाते हैं students हम लोग HBR को बनाने के लिए यहां पर एक लेते हैं NA एक तो लेते हैं दो चीजें लेनी होती है अपने को H2SO4 लेना होता है हमारे को H2SO4 और एक NABR लेना होता तो यहां से होता क्या है देखो कि हमारे पास में H और BR मिलके HBR बना लेता है HBR इससे reaction जरके जो product हमको चाहिए वो दे देता है तो H2O तो बनता ही है और BRR के साथ जड़ जाता है हमारा main product हमको मिल गया और उसके अलावा इन दोनों ने क्या बनाया आपस में तो 1H निकल गया एक BR निकल गया तो NAHSO4 बनाया sodium hydrogen sulfate NAHSO4 हाला कि यह हमारे को ध्यान नी दे ना हमारे book में तो केवल एक बना करके दे देता है समझे मेरी बात समझे किया हुआ है हापर कि मतलब अगर जैसे book की बात करूँ न तो book वाला तो यह लिख देगा जैसे माल लो CS3, CS2, OH और इसमें भी low तो फिर बली 2 degree, 3 degree अलकोहल लो बढ़िया है जल्दी reaction हो जाती है फिर क्या ले लिए आपने सामने इसके NABR लिखा और माल लो आपने लिखा H2SO4 और arrow करके आपने सीधा ही बना दिया CS3, CS2, BR खतम भूल जाओ और क्या बन रहा है आपको मतलब भी नहीं है पानी बना, क्या बना book में तो simple में इनको shortcut में RR की form में ही लिखा हुआ है book में तो लिखा हुआ है ROH, NABR, H2SO4 RBR, NAHSO4 RBR बन रहा है NHSO4 बन रहा है और H2O बन रहा है बस खतम हो गई reaction तालिया, तालिया, तालिया logic वही है अब जैसे आपको IODO-LKN मनाना है तो फिर वहीं फस गए alcohol से IODO-LKN मनाना है तो आपको करना तो देखो काईदे से यही काम है कि ROH लेना है और हमको इसमें क्या डालना है IODO लाना है यहाँ पर IODIN लाना है तो काईदे से हमें इसका reaction HI से कराना है तो होगा क्या हमारे पास में OH जो है वो H के साथ में reaction करके H2O बना लेगा और RI यहाँ पर आजागा होना तो यही है काईदे से लेकिन सीधे मूह नहीं होगा सीधे मूह नहीं होगा यहाँ पर हमारे पास में दूसरा तरीका हम लोगों को थोड़ा सा लगाना पड़ेगा IODO अलकीन बनाने का यह वाली reaction I guess बुक में आपको direct नहीं दी है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है तो आप यहाँ पर देखो सब्देन एक बार अपन कैसे इसको बना रहे है ऐसी कोई reaction आ जाए तो आप लोग ध्यान रखना हम लोग यहाँ पर KI की help लेने वाले हैं किसकी students KI potassium iodide किसके लिए iodine चाहिए न अपने को और साथ में ROH तो चाहिए ही चाहिए alcohol तो लेना ही है इसके साथ में एक और चीज़ लेनी है वो होता है हमारे पास में H3PO4 क्या होता है students H3PO4 यह भी हमारे पास में अमल है phosphorus का अमल है तो यह क्या गरेगा यहाँ से H बहार आएगा यहां से I बहार आएगा HI बनजाएगा वो जो HI बनेगा वो इससे reaction करके हमको वही बना करके देदेगा कि हमको चाहिए था तो वो जो बनेगा हमारे पास में एक तो RI बन जाएगा H2O बन जाएगा और यह जो बनेंगे हमारे पास में बचेगा K बचेगा और H2PO4 बचेगा हमारे पास में तो KH2PO4 हमारे पास में बचेगा क्या KH2PO4 हमारे पास में बचेगा देखो यह वाली इतनी important नहीं है क्योंकि ना तो यह name reactions है और ना ही book में भी इनको इतनी जद्दी कई है लेकिन यार कहीं पर conversion में आजाया तो सतर करें यह सारी मतलब आपको तो दिमाग में रखना है कि कोई HI दिख रहा है मतलब आई कहीं से इसके साथ जुड़ा के पानी निकाल सकते हैं क्या H2PO बन गया I जो है यहां जाके लग गया के जाके वहां लग गया ऐसा दिमाग लगाना है आपको पानी तो stable चीज है stable चीज है बाहर बना करके निकालते जाओ इस तरह से काम करना है कोई साथ रेक्षिन जैसे मालो ऐसे है CH3 CH2 OH प्लस आपने लिख दिया KI potassium iodide प्लस आपने लिख दिया CH3 PO4 तो product क्या बनाना है आप लोगों को CH3 CH2 I प्लस H2O प्लस KH2 PO4 ऐसा है नेक्स देखो चलो नेक्स तो students next है हमारे पास में phosphorus halide की अभिक्रिया द्वारा तो देखो phosphorus halide की अभिक्रिया बुक में भी काफी short में लिखी हुए है मतलब phosphorus halide होना जाए जैसे PX3 हो सकता है PX5 हो सकता है मतलब जैसे PCL3 हो सकता है PCL5 हो सकता है तो इससे reaction करा के कैसे तो देखना यहां पर हमारे पास में दो reactions है phosphorus halide में पहली और दूसरी करके यह और भी हम लोग इसी में ही पढ़ लेंगे मानलो इसी की ही पहली भी है और इसी में ही दूसरी भी है दो reactions है तो ध्यान से देखो पहली क्या है हमारे पास में अगर हम लोग क्या ले RCl बनाने के लिए किसी विशिष्ट alcohol की अभिक्रिया PCL3 या पर PCL5 से अपने को करानी होती है जैसे हम लोग अगर क्या करें मानलो CS3, CH2, OH है CH3, CH2, OH है इसकी reaction हम कराएं किस से PCL3 के साथ कराएं समझना सारे students PCL5 के साथ PCL5 के साथ PCL5 के साथ तो क्या बनेगा हमारे पास में तो एक क्लोरिन तो हमें इसको देना ही है उसमें तो दिमाग ही नहीं लगाना तो CS3, CH2, CL तो बनी जाएगा वो तो हटाओ ये तो देखते ही आप समझ जाना कि क्लोरिन यहीं पर कहीं पर आ रहा होगा लेकिन बाकी चीज़ है मिलकर किया बनाएंगी वो थोड़ा सा important है यहाँ पर तो यहाँ पर बनता है हमारे पास में students PO, CL, 3 क्या बनता है students एक चीज़ बनती है PO, CL, 3 और एक बनेगा हमारे पास में यहाँ पर HCL चेक करो देखो कैसे बना सब कुछ क्या हुआ CS3, CS2, CS3, CS2 CL के साथ अलग हो गया ठीक है, यहाँ क्या बचा, PCL4 बचा PCL4 बचा और OH जो यहाँ से निकला था वो बचा तो PO और CL3 तो यहीं सेट हो गया और H जो यहाँ से निकला था, क्लोरीन जो यहाँ से निकला था हमनोंने जाकर के HCL बना दिया तो यह क्या है, किसी विशेश एलकोहल की अभिग्रिया, किसी विशेश किस से होती है फॉस्फोरस से, हलाइड से होती PCL3 यहाँ फिर PCL5 से अब देखो PCL3 से डिफरेंट रियक्शन है, अब जैसे मान लो अगर यहाँ पर हमारे पास में प्रोपेंट टू ओल है CS3, CH, OH और अगेन यहाँ पर CS3 अब इसका प्रोपेंट टू ओल की रियक्शन आपने कराई PCL3 के साथ में तो मेन प्रोड़क्ट तो वही है जो बनना चाहिए यहाँ आजाएगा CL और यहाँ आजाएगा आपके पास में CH3 अब remaining product हमारे पास में क्या बनता है तो वो है H3PO3 क्या बन रहा है यहाँ पर H3PO3 देखो कैसे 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 तो यहाँ पर hydrogen हमारे पास में 3 आने चाहिए और phosphorus हमारे पास में hydrogen अगर 3 चाहिए तो यह 3 चाहिएगी पूरी चीज 3 बार चाहिएगी और यह पूरा product तीन बार बनेगा क्योंकि 3 C L तो आ जाएंगे यहाँ से कोई दिक्कत नहीं है तो hydrogen 3 यहाँ से निकलेंगे H3 P यहाँ पर है और oxygen 3 यहाँ से निकलेंगे तो H3PO3 हमारे पास में इस तरह से बन जाएगए अब book में बहुत गंदे तरीके से reaction लिखी भी है मैं पढ़के बताऊं तुम लोगों को book में हमको लिखकर के दे रखा है ROH PX3 gives the RX H3PO3 यह ली reaction नीचा ले लिख दी फिर उपर वाली को कैसे लिखा हुआ हमारे पास में ROH की PCL5 के साथ reaction लिख दी RCL POCL3 HCL3 मतलब लिखा इसी तरीके से ऐसे कोई tension नहीं है यह क्या methods है हमारे पास में Phosphorus Halide की अभी करिया Phosphorus Halide PCL3 से अलग reaction होगी PCL5 से अलग reaction होगी समझ में आया है कर सब को लिखा Is this clear guys Am I clear Yes sir चलो दुपराग बढ़ते हैं अब हमारे पास में वापस से Iodalkenes का निर्माण तो इसी से ही हम लोग Phosphorus को यूज करके हम लोग Iodalkenes बना सकते हैं दरसल BR2 को यहाँ पर add करा सकते हैं यहाँ फिर I2 को iodine को भी यहाँ पर इस method से add करा सकते हैं तो देखो कैसे Iodalkenes यहाँ पर KI के यूज से भी क्या है तो और तरीके से भी कर सकते तो और तरीका कैसा है हमारे पास में students ध्यान देंगे तो हमको यहाँ पर Lal Phosphorus लेना होता है Alcohol तो लेना ही है reaction तो है यह अलकोहल की तो यहाँ पर हम लोगों को Lal Phosphorus चाहिए होता है लाल Phosphorus असल में P4 होता है ऐसे Phosphorus वैसे तो P Block वाले chapter में आता है यह Phosphorus की पूरा खंदान, रामा एंड पूरा लेकिन अब वो नहीं है तो मोटा मोटा अपने को लाल Phosphorus चाहिए होता है लाल Phosphorus अब मोटा मोटा तो यह है देखो मैं आपको बताऊँ यहाँ पर PBR3 चाहिए होता है अपने को यहाँ पर PI3 चाहिए होता है तो वो होता है बनता कैसे है फिर ताजा मलो बना बनाया नहीं होता तो लाल Phosphorus लेते हैं फिर उसमें Iodine यहाँ फिर Bromine डालते हैं तो उससे PBR3 यहाँ पर PI3 बनता है फिर वो इससे reaction करके हमें आगे हमारा product दे देता है तो देखो बहुत simple है क्या है हम पर P4 की 6BR 2 से reaction कराते हैं तो PBR 3 बनता है हमारे पास में तो उसका जब reaction होता है students यहाँ पर तो यहाँ पर मैं उपर ही बता दूँ हूँ तुम लोग को कहां बता हूँ यह वाली bromine वाली है एक तो reaction और एक iodine वाली है दोनों ही होती है बुक में तो क्या दोनों को साथ में लिख रखा है कि बुक में ऐसे लिख रखा है लाल phosphorus मैं बुक का बतायता हूँ तो तुम समझ जाओगे देखो बुक में एक साथ दोनों लिखी वी है कैसे तीर बनाया यहां लिखा लाल phosphorus लाल phosphorus मतलब P4 फिर इसके साथ में हम लोग लेते हैं X2 और bracket में लिखा वाए कि जो X2 है न वो यहां तो BR2 हो सकता है ब्रोमीन हो सकता है यहां फिर iodine हो सकता है तो अब क्या हुआ लाल phosphorus ने इससे reaction की क्या बनेगा हमारे पास में यहां तो PBR3 बनेगा यहां फिर हमारे पास में यह बनेगा PI PI3 तो इनसे जब reaction होगी तो वापस हमें product में वही मिलेगा जो हमें हमेशा से मिलता आया है मतलब यहां तो हमारे पास में RX बनेगा और X की जगे यहां तो bromine होगा यहां फिर iodine होगा और product और क्या बनेगा students हमारे पास में तो product आप लोग देखोगे तो हमारे पास में बनेगा RX बस हमको book में लिख करके छोड़ावाए और वैसे दोख होगे तो RX बनेगा और H3PO3 हमारे पास में इसके साथ बनता है जैसे मैं एक example के लिए लिख देता हूँ एक reaction जैसे माल लेजिए यह होगया हमारे पास में 3 times of CH3 और फिर यह होगया आपके पास में CH यहां again CH3 यहां ले लिए अपन लोगों ने OH इसका reaction हम लोगों ने कराया किसके साथ में PI3 के साथ में PI3 कहां से आया यह समझ में आगया क्या आपको फॉस्फोरस लेंगे I2 लेंगे दोनों की reaction होगी तो PI3 बनता हैगा तो अब यहां पर क्या होगा I तो यहां पर आके लग जाएगा तो 3 times of CH3 CH नीचे आई अगें CH3 और प्लस में हमारे पास में क्या आजाएगा यह 3 निकले हैं H3PO3 बनता हैगा हमारे पास में जैसे पीछे बन रहा था H3PO3 यह अमल हमारे पास में इस अमल का नाम होता है हमारे पास में H3PO3 का नाम होता है क्या Phosphorus Aml, H3PO3 is Phosphorus Aml, Phosphorus Aml, यह reaction है हमारे पास में, अब इसमें students फटा-फट से इसकी photo कहीं चलो, एक last reaction है हमारे पास में, Thionyl Chloride की reaction, तो Thionyl Chloride की reaction students क्या होती है हमारे पास में, ROH की reaction हम लोग कराते है, SOCl2 के साथ में, यह reaction बहुत important है, अगर आपको बोले न, कि हमको हेलो एलकेन बना करके दो, तो आप इसी method से बना करके देना, क्या reason है देखना मैं बताता हूँ, इसमें क्या होता है, SO2 gas बनके बाहर निकलती है, HCl, H और ACl जो है, यह gas बनके बाहर निकलती है, और main product हमारा क्या बन जाता है, RCl, RCl, Thionyl Chloride की यह reaction है, तो best क्यों है, यह भी gas बन गई, यह भी gas बन गई, काम ही घतम, क्या बन गया हमारे पास में, RCl product बन करके बाहर आ गया, तो यह reaction सबसे शांदार जबर्दस जिन्दावाद reaction है, ध्यान देंगे सब जने, तो अब है भाई, अपने पास में हेलो एरीनों का विर्चन हेलो एरीन बनाएंगे, हेलो एरीन पता है सबको क्या होता है, बेंजीन होगी, उस पर हेलो जन लगा हुआ होगा, तो इसके लिए क्या method दे रखा है हमको किताब में, हाइड्रो कारबनों से इलेक्ट्रोन रागी प्रतिस्थापन द्वारा, यह पढ़ाओ, उससे पहले ए तो इसका यह वाला bond तोड़ना मुश्किल है, यह वाला bond तोड़ना काफी जाद है, मलब जैसे alcohol से बना रहे थे आप, phenol से नहीं बना सकते, आप सोचो यह bond तोड़ देंगे, x लग जाएगा, यह reaction ही नहीं होगी, उसके पीछे reason यह है, कि हम लोग अनुनाद में बहुत ब इनर्जी लगती है, तो यह bond है, तो यह bond है, तो इसलिए हम लोग इससे मान लो, आपको हुए क्या दे कि SOCL2 से reaction करा दो, सेम ऐसा कुछ बना दो, तो यह हमारे पास में हेलो एरीन बनाने के लिए काम का method नहीं है, समझ गए का सब्दन इस बात को, तो हमारे पास हेलो एरीन बहुत सिंपल है, देखो, मैं आपको दो reaction बताऊंगा, बुक में हमें एक ही given है, हम दोनों सीखेंगे, या थैंक यू, अरे ऐसे ही है यार, तुम कुछ रहो, बेंजीन उठाओ, क्या करना है, आपको इसमें, यहां तो chlorine से reaction कराओगे, यहां ब्रोमीन से कराओगे, तो यह यहां तो chlorine लेते हैं, यहां फिर ब्रोमीन लेते हैं, आप चाहो तो इसको X2 लिख लो, टेंजन ही खतन करो, X2 लिख दो, और बोल देना इसको कि यार, यहां तो यह जो X है, यहां तो chlorine होगा हमारे पास में, यहां फिर ब्रोमीन होगा, समझ में आई सब कोई वाली बाद, इसके साथ में हमें यहां क्या लेना होता है, अंधेरा कायम रहे, अंधेरा लेना होता है, अंधेरा, अरे, अंधेरा, अंधेरे में होती ही reaction, और हमें लेना क्या क्या होता है, जैसे माल लो हम लोग यहां पर ले सकते हैं, हम चाहें तो ALCL3 ले सकते हैं, लुईस अमल, यहा यहां फिर बुक में देखोंगे तो केवल F e लिख करके दिया है हाला कि F e उत्पुरेटक नहीं है यहां पर यहां पर F e Cl2 से डुड़कर करके वापएस F e Cl3 बनाता है तो वो उत्पुरेटक नहीं है ले सकते हो आप चाहो तो केवल F e भी लिख सकते हो बुक वाले की तरह, लेकिन असल में हमको लूई संबले चाहिए होता है, ALCL3 यहाँ फिर FECL3, अब सुनना, अगर जैसे मानलो आपने यहाँ पर क्लोरीन लिया है तो तो आपको ALCL3 लेना पड़ेगा, अगर मानलो ब्रोमीन लिया है, तो ALBR3 लेना पड़ेगा, समझ में आगई? यह चीज थोड़ा सा अपने को ध्यान देनी होता है, देखो मेकैनिसम थोड़ा याद करोगा, मैंने कराया है बहुद बार आपको होता कुछ नहीं है, कि यहाँ पर एक क्लोरीन तूटता ऐसे है, कि एक क्लोरीन दोनो रागी रियक्शन होती है, इलेक्ट्रोन लेने जाता है देदो मेरे को, तो यह बेंजीन क्या करता है अपने एक हाइड्रोन को भाहर निकाल देता है, और इलेक्ट्रोन इसको देके इसको जोड़ लेता है, खुछ से मतलब और वो मिलता है, और वो HCl बना देता है मैं मेकेनिसम नहीं बता रहा हूँ, आप तो सीधा समझो Cl टूटा, HCl यहाँ क्या, एक जो है, हाइड्रोन यहाँ से निकला वो Cl के साथ जोड़ करके, उसने HCl बना दिया चाहो तो Bromine के लिए भी, same reaction कर सकते हो, बस उसमें क्या ध्यान रखना पड़ेगा आपको, कि यहाँ पर हमें Br2 लेना पड़ेगा अंदेरा तो यहाँ भी चाहिएगा, यहाँ पर आप फिर AlBr3 लेंगे यहाँ फिर FeBr3, आप लोग लेंगे Lewis Aml और यहाँ पर भी same ही reaction आपको देखने को मिलेगी कि यहाँ पर आके एक जगे पर Bromine जुड़ जाएगा और साथ में आपको HBr मिल जाएगा लेकिन आप सुनना, यहाँ पर भी iodine और fluorine तो हम लोग नहीं लेते हैं बुक में ही reaction नहीं दे रखी, बुक में different reaction दे रखी, बुक में क्यों है ऐसा मैं आपको वो भी बताता हूँ देखो यह वाली reaction क्या थोड़ा easily नहीं होती बुक में हमें यह दे रखा है कि अगर माल लो बेंजीन रिंग पर कोई electron दाता सम्हों जुड़ा हो electron दानी सम्हों कोई जुड़ा हो जैसे माल लो CS3 जुड़ा हुआ हो वो बेंजीन रिंग को बोलता है यह ले electron जाईश कर electron ले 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 तो ऐसा करने से इसके क्या होता है जब electron बेंजीन के घूमने निकलते है न तो ortho और para वाली position पर negative charge देखने को मिलता है जैसे माल लो यहाँ आप confuse हो रहे होगे इसको यहाँ से हटा के उपर बना दो CS3 को यहाँ बना दो तो ortho और para पर electron density बढ़ जाती ortho और para इधर और इधर यहाँ फिर इधर और इधर समझ लो ortho और para तो case वही है मतलब बाकी सारा सब कुछ सेम है बाकी सारा सब कुछ सेम है जैसे माल लो वही आपने क्या ले लिया मैं एक ही example बता लाँ जैसे माल लो CL2 ले लिया और सेम वही चीज़ें ले लिया आप लोगों ने कि ALZL3 ले ले लिया यहाँ फिर F1 ले लिया साथ में अंधेरा कायम रहे ले लिया तो क्या देखने को मिलता है कि यहाँ पर ortho और para position पर हम लोगों को CL मिलने की आशंकर है जैसे माल लो एक ये वाला product मिल जाएगा और एक हमको product ये वाला मिल जाएगा पैरा वाला CSR और नीचे CL एक ortho पर CL जाएगा और एक para पर CL जाएगा आप तो सिधा याद रख सकते हों कि ये जो electron data सम्मू होता है methyl के जैसे हमारे पास में यहाँ दूसरे अगर alcohol है यहाँ पर तो ये क्या होते हैं ortho और para निर्देशी होते हैं जो electron रागी आता है ना इनके पास में electron मांगने तो उसको बोलते हैं जा ortho से ले यहाँ फिर para से ले ऐसा उसको बोलते है और इसमें हमें देखने को मिलता है कि जैसे नाम तो दे दोगे आप लोगे यहाँ पर जैसे माल लो methyl है और chloro है क्योंकि इनके क्वथनांक में अंतर होता है वालो अलग है अलग-अलग temperature पर उड़ेंगे तो उसको अलग-अलग आप लोग कर सकते हैं यहाँ पर यह आपके book में हमें reaction दे रखिए सबको समझ में आई क्या वाली बात यहाँ फिर इसका नाम आप ortho chlorotolein भी दे सकते हो ortho chlorotolein और para chlorotolein भी इसका नाम आप सामाने नाम जो है दे सकते हो तो I hope समझ में आया सबको वाली बार देखो ortho और para समावयों को उनके गलनांकों में अत्यदिक अंतर होने के कारण आसानी से अलग कर सकते हैं कोई tension ही नहीं है क्योंकि इनके गलनांक में अच्छा कोथनांक में तो क्या गलनांक में अच्छा अंतर है मैंने कोथनांक बोल दिया था गलनांक में अच्छा अंतर है और उसके लावा आप देखोगे कि iodine के साथ यह अभिक्रिया होती नहीं, क्योंकि iodine के साथ यह reaction reversible हो जाती है, उत्क्रमणी हो जाती है, अब इसके आगे मत जाना, इसके आगे भी है वैसे तो, कि अगर मानलो उत्क्रमणी हो जाती है न, तो इस अभिक्रिया में जो HI बनता है, उसको oxykrit करने के लिए oxykarak हम हमको चाहिए होता है, मतलब इस reaction में क्या गड़बड हो जाती है हमारे पास में HI बन जाता है, यहां देखेंगे हमारी पीट पर ध्यान ना दे, इधर खुजली हो रहे हमको, खुजली हाँ, तो मैं क्या कह रहा हूँ आप लोगों को यह reaction देखो, कि यहां पर हमारे पास मे HCL तो नहीं बन रहा न, HBR तो नहीं बन रहा, HBR वैसे यहां पर बन रहा है हमारे पास में, मतलब मोटा मोटा यहां पर क्या है हमारे पास में, कि जो HI बनता है न, उसको OxyCrit करवाने के लिए हमें कुछ और भी लेना पड़ता है, और भी सामान HNO3 या HIO3 भी हमको यहां प मेथड अब हमारे पास में, इसको बनाने का एक और मेथड दे रखा है और वो है, Aminobenzene से Sandmeyer अभीक्रिया द्वारा, Aminobenzene से Sandmeyer अभीक्रिया द्वारा, अब देखो नाम आ गया फिर से, अब यार इंसान का नाम आ जाए तो इज्जत, इज्जत बड़ी चीज भाव, त Aminobenzene से Sandmeyer अभीक्रिया द्वारा, Sandmeyer आ जाए तो तुम समझ जाना बहुत-बहुत काम की रियक्षन है, और यह Amin वाले चेप्टर में भी आती है, तो शांदार रियक्षन है, क्या है देखो हमारे बास में, सबसे पहले इसने बोला यार, Aminobenzene होनी चाहिए आपके पास यह Aminobenzene गोल दो, यह इसको आप गोल देंगे Aniline, तो यह Aminobenzene है Aniline है, अब इसकी रियक्षन हमें करानी होती है, स्टूडिंस ध्यान देंगे, बुक में हमको लिख करके दिया है, नानो से, नानो, और हमको करानी होती है यहां वाले, HX से इसकी रियक्षन, और साथ मे हम लोगों को यहां पर चाहिए होता है, यहां पर temperature चाहिए होता है, 273 से लेकर के 278, 278 Kelvin तक का, 278 Kelvin, इससे हमारे पास में क्या बनता है, Benzene Diazonium Salt बनता है, Benzene Diazonium Lavan, Benzene Diazonium chloride बना लो, HCl लेकर के, बठा Benzene Diazonium Salt बनता है, Lavan, क्या होता है यह कुछ ऐसा होता है देखो यहां पर N2 और X इसमें nitrogen पर positive charge होता है X पर negative charge होता है अब N2Cl है तो इसको benzen diagonyum chloride बोलते है BR होगा तो bromide बोलेंगे हमारे को book में यहां पर कौन सा बना करके सिखाया है हम लोगों को तो हमको X ही बोला है ठीक है तो इसको हम लोग बोलते हैं benzen diagonyum halide यहां पर इसको नाम दिया हम लोगों ने benzen diagonyum बहुत important चीज़ है यह वाली agonyum halide यह बनाना आनी चाहिए अब इससे बनाएंगे हमको जो भी बनाना तो मैंने नाम इनके यह लिख दिये यह वाली चीज़ है यह वाली चीज़ यह रही हमारे पास में benzen diagonyum यह जो N2X गुरुप जो है ना हमारे पास इसको diagonyum बोलते हैं बहुत important है इससे हम काफी कुछ बना सकते हैं इमीन वाले चैप्टर में देखेंगे इसको अपन बट आप यहाँ पर देखो यह बन गया ना अगर आपके पास में तो यह काफी ना reactive होता है यह काफी हमारे पास में reactive चीज़ होती है आप जैसे यह क्या आपको लिखने बेद्यानरखना है वैसे दो देखो यह ऐसा कुछ होता JI इस पर नेगिट्व होता है इस पर पोसिट्व होता है ऐसा कुछ होता है ऐसे लिखलो थो ऐसे लिखलो तो वैसे लिखलो बात यह की zu What iskinna डो reaction होती दो तरह से इसकी reactions होती है तो हमें दोनों ही देखनी है एक reaction होती है इसकी के साथ में potassium iodide के साथ में तो potassium iodide के साथ में जब reaction होती है students तो हमारे को बहुत बढ़िया चीज मिलती है जो हमको चाहिए होती है बेंजीन पर iodine लगा हुआ और N2 nitrogen गए इसको टाटा बाइवाई और क्या बनता है हमारे बास में और भी कुछ बनना चीएगा इसमें तो हमें उससे मतलब नहीं है भी या हमारे उससे मतलब ही नहीं है simple इनको बाइवाई टाड़ा बोल दो और सीधा iodine जो है यहां पर आके लग जाएगा बाकी जो बनेगा उससे हमारा मतलब नहीं दूसरा क्या दूसरी reaction है Cu2x2 से और इसमें हम लोगों को क्या लेना होता है एक्स की जगह पर कौन होता हमारे पास में क्लोरीन या फिर ब्रो से यहां अब यह reaction होगी तो यहां पर आपको मैं बताने की जरूट नहीं है क्या वनेगा यहां पर यहां पर आपके पास में जब इन रिंग आई उसमें लग जाएगा और इंटू जो है बाहर भाग जाएगे हमको और किसी चीज से काउनों चीज से मतलब ना है हमको और का सोरो बैंजीन मिलेगा यहां ब्रॉमो बैंजीन मिलेगा देट नली बस आपको यह वालव स्टेप ध्यान रखना नानो से यही की रिंगsstयन नानो से करा नहीं से कराएं भाभू को अधर कि लिएक्शन नानों से करानी हिए पहले तो तो आपको गजप की चीज मिलती है बै क्या ही डालोगे तो आयोडीन आपको मिल जाता है क्या ही डालते हैं तो हमको स्यू टू एक्स्टू जैसी कोई चीज की ज़रुवत ना ही होती है भाईया ना ही होती है बिलकुल एकदम सांदार जबर्दस जिन्दाबाद रियक्शन इसका फोटू कीचो तो हम लोग बढ़े आगे खटक करके तो देखो नेक्स्ट है हमार पास हमें बहुते गुण तो फटापट से देख लो बहुते गुण धर्म हमें दो से ही मतलब होता है वैसे जादा से मतलब नहीं होता विलेता से और कौथनांक से यहां पर थोड़े ज्यादा दे रखे हैं बट ऐसे पढ़के आगे चल लेंगे अपन फटापट से तो देखो क्या कह रहा है हम लोगों को कि शुद्ध अवस्था में एलकेल हलाइड जो निमनतर का मतलब है छोटे साइज वाले छोटे साइज वाले हलो एलकेल जैसे यह एक्जामपल दे रखे ना यह कमरे के ताप पर गैस की अवस्था में होते हैं तथा आहाहाहा कुश्भू वाले भी होते हैं समझ में आरी है सब को यह लिए बाद तम सब इनसे क्वेशन न आप जाकर के देखो के तो द्रव में होंगे और शुरू के दो-चार कार्बन वाले तो वैसे ही गैस की अवस्था में होते हैं इससे भी कोई क्वेश्चिन खास ऐसे नहीं आते हैं को अथना यह इंपोर्टेंट चीज आ यहां से इंपोर्टेंट है ठीक है स्टुडेंट एक नंबर का क्वेश्चन आप यहां से कहीं से एक्सपेक्ट कर सकते हो अब समझो बड़े अंगे काकार वाले हेलो एलकेंट का बॉलिंग पॉइंट समान कार्बन परमाणू वाले संगत एलकेंज की तुलना में ज्यादा होता है जैसे 10 कार्बन का हमारे पास में डेकेन ह तुलनात्मक हमारे पास में एलकें और हेलो एलकेंट है तो हेलो एलकेंट का उनसे जादा होता है क्यों जादा होता है तो उसके पीछे कारण क्या है संबोवे सब्सक्राइब प्रबल इसका कारण हेलो एलकेनों में प्रबल अन्तरा आणविक आकर्शन बल कौन से दुईधरू दुईधरू तथा वांडर्वाल बल तो हर जगे फट्टे में टांग अडाने आजाते आपको समझना है दुईधरूव दूईधरूव मेरे कहने का मतलब यह है जिसे मानलो, एक कोई हमारे पास में बड़ा कार्बन वाला और हेलोज़न वाला कोई हमारे पासमें अणुं है, कितने है इसमें कार्बन के पर बालो एक दूत्वर मानलो, ऐसी है, तो आप होगा क्या इस पर पर पार्शॉर्ट सुदिव अर इस पर उंसा पर सुदिव समझे एंस फॉर्जा जिए। पॉजिटिव हो नौग नेगेटिव हो तो इसमें खुद में हलका सा पॉजिटिव है हलका सा नेगेटिव है तो इसका नेगेटिव इसके पॉजिटिव सा अट्रेक्ट होता है लेकिन अगर नॉर्मल कोई आपके पास में हेलो एलकेन है तो उसमें तो ऐसा कुछ नहीं होता नॉर्मल कोई अलकेन है तो नॉर्मल अगर कोई अलकेन है तो उसमें तो ऐसा खुछ नहीं होता देकेन है तो उसमें तो कोई positive कोई negative नहीं है तो उसमें ये वाला force नहीं होता उसमें केवल wonder wall बल होते है wonder wall बल क्या होते है ये सब इन सब को भी attract करते है यह सब इन सब को भी अट्रेक्ट करते हैं, तभी तो साथ में बैठे हैं, वांडर्वाल मतलब जहां कोई force नहीं है, वहां हम बोले दें कि वांडर्वाल आकर्षन बले, क्योंकि यह तो जवाब देना ही ना, कि सब साथ में फिर क्यों बैठे हैं, छोड़ के भाग जाएं ए इतनी सी बात है, अर्थाद हेलो एलकेन का आकार जो है, वो boiling point के proportional होता है, क्या क्या रहा हूं मैं students, कि हेलो एलकेन का आकार होता है हमारे पास में, वो boiling point के proportional है, जितना हेलो एलकेन का आकार बढ़ेगा, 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 तो उसका boiling point भी उतना बढ़ेगा, यह त CH3F CH3 let's say CL CH3BR और CH3I तो इनका साइज सेम है आ रही है सारे मेथेन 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 है तो फिर इसमें सबसे ज़्यादा क्वथनांग हमारे पास में RI का होता है उसका रीजन क्या है आप हमेशा ध्यान रखना द्रवेमान जिसी इसका जितना जादा होगा ना तो क्वथनांग क्योंकि छीजादा होगा आय perfectly सबसे बड़ा है इसमें उससे चोटा प्रोमीन है उससे चोटा क्लोरीन है उससे प्लोरीन वे वह यंदि क्योंकि URAR से नहीं क्रैकर करें तो यू habrी है तो उसका क्वथनांक सबसे ज़दा होगा, इसका सबसे ज़दा कम, उससे कम, उससे कम. इन पर question आ सकते हैं, जैसे मालों exam में कोई ऐसे आपको example दे दिया, मालों एक objective में ही आ गया मालों, कि यसे 4 objective आ गया, कि निवन में से किसका क्षाण di今日 को सबसे कम होगा कि यह कषण को के बढ़ते उकम में जमाओ कषण अब जैसे बुक में यह अपने को दे रखाया है तो यह तोगा डिलीट हो यार मैं लिखा वाला आया था तुम्हारे लिए मैंने का टाइम बचेगा तो CH3-CLA वाला है हमारे पास में और यह ब्लू आला है हमारे पास में वो ब्रोमाइड है यह CH3-BR है आपके पास में और यह वाले देखोगे ना तो यह CH3-CH2-I है और इसके साथ फिर वही है CH3-CH2-CL CH3-CH2-BR and this one is CH3-CH2-I यह इस तरह से है तो माला आप यह देखो समझो CH3-CL और CH3-CL लिख दिया कैं मैंने यह आपर सौरी नहीं सही है बिल्कु सही है देखो CH3-CL और CH3-BR में किसका जादा है हमारे पास में को थना 1-R का जादा है उस से जज़एधा किसका है CS3-I का ज़एधा है simple है और अगर मालकर कार्बन है CS3-Cs2 हो गया तो CS3-CL का इतना सही है CS3-CS2 का जो हमारे पास में CL का पृथना currency है वो बढ़ गया थोड़ा से मतलब CS3-CL का इतना सा है CS3-CS2-C2-CL एक carbon बढ़ गया तो उसका खुछ कार्बन भी बढ़ गया एक और carbon बढ़ गया तो उसका कोठ नाघ और बढ़ गया बल्कि इसमें मैंने 2 carbon नी वनाया है इसमें तीसरा तीसरा carbon भी है हमारे पास है ठीक है students इसको सही कल दे नहीं इसमें 2 2 carbon न ven tee तीन-3 carbon है तो जैसे-जैसे कारबन बढ़ रहे है तो भी कोफनांग बढ़ रहा है क्लोरीन की जग दरवमान जिसका ज्याधा कोफनांग उसका जधा ओर लॉजिक से ध्यान रखister as sama वयवी है तो एलोलगनों में श्रंकलन बढ़ने के साथ क्वथनांक कम हो जाते हैं समावयवी मतलब समावयवीवों वाले जैसे समझो CS3, CS2, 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 BR कितने कार्बन है चार? इसमें भी चारी हैं इसमें भी चारी हैं लेकिन फरक क्या हो गया? कि यहां पर श्रंकलन हो गया सीधी चेन नहीं रही बीच में कुछ निकल करके आगया और यहां पर क्या देखने को मिला? कि दो-दो श्रंकला निकल गई एक CS3 उपर शिफ्ट हो गया एक BR नीचे आगया अब देखो इनका द्रव्यमान अगर आप देखोगे ना बराबर है इनमें कारबन्स की संख्या देखो के बराबर है इनमें हाइडरन की संख्या देखो के बराबर है यह क्या है? सनरचनात्मक समावयवी है structural isomers तो श्रंकलन जब भी बढ़ता है हमारे पास में तो क्वथनांक कम हो जाता है और उसका reason होता है कि इनके बीच में जो लगने वाले वांडरवाल बल है या दूसरे बल है वो कम हो जाते है आकरशन बल कम हो जाते है मलब जैसे मान लो पहले जस्ट इसका जो पडोसी इसका भाई होगा वो उपर ही बैठा था इसके अगला अजस्ट नीचे बैठा था तो आपस में इनके बादची जादा होती रहती थी तो प्यार जादा था अभी क्या हुआ ये बीच में टांग फटा आडा के बैठ गया तो नीचे वाला भाई जो है इसका थोड़ा दूर हो गया तो सबके बीच में थोड़ी दूरी आ गई है तो मान लो कहने का मतलब ये दूरी आ गई तो उनको थोड़ा बिखेरना आसान है तो इसका क्वथनांग थोड़ा कम हो जाता है जैसे इसका 375 केल्विन है इसका 365 है और इसका 365 है क्योंकि इसमें क्या है एक ग्रूप यहां आएगा एक उपर कहीं जायागा ये किदर मान लब काफी दूरी बढ़ जाएगी न अलग-अलग अनुओं में तो जितनी दूरी कम होगी उतना एनर्जी जादा देना पड़ेगा जितनी अनुओं में ही दूरी जादा हो जाएगी तो हमें एनर्जी जो है कम देनी पड़ेगी तो इसका सबसे कम है क्वतनांक और एक हमको ये दे रखा है बुक में ये वाला भी important है देखो समझो कैसे ये भी क्या है हमारे पास में समावयवी है सनाजनात्मक समावयवी इसमें भी दो सेल है इसमें भी दो है ये फरक क्या ही ओर्त है मेटा है पैरा है तो इसमें आप देखोगे ना क्वथनांक तो लगबक सेम है निक यार इनके क्वथनांक तो अलमुस्त है में 453,446,443 कोई खास बहुत ज़्यादा बड़ा फरक नहीं लेकिन गलनांक में बहुत ज़्यादा फरक है यह 256 यह 249 यह सीधा ही 323 चलो इन नोनों में तो फिर भी सिमिलर है उसका तो ज़्यादा ही होगा ना 323 पहुंच गया सीधे तो ऐसा क्यों तो उसके पीछे बुक म क्या है सम्मिती के कारण है ऐसा मतलब जो क्रिस्टल जालक होता है उसमें उसमें फिट बहुत अच्छे से होता है जैसे मानलो इसके भाई-भाई होंगे और दूसरे तो उनके साथ में बहुत प्यार से खुशी-खुशी रहता है फिट हो जाता है एक दूसरे में पास आ सक देनी इसको पढ़ती है स्टूदेंट्स तो फड़ा फट से यह बहुते गुंधन भी हो गए अब बढ़ते है अपना और आगे अरे यार एक तो अपना बहुते गुंधन में बच गया है चलो इसको भी कलतने क्या है यह घनत तो बोले तो देंसिटी तो बहुत सिंपल है इस्टी सी सूत्र पता अपने चान न बराबर होता है द्रवयमाशन बढ़ाए तो गपना तो बढ़ेगा अगर आयतन बढ़ रहा है तो गबऊंधन मुद Two lasts समय ए तो देखो क्या है यहांपर है मालो सीदीट एच सेवन देल है हमारे पास में और इसका गवमाशन दें इससे हमने कहा यहां पर है हमारे पास में कि हमें समझना है कि द्रवमान बढ़ रहा है तो घनत्तु भी बढ़ना चाहिए जैसे क्या है यह देखो कार्बन एक ही है कार्बन एक ही है कार्बन एक ही है यहां दो क्लोरीन है यहां तीन क्लोरीन है चार क्लोरीन है तो क्या देखन हाँ chlorine है यहां bromine है यहां iodine है तो इनका भी घनत्व बढ़ रहा है कैसे समझो 0.89 chlorine छोटा है क्योंकि bromine उससे बढ़ा है आयोडीन उससे ज़्यादा भारी तो द्रवमान बढ़ता जा रहा है तो घनत्व भी बढ़ता जा रहा है D is directly proportional to M बस आपको ये ध्यान रखना है कि घनत्व बढ़ेगा जब द्रवमान बढ़ेगा तो हम कहारे है कारवन परमाणों की संख्या हैलोजन परमाणों की संख्या तो हम लोगों आपर मैंचन की स्टुडेंट्स तो ये बात हम लोगों आपर मैंचन की स्टुडेंट्स तो ये हो गया हमारे फाइनली क्या सारे के सारे गुण धर्म होगा इनके तो बढ़ते हैं next पर तो next है स्टुडेंट्स हमारे पास में विलेता विलेता लास लास होना ची ये बिल्कुल वही ये वाला लास बुर्ण धर्म है इसका तो विलेता क्या है इससे भी question आता है ध्यान देंगे सब्सक्राइब मेरे इसाब से boiling point और विलेता ही ज़्यादा important होते है वो important नहीं होते बागी तो विलेता मतलब कैसे आप ध्यान दोगे चार जा रहा है कार्मन पर positive चार जा रहा है कैसा nature है polar nature है तो काईदे से पानी में घुल जाना चाहिए लेकिन यही एक special बात है इसलिए important हो जाता है यहां से question बन सकता है आपको लगेगा कि पानी में घुलता है नहीं हो जो है पानी में घुलता है कि Hello Elkin जल में बहुत अल्प भिले होता है कम घुलता है हाला कि यह धुरवी होता है और इन से जल में घुलने के आशाख की जाती हम म Cathуляр यहां Sadly गुलएंगे क्योंकि धुरवी है और पानी में भी धुरवी है लेकिन reason क्या है हमारे पास में आपको हुता आता हूँ, देखो, होता ये है कि जब, जैसे मान लो कोई Rx है हमारे पास में suppose, तो ये क्या है हमारे पास में partial negative और partial positive, तो मान लो कि जब इनके बीच का bond टूटता है, तो bond टूटता है, यहां आप यूं समझें, आप यूं समझे समझें समझें जल में ये क्यों नहीं गुलते यहां लिखा है देखो हम लोगों ने हेलो एलकेंज के अनुओं के बीच में दूइदरू दूइदरू आकरशन बल टूटने से कम उर्जा निकलती है जो कि जल के हाईदरोजन आबंदों को अच्छे से नहीं तोड़ पाती है तो ये ध्यान से देखें के सब्देने हम कह रहे हैं के बीच दूइदरू दूइदरू आकरशन ये वाला बॉर्ण नहीं आप जैसे समझें कि ये वाला हमारे पास में कोई यो तो ये बॉर्ण टूटते हैं और उससे क्या होता है उर्जा मुक्त होती है और फिर ये जो उर्जा होती है ना स्टूडेंट्स ये किसको तोड़ने जाती है पानी को तोड़ने जाती है मतलब पानी को कैसे कि पानी में आगर आप देखोगे तो पानी के अणुओं के हाइड्रोजन है, ऐसे, ये क्या है हमारे पास में हाइचा अबंद, अब ये थोड़ा मजबूत होता है, तो इनके आपस में तूटने से जो उर्जा मुक्त होती है, ध्यान देना सब्यरे, वो उर्जा इसको तोड़ने जाती तो है उर्जा, इसको तोड़ने के लिए लेकिन तोड़नी पाती है, वो उर्जा मुकत होती है, वो कम होती है, तो इस قоть is cancer, होता है, ये फिर इसमें जाकर गुलनी पाती है, ये आपस में तूट के जो उर्जा निकालते हैं, पिर वो उर्जा पानी के बीच में जो हाईडोजन थोड़ी सी उर्जा निकलती है, तो हम कह रहे हैं, जो की जल के hydrogen आबंदों को अच्छे से तोड़ नहीं पाते हैं, ये जल के बीच में क्या होते हैं, hydrogen आबंद, ये जल का ये करनों, ये जल का दूसरे आणों, इन सब के बीच में क्या hydrogen आबंद होते हैं, तो वो अच्छे से तूट नहीं पाते और इसके फलस्वरोप ये पानी में अच्छे से स्टूडेंट से घुल नहीं पाते हैं क्या आप सब्देने इस बात को समझ रहे हैं क्या तो ये हमारा था लास्ट बहुत एक गुण धर्म अब हमें पढ़नी है रासायनिक गुण धर्म और Chemical Properties Hello Elkines के रासायनिक गुण Chemical Properties of Hello Elkines तो देखो क्या है हमारे पास में यहाँ पर हम पढ़ते हैं विस्थापन या प्रतीस्थापन अभीक्रिया है और मैं आपको बता दूँ ये इस चैप्टर की जान है जैसे मैं हर चैप्टर में कहता हूं कि यह इस चैप्टर की जान है यह इस चैप्टर की जान यह topic है आपने जरूर सुना होगा क्या SN1, SN2, SN1, SN2 माथाखा गयोंगे आपके अलग अगले chapters में भी अपने इनके बारे में चर्चा करते हैं यहां SN1 अभीक्रिया होगी, SN2 होगी वही चीज है यह तो यह असल में क्या है प्रतिस्थापन अभीक्रिया है मतलब एक कोई चीज आती है वो दूसरी जो लगी हुई चीज है उसको हड़ागे खुद लग जाती है तो यह कैसी reactions देते है नाभिक रागी प्रतिस्थापन मतल यह को नाभिक रागी का मतलब है जो चीज नाभिक से महबत करे तो वो नाभिक रागी है इसको shortcut में हम लोग लिखते है NU, Nucleophile क्या बोलते है इसको नाभिक रागी या Nucleophile अंगरेजी में नाभिक रागी दियान रखो आप लोग तो तो अभी क्या है हमारे पास में नाभिक स्नेही एक ही बात है आप नाभिक रागी बोलो राग मतलब भी प्रेम होता है और नाभिक को स्नेह करना स्नेह करना तो वसे ही प्यार होता है न भाई तो यह मत लिखना वली आप आपको समझना है कि प्रतिस्थापन अभिक्रियान अगर आप लिख रहे हो मानलो त तो यह नाभिक के उसको क्यों चाहिए होता है नाभिक से इसको क्यों मुहबबत होती है तो उसके बीचे कारण इतना सा है कि इसके पास में इलेक्ट्रोन ज्यादा होते हैं यह कहता है हमार से इलेक्ट्रोन ले लो तुम यह वाला यहां तो फिर कैसा होता है स्टूडेंट्स negative होता है इस पर minus का charge होता है या फिर उदासीन होता है जरूरी नहीं है कि minus का charge हो अब active होता ना भाई पूरा है बहुत छांदार जबर्दस topic है ये वाला तो मैं क्या कहा रहा हूँ ये जो भी नाभिक रागी है अभी पूरी list दिखाऊंगा मैं आपको नाभिक रागियों की हमें याद नहीं करनी list हमें बस एक दो ध्यान रहनें की नाभिक रागियों होते है तो ये electron देने वाली चीज है तो ये नाभिक ढूंड रहा है plus charge ढूंड रहा है कि कहा plus है तो वहाँ जाकि हम अपने electron दे दें तो ऐसा हो सकता है कि इसके पास electron इतने जादा है कि खुद के उपर minus का charge है यहाँ फिर ऐसा हो सकता है कि loan pairs है minus का charge नहीं है यहाँ फिर ऐसे हो सकता है कि इसके उपर loan pairs पड़े हैं लेकिन हम minus का charge नहीं है इसके उपर तो इसका definition कैसे देते है हम लोग वहाँ अभीक्रिया जिसमें एक नाभिकरागी पहले से उपसित नाभिकरागी को हटा देता है प्रती स्थापित कर देता है उसे हम लोग नाभिकरागी प्रती स्थापन अभिक्रिया कहते हैं क्योंकि अभिक्रागी द्वारा शुरू होती है इसलिए नाभिक्रागी प्रतिस्टा अभिक्रिया कहते हैं और नाभिक्राग्यों के मैं आपको एक च्वटा सा एक लाइन लिखकर दिखा रहा हूं जैसे कि क्या मतलब है हमारे पास में इस reaction का तो बहुत simple है मेरे को एक लाइन चाहिए थी खाली एक थोड़ी सी जगह यहां है नहीं यहां भी नहीं है यहां है चलो यहां देख लो तो मालो कि हमारे पास में कोई carbon है, x से जुड़ा हुआ है और बाकी भी इसके पास में कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ जुड़ा हुआ है 3D में अभी तो चलो ऐसे बना लो जुड़ा हुआ है, मालो 3 hydrogen से जुड़ा हुआ है यह किसी और ची से जुड़ा है तो यह तो क्या करता है, electrons को अपनी तरफ खीच लेता है और इस पर क्या सा जाता है, partial positive charge जाता है तो जब पडोस में कोई दूसरा कोई नाभिक रागी बैठा है वो देख रहा होता है और यह कार्बन कार्बन को उसका जो नाभिक रागी है वो दोखा दे के भाग रहा है असल में यह जो chlorine-bromine है सुनो, यह भी तो ऐसा ही कुछ था ना CL था, मालो F माइनस था यह बियार माइनस था यह भी तो नाभिक रागी था ना, electron जादा थे ना इसके पास में, तभी तो आया था ना, कार्बन के पास में और कार्बन ने hydrogen से रिष्टा तोड़ करके इस से जोड़ा था यह ही reason था तो मैं यहां पर आप लोगों को कह रहा हूं कि अब क्या हो रहा है कि यह जो चीज जो दूसरा नाभिक रागी है यह आकर के इस कार्बन से जोड़ जाएगा और यहां से इसका जो नाभिक रागी है वो निकल जाएगा बस इतना सा ही होता है यहां पर समझ रहेंगे सारे students इस बात को कि क्या होगा हमारे पास में आप देखोगे तो बना करके दिखा दितने हम आपको यह मैंने गलत जगे बना दिया है यहां पर पहले से कुछ और है लिखा हुआ है एक लाइन लिखी हुई है आपर तो मान लोग यहां पर यह नाभिक रागी जुड़ गया आकर के और यह जो एक्स माइनस था यह अलग हो गया बस इतनी सी बात अपने को नोटिस करनी है तो एक काम करो ना यह एरो एरो हटा दो यहां पर एक लाइन लिखी हुए उसको आंगे दो यहां पर मैं इसको नीचे आपको लिखे देँ जो कि पीछे ही कहीं पर लिख ले ना अब वो लाइन समझ में आ जाएगी कि कोई एक नाभिक रागी है जिसको नाभिक चाहिए और एक हमारे पास में कोई भी हेलो एलकेन है मान दीजे तो ये इससे रियक्शन जब करता है तो होगा क्या हमारे पास में कि यहाँ पर ये जो नाभिक रागी है ये इस कारबन से जुड़ जाएगा आकर के और यह जो हमारा हेलोजन था एक्स जो था वो इससे अलग हो जाएगा एक्स माइनस बनके तो ये भी एक नाभिकरागी था ये भी एक नाभिकरागी है लेकिन फारक क्या है कि ये वाला ज्यादा पावरफुल होगा तो इसने उसको हटा दिया खुझ जाकर लग गया बस इतनी सी बात है अब आप ये वाली लाइन पढ़ो देखो ये लाइन बहुत जाए ज़रूरी वह अभिकरिया जिसमें एक नाभिकरागी पहले से उपस्थित नाभिकरागी को प्रतीस्थापित कर दिता है उसको उसकी जगह से हटा देता है खुझ जाकर लग जाता है पॉइंट है दम है दम समझे है के सब दिने? हेलो इलकेश की धुरूविय प्रकरती के कारण ये ऐसी अभिकरिया देते हैं क्यों होती है क्योंकि हेलो-अलकेश की प्रतिसापन अभिक्रिया बोल रहे हैं और नाभिक्रागी प्रतिसापन क्यों बोल रहे हैं क्योंकि रियक्शन शुरू करने वाला नाभिक्रागी होता है क्योंकि अभिक्रिया शुरू कौन करता है नाभिक्रागी जो दूसरा नाभिक्रागी आता है वो शुरू करता है तो तो इसलिए इसको नाभिक रागी प्रतिसापन अभिक्रिया हम लोग बोलते हैं ये भी कोई नहीं पूसता आपसे अब इंट्रेस्टिंग बात क्या है आपको यहाँ पर देखना है कि नाभिक रागियों के उधारन है ये वैसे तो हम जब डिटेल्ड क्लास पढ़ते हैं तो फने ओध माइनस तो ऑउक्षिंग पर देखो नेगेटिव चार्ज ना तो यह कैसा नाभिक रागियों गया एन्यू माइनस मैंने बोला दो होंगे यहां तो जिस पर नेगेटिव चार्ज वो यहां फिर उदासी ने कैसे पानी के पास में देखो क्या सीन है दो लोन पेर तो जाके देदेगा दो लोन पेर आरो माइनस है देखो यहां पर भी ऑक्सियन के पास में लोन पेर है इवन इतने एक एलेक्ट्रों तो ज्यादा ही है कि वो उसको नेगेटिव चार्ज आगया उसके उपर आई माइनस है अब आयोडीन के उपर देख लो तुम तीन तीन इस इसके पास में लोन पेर वैसे ही होते हैं अब किसी और का भी मार के लिए तो इसके उपर नेगेटिव चार्ज है भरमार है इसके पास में एलेक्ट्रों की एनसरी को देखोगे तो देखो नाइट्रोजन पर हमारे पास में लोन पेर है आर आडश एनस को देखोगे तो इस को डोनेट कर सकता है तो देखो एजी सी एन के सी एन आर डैश डबल डैश यह अभी कर्मक है और नाभी करागी असल में कौन है एलेक्ट्रोन देने वाला कौन है यह लोग है यह भी isco भी जाएगा तो वण यह जाएगा तो भाउडश बनाएगा यह आई माइनेस जाएगा तो एकस को हटा के लग जाएगा खुद तोन ऑर ही बन जाएगा हमारे आउर एैस थरी अगर कहीं जाता है और एकस से रियक्सरें कर रहेए तो X को वाहर निकाल देगा, HX अलग चला जाएगा, NH2 जाके लग जाएगा उसमें मतलब मैं एक example बता देता हूँ आपको, एक example ता कि आपको clear हो, जैसे माल लो आर NH3 वाला ले ले लेते हैं अब बोले इसका जो hydrogen निकला, इसका जो X निकला उन्होंने HX बना लिया होगा, मैं एक example दे रहा हूँ आपको, तो इस तरह से ही reaction होती है, यह सारे क्या है हमारे पास में, अभी कर्म को कौन से नाबिक रागी हैं यह, कोई उदासीन है, जैसे NH3 उदासीन है, इस पर कोई negative का charge नहीं, यह book में अपने को table, दे रखिये मुख्योत पाद जो बनेंगे, यह उनके नाम है, nitrile बनेगा, cyanide बनेगा, RCN, यह isonitrile बनेगा, RNC, अभी इस पर भी आएंगे, यहाँ पर उल्टा हो जाता है थोड़ा सा, अभी मैं आपको भी बताऊंगा, next page पर ही, और यह बनता है, nitroalkane बनता है, यहाँ फिर क्या है, हमारे पास में, RCOO, AG है, AG हट जाता है, तो RCOO, R बनता है, और जो X निकलता है, वो HX बना लेगा, यह जीज तो क्या है, Aster है, RH बन सकता है, RR बन सकता है, मतलब यह बात है, मोटी मोटी, तो यह उपर हमने सारे देखे, यह क्य करने वाले, यह वाले लोग, और हमारे इतने सारे काम में नहीं आएंगे, हमारे कुछ-कुछ काम में आएंगे, तो तुम टेंशन मतले ना, क्यों रहे भाई भारी-बारी हम क्या करें, अरे हम सिंपल-सिंपल बच्चों वाले काम करेंगे, यार, अब आपर सुनना, अब वहां पर भी नाबिकरागी होते हैं हमारे पास में, तो वहां पर हम लोग बढ़ते हैं कि कौन से उबधन्ती होते हैं, वाई-डेंटेड होते हैं, कौन से यूनि-डेंटेड होते हैं, एक दंती होते हैं, एक दंती मतलब वो ऐसा अनू हो सकता है, जिसमें केवल एक ही पर जो इलेक्ट्रोंस डोनेट कर सकते हैं वहां जब हम उपस है जो नियोगिक बनाते हैं तो इसके बारे हम पढ़ते हैं तो यहां पर हमारे पास में केवल उबधन्ती के बारे में हमें समझना है ज्यादा के बारे में हमें नहीं समझना तो जैसे एक हमारे पास में एक्जांप भी देखने को मिलता है अनुनाजी संब्चना ये कैसे होती है देखो यहांपर एन पर हमारे पास में नेगेटिव चार्ज आ जाता है और ये लोन पेर के इलेक्ट्रोन इसके पास में शिफ्ट हो गया ध्यान समझना इसके पास में एक इलेक्ट्रोन तो है क्यों? क्यों तीन तो इसके यह रहे कार्बन के ध्यान से धिखू ध्यान से तीन तो यह रहे और यह के रहचार है तो अब अग протक्र मालें और य işi दौड़े तोerdन ही इसकी पारो दो RD अगर नॉर्मल कंडिशन है तो यह जा के यह दहने का nitrogen अगर नहीं तो carbon भी जाके देदेगा गभी-गभी तो तो यह क्या हो गया हमारे पास में उबधन्ति यह एंबी डेंटेट एंबी डेंट नुकलियोफाइल जो दो-दो जने वाला एक ही अनू है उसमें दो-दो अलग परमाणू है जो electron दे सकते हैं तो यह वाला हो गया हमारे पास में अच्छा इसका एक और example है हमारे पास में यहाँ पर जैसे NO2 वाला है तो देखो NO2 वाला लिखा है मैं यहीं लिख देता हूँ है ना दूसरा example है हमारे पास में NO2 वाला तो NO2 वाले में देखोगे ना यहाँ ओक्षूनिकूटन जाकर के लेक्टरों रहा है तो यहां पर समझने वाली वाक थी तो समझाने पर मेने ज़्यादा दिया इतना मुश्किल्व रहा है जो तो कर सकते हिए कि यह अभिक्रिया है, दो प्रकार की होती है, अब कहां लिखें देख लो, यह पहला प्रकार है हमारे पास में, अब जो हम लोग पढ़ना शुरू कर रहे हैं, आप चाहें तो यहाँ एक point mention कर लें, कि यह अभिक्रिया, कितने प्रकार की होती है, दो प्रकार की होती है, तो पहला जो प्रकार है हमारे पास में द्वी अनुक नाभिक रागी प्रतिस्थापन अभिकरिया या S N 2 देखो, शब्द का मतलब क्या है? S से मतलब है सब्स्टिट्यूशन सब्स्टिट्यूशन होता है प्रतिस्थापन और N से है हमारे पास में नुकलियो फिलिक मतलब नाभिक रागी तो सब्सिट्यूशन नाभिक रागी 2 का मतलब है द्वी अनुक तो यह क्या है पूरा नाम क्या होगा हमारे पास में द्वी अनुक नाभिक रागी प्रतिस्थापन अभिकरिया S N 2 S N 2 बोले दुई अनुक का क्या मतलब है भईया यहाँ पर तो देखो मतलब बहुत आसान है ये जो अभिक्रिया होती है न ये second order kinematics को follow करती है second order kinetics को follow करती है क्या है हमारे पास में ये अभिक्रिया है दुईतिय कोटी बलगतिकी का अनुसरण करती है क्या मतलब है सुनना हम लोगों ने रासायन एक बलगतिकी एक चैप्टर पढ़ा था तो वहाँ पर हमने पढ़ा था कि एक दुईतिय कोटी की बलगतिकी का अनुसरण करने वाली reactions होती है second order reactions होती है और एक first order reactions होती है तो second order reaction में क्या होता है यहां ध्यान चीज समझेंगे सब्जने कि जैसे मान लीजी हमने कहा कि एक हमारे पास में यह है नुकलियोफाइल और दूसरी तरफ है हमारे पास में कोई भी कारवन जिसमें एक्स जड़ा होता है मतलब आरेक्स ठीक बात है तो यहाँ पर एक चीज यह है और एक चीज यह है अगर अभिक्रिया इन दोनों की सांधरताओं पर निरभर करती है तो उसको बोलते हैं सेकंड ओर्डर रियक्शन यहाँ दूतिय कोटी की अभिक्रिया तो यह जो रियक्शन है हमारे पास में एसन टू इसको इसलिए बोला है क्योंकि यह दूतिय कोटी की बलगति की का अनुसरण करती है उसके हिसाफ से होती है मतलब अगर इसमें एक भी चीज कम कर दोगे न तो रियक्शन होने की स्पीड कम हो जाएगी अगर इसमें आपने एक भी चीज कम कर दी तो reaction होने की speed कम हो जाएगी एक भी बढ़ा दी तो speed बढ़ जाएगी दोनों बढ़ा दोगे तो speed शांदार हो जाएगी बस यह दर मतलब speed और कुछ मतलब नहीं तो आप समझें सब्जने कैसे होती है यह वाली reaction हमारे पास में तो सब्जने देखो हमारे पास में क्या है जैसे बहुत simple है यहाँ से reaction हम लोग करा रहे है तो होगा क्या कि यह जो नाभिकरागी है यह attack करता है दुशुम पीछे से जाके आगे से क्यों नहीं करता क्योंकि आप देखो कि यहाँ पर इस पर भी तो minus का charge है और इस पर तो plus का charge है तो यह अगर इसको आगे से जाके देखेगा तो इसके electron और इसके electron में बिढ़नतों की दूर होंगे तो यह सामने से नहीं जाता कभी इधर से नहीं घुसता इधर से भी नहीं गुछता ये पीछे से जाके अटेक करता है तो इसमें हमारे पास में हमें क्या देखने को मिलता है एक बीच में ऐसा हलका सा एक शन आता है कि नाभिक रागी जो है इसको मना رहा होता है कार्बन को कहता है आप हो हमार धोस्तों जी आप हमसे का है नाराज हो और कार्बन सोच में पढ़ा हूँ होता है कि आर इस X का क्या गरना है बई मैं 5 मौंट्स तो बना नहीं सकता तो बस इतनी सी बात होती है कि नाभिक रागी पीछे से जुड़ जा है और आगे से वो X जो है तड़ी पार हो जाएब maioria वहाँ से छोड़ कर के तो इसको बोलता है हम लोग के सुडेंट से संक्रमण अवस्था इस अवस्था को हम लोग क्या बोलते है Jewish अवस्था मतंदब संक्रमण मतंदब परिवर्दन होने ही वाला तो जस्ट होने से पहले वाली जो अवस्था है वो यह है संक्रमन अवस्था अब उसके बात क्या कह रहे है हम लोग यहाँ पर कि भाईया reaction कैसे होगी सब्देने देखें तो अब क्या बनेगा हमारे पास में NU आ गया, कारबन से जुड़ गया यह जुड़ा हुआ है बढ़िया एकदम और यह हमारा X- है अब यह अलग हो चुका है इनको आप लोग क्या क्या लिख सकते हो कि X- है NU- कुछ नहीं लिखा यार बस इसको ऐसे ही लिख दिया आपन लोगों ने बहुत बढ़िया शांदार एकदम जबर दस्त अब हमें कुछ एक points यहां पर देखने है कुछ एक points की हमें चर्चा करनी है जो कि SN2 पढ़ रहे हैं अभी अभी SN1 भी पढ़ेंगे इसके बाद में तो कुछ-कुछ points की चर्चा करेंगे क्या-क्या points है हमारे पास में जैसे एक point यह है कि इस अभीक्रिया में मध्यवर्ती नहीं बनता इस अभीक्रिया में वर्ति बनन नहीं रहा इसका मतलब पता है क्या होता है कि यह reaction जो है ना एक पद में पूरी होती है एक step में हो जाती है एक ही step है बस दो step नहीं है इसमें एक ही है तो एक पद में पूरी होती है लिख लेना कि एक ही पद में यह reaction पूरी हो जाती है मध्यवर्ति नहीं बनता अब एक बहुत इंट्रेस्टिंग पॉइंट है मारे पास में यहां पर एक एक्जामपल ले लेते हैं बली फिर उसके बाद एक इंट्रेस्टिंग पॉइंट पर चर्चा करेंगे तो इसका फोटो ले लिया ओ तो ले लो नहीं ले ओ तो 123 यह इंपॉटेंट चीज पढ़े रहे हैं बहुत जादा साथ साथी कोशिश करना समझो लिक बाद में लेना यार शोड़ो तो अब क्या कह रहे है हम लोग यहां पर किया ना यहां पर जैसे फॉरे एक एक्जामपल ले लो जैसे प्रॉपर एक्जामपल में अपन डिजाइ बनाएंगे भीया 3D वाला डिजाइन कैसे बनाएंगे जैसे मानलो यहां पर इसके पास में क्लोरीन जुड़ा है यहां पर हमने कहा एक हाइड्रोजन है अब यह दोनों 3D में ऐसे होता ना चतुषफल की सारचना कैसे ऐसे होती है कित्ती बारी कर चुका हूँ यह चीज त तो यह नाभिक रागी इसको पीछे से अटेक करेगा और यहां से वो निकल जाएगा बाहर तो अगर हम चाहें तो वो संक्रमन वस्था बना करके दिखा सकते हैं कैसे कि यह हमारे पास में कारबन है यह हमारे पास मान लीजिए कि यहां हाइड्रोजन से कनेक्टेड है और यहां भी hydrogen है, यहां भी hydrogen है, यहां अब हमारे पास में असमंजस है, यहां डैजर्ज बना देंगे, कि यहां chlorine है और यहां पर हमारे पास में नई जो चीज आई है, वो है, वो एच, तो अब करना क्या है साथ, तो अब हमें देखने को मिलता है कि बस final product बन जाता है, और कुछ इस तरह से मिल जाएगा हमारे पास में, कि यहां पर hydrogen है, और यह hydrogen बन जाएगे, और यहां पर CL- जो था, वो अलग हो जाएगा, बस अब इसका जो विन्यास बना रहे है ना, उस पर ध्यान देंगे students, कि विन्यास इसका जो है बदल जाता है, उलट जाता है, इसका विन्या फरक है, आपने खाली इदर का hydrogen उदर कर दिया, तो वह फरक अभी समझ में नहीं आयागा, आपको जब इसके त्रीविम पहलू पढ़ेंगे, तो वहां पर अपने इसको समझ लेंगे, समझ में आरी कि सब को यह अली बात, students, यह बस इसको मैंने क्या कर दिया है, उल्टा कर अभी आ जाएगा, तो असल में ऐसा होता है, कि जो structure है वो उल्टा हो जाता है, जो structure है वो just उल्टा हो जाता है, इसी को हम लोग यहाँ पर क्या कहते है, एक term दी है मने इसको, विन्यास का प्रतीपन, मतलब, विन्यास का प्रतीपन से हमारा मतलब है, कि इस अभी क्रिया में जो उत्पाद बनता है उसका अभी विन्यास उल्टा हो जाता है, अभी विन्यास का मतलब होता है, जो 3D में जो उसका structure है वो just reverse हो जाता है, तो वो छाते की तरह उल्टा हो जाता है, ऐसा लिखते है हम अभिक्रिया में कार्बन का विन्यास, कार्बन का चतुष फलकी के विन्यास, छाते की तरह उलट जाता है, वैसे ये भी लिखने की जड़ूरत नहीं है, छाते की तरह उलट जाता है उलट जाता है इसी को हम लोग क्या कहते है विन्यास का प्रतीपन कहते है मतला मान लो कि छाता पहले ऐसे था अब हवा तेज आई मान लो तो हवा तेज आई तो क्या होता है छाता उल्टा हो जाता है तो इस तरह से उसका विन्यास भी उदल गया, जैसे पहले मानलो क्लोरी यहाँ था अब वो दूसरी चीज यहाँ गई, तो यह वाला structure भी बदल जाता है, अगर हम 3D में observe करते हैं तो वो structure भी थोड़ा सा chain लागा, इसको इसलिए उल्टा करके हम लोग यहाँ पर बना रहे है समझ गया के सारे students, very simple, is this simple, काफी simple है, अब इसमें next step हम लोग एक और point है हमारे पास में, उसके लिए एक page add करना पड़ेगा हमको, एक और point के लिए एक और page, यह point है हमारे पास में, त्रीविम प्रभाव, यही सबसे important topics हैं इस chapter के, क्या है, stearic hindrance या त्रीविम प्रभाव यह एक और नाम है इसका, stearic प्रभाव, यह सारे इसी के नाम है, त्रीविम प्रभाव, stearic प्रभाव, stearic hindrance, आप वैसी समझ जाओगे, मतला आप देखो, कि यह जो हमारे पास में carbon है, अगर मानलो इस पे यहाँ तो X से चलो ठीक है, अब मानलो कि यहाँ पर तीनों ची और यहाँ X हो, और यहाँ पर अगर मानलो आपकी एक ही hydrogen है, दो-दो carbon हैं आपके पास में, इससे जुड़े हैं, मतलब 1 degree, 2 degree वाली बात कर रहा हूं, तो सबसे जादा तेजी से reaction कौन देगा, वो यह समझा रहा हूं किसमें आपके, मानलो ऐसा scene है, तो सबसे जादा तेज reaction यह वाला देता है, इसको भी 1 degree वोलते हैं, वैसे comparison इन में होता है, basically 1 degree, 2 degree, 3 degree, क्या है यह 1 degree alkyl halide, 2 degree alkyl halide, और यह 3 degree alkyl halide है हमारे पास में, hello alky, तो अभी क्या है समझना, कि OH- attack कर रहा है, तो यह जब attack करेगा, तो यहाँ पर जितना छोटा group होगा, जितनी छोटी च होगे, तो क्या होगा, इसको attack करने में ज़्यादा परिशान ही नहीं होगी, पीछे से आके धढाम से घुझ जाएगा, आगे से तो आएगा नहीं, देखो, यह तो समझ जाओ तो नहीं आएगा, क्योंकि एक ही carbon sum होगा, अब समझना, देखो, क्या सीन होगा, यह आएगा देखेगा कि यहां से आऊं यह यहां से आँ तो यहां से आना prefer करेगा, यहां से आना prefer करेगा, क्यों? क्योंकि यहां पर इनक्या कम-कम electron है चारो तरफ, तो बीच में से जाने की, और carbon पर attack करने की जगह ज़्यादा है, यहां पर आप चेक करोगे, तो उसके लिए दिक्कत थोड़ी जादा हो जाएगी मालब यहां पर यह scene हो जाएगा कि इसके electrons देखोगे तो इतने सारे क्योंकि carbon का group है ना carbon के खुद के electrons, hydrogen जुड़े वे हैं दूसरी जो भी चीज जुड़े वे हैं उनके electrons इसके साथ भी CS3 हो सकता है CS2, CS3 हो सकता है तो यहां से भी घुसेगा तो दिक्कत होगी, यहां से भी attack करेगा तो दिक्कत होगी तो यहां पर तो बहुत गड़बड हो जाएगी और यह तो देगा इनी reaction क्योंकि यहां पर जहीं से भी नाविकरागी आएगा यह उसको अलावी नहीं करेगा इदर माइनस है, इदर भी माइनस है इदर से यह रोक रहा है, इदर से इसके electron इदर से इसके electron तो हमें यह देखना पड़ता है मतलब यह देखने को मिलता है कि जो 2 डिग्री और 3 डिग्री हमारे पास में हेलो एलकेन है यह SN2 अभिकरिया नहीं देते समझ में आ गई क्या सबको यह वाली बात यह है त्रीविन प्रभाव पढ़के बतायता हूं एक बार देखो बाशा कार्बन परमाणों के चारों और स्थूल समूहों की उपस्तिती से स्थूल समूहों मतलब बड़े समूहों अगर जितना बड़ा समूह होगा न हमारे पास में कार्बन परमाणों की चारों तरफ जैसे उदर बड़े-बड़े समूह है अगर सारे तो उससे क्या होता है NU- के आक्रमण में बाधा आती है मतलब नाभिकरागी के आक्रमण में बाधा आती है वो हो नहीं बाता आकरमण तो इसलिए गहा रहे हैं इसलिए विबिन-Alkyl Halides के अभिकरिया शीलता का क्रम हमारे पास में ये है कि सबसे ज़्यादा तेजी से ये वाला Alkyl Halides reaction देगा फिर ये देगा फिर ये देगा और फिर 3 degree और कायदे से देखा जा तो 2 degree और 3 degree SN2 mechanism से reaction करते ही नहीं है, तो बोले भाया वो कैसे, वो फिर SN1 से करते हैं, ऐसा नहीं कि करेंगा ही नहीं करवा के तो रहेंगे यार ऐसे कैसे नहीं, बस यह है कि कौन कैसे कर रहा है, इससे क्या product जो बनते हैं उन में difference आ जाते हैं, वो नाभिकरागी प्रतिस्थापन, देखो हैं यह दोनों ही नाभिकरागी प्रतिस्थापन अभिकरिया हैं, लेकिन एक है एक आणविक और एक है दुई आणविक, क्या मतलब है, तो जो दुई आणविक है हमारे पास में, जो अभी हमने पढ़ी SN2 mechanism, दुई अनुक, तो इस अभिकरिया का वेग केवल एक अभिकरियक की सांदरता पर निर्भर, करता है, अब मैं आपको एक काम करता हूँ न, पहले से एक आणविक पॉइंट इसमें मैं बतायता हूँ, तो आप लोगों को थोड़ा सा समझने में easy रहेगा, जैसे पहला पॉइंट इसमें एक ये है, जो हमें note करना है, कि यहाँ अभिकरिया दो पदों में होती है, दो देख लो आप, दो चरण होते हैं इसमें, देखो उल्टा है, SN2 में एक ही चरण था, SN1 में दो चरण है, ये ध्यान अखना है, दो चरणों में होती है, step 1, step 2, उसके बाद आप देखोगे कि इसमें मध्यवर्ती बनता है, मध्यवर्ती बनता है, मध्यवर्ती बनता है, और इसकी ये जो अभिकरिया है ये सामनेत है, प्रोटिक अमलों की उपस्थिती में होती है, प्रोटिक अमलों का मतलब होता है, वो अमलों जो H प्लस दे सके, प्रोटिक अमलों की उपस्थिती में होती है, प्रोटिक अमल मतला H2SO4 हो गया H3PO4 हो गया ऐसे यह वाले अमल हो गया हमारे पास में यह जैसे और भी होता है हमारे पास में जैसे CSR CH2OH हो गया CSR COH हो गया हमारे पास में यह सारे हमारे पास में धुरूविय प्रोटिक विलायकों में अ अ अ अ प्रोटिक अमल नहीं था यार, sorry, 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 धुरूविय प्रोटिक विलायकों में, आप इसको ऐसे लिखेंगे, धुरूविय प्रोटिक विलायकों में, ये थोड़ा गलत ध्यान रहेगा मिरको, ये होता है, धुरूविय इसको correction कर लेंगे सबसे में, प्रोटिक विलायकों में, सामने तहाँ इन में होती है reaction धुरूविय प्रोटिक विलायकों अच्छा धुरूविय प्रोटिक विलायक क्या होते है for example कुछ एक हो गया है जैसे हमारे पास में CS3, COOH हो गया हमारे पास में धुरूविय है और प्रोटिक है मतला प्रोटन देने वाला वो लौजिक सही है पूरा कि अच प्लस देने अच्छ को धंदलorfिय प्रोटिक है अविया प्रोटिक विलायक है और धुरुविय प्रोटिक है अच्छ भी है, आंपनेधियान द्यान ध्यान रखने की ज़रूद नहीं है उसके लावा सामाने तो धुरुविय प्रोटिक विलायकों में ये reaction संपन होती है, तो अपन इसके एकाथ steps, जो दोनो steps हैं, उनको देख लेते हैं फटा-फट से, क्या है देखो हमारे पास में step, पहला step students हमारे पास में simple है, कि ये carbon है, ये x से जुड़ा हुआ है, मदा rx है हमारा, इस पर partial positive है, इस पर partial negative है, अब क्या होता है, पहला जो चरण है वो h plus के कारण होता है, धुरुविय प्रोटिक विलायक में अपने पास में h plus हा गया, इसलिए उसको लिया विलायक को, तो अब ये जो चरण है ना, ये है step 1 और ये step धीमा चरण होता है, ये है step 1 और ये ही धीमा पद होता है, अब इसमें होता क्या है, कि h plus की presence में x निकलता है पहले तो, और क्या बनता है हमारे पास में कार्ब धनायन बनता है, मतलब यहां से ये इलेक्ट्रोन लेकर रभू चेकर हो जाता है, चेकर क्यों, इसको h plus बुलाता है, आजा आजा, समझ गया है, hx बना लेंगे न, h plus के पास तो इलेक्ट्रोन है इनी, खुदका भी चला गया उसका तो, तो यह इसको बोलता है, तो एक कामगर कार्बन का चोरी करके आजा, तो एक कार्बन का एलेक्ट्रोन चोरी करके उसके पास चला जाता है, शिम्पल, इसलिए तो लिया था उसको प्रोटिक वे लायक को अपन ने, और पीछे क्या हो जाता है हमारे पास में students यह x- आ गया चलो मानलो कि x- अलग हो गया और यहाँ पर कार्ब धनायन हमारे पास में बन गया अब क्या है step second step second बश तो अब यह कार्ब धनायन बना अब इस पर आएगा नाभिव रागी आक्रमान धुडिम और बस हमारे पास में यह तो तीवर गती से हो जाएगा तीवर होता है step तो ध्राम आक्रमन तो अटेक स्पीड में होता है और क्या बन जाएगा आपके पास में आम काचार बन करके तयार है देवियों सज्णम आम काचार बन करके तयार है खाओ इसको मस्ती से समझ गएगा सारे students is this clear यह टेज हो मतलब जो हमारे पास में थ्री डिगरी कार्बो केटायन बनता है वो ज्यादा स्टेबल होता है इसलिए मतलब थ्री डिगरी अगर हम लोग हेलो एलकेन लेंगे ना तो वो ज्यादा तेजी से इस रेक्शन को देगा तो फॉर एक्जामपल हमने इधर लिया यह CH3 3 टाइम स शी फिर यह VR से जड़ा हुआ है नहीं बाबा और इसको हमने प्रोटिक विलायक में डाला धुडिम करके तो हमारे पास में यहां क्या बन गया शांदार सा एक मध्यवर्ती बन गया यह देखो मध्यवर्ती का निर्मान हो रहा ना और यह VR माइनस इस से अलग हो गया समझ म पर अटेक करेंगे हमार नाभिक रागी भीया यह जुम और क्या बनाएंगे तेजी से तीवर्गती से यह हमको बना करके देंगे जो हमको चाहिया था चाहिया था नाभिक रागी प्रतीस था पहनाफिभिया प्र पाद बीयार और यहां पर वो कॉन ह剛剛 इसॉडिर नहीं है नु कौन लिया है आपर OH- लिया है नोने खेक है नु की जगे तुम OH- ले लो यह ब्र को तो अलग किया ना ब्र को क्यों जोड़ेंगे अपर तो यहां पर मान लो तुमने लिया है OH- नाभिक रागी की रूप में तो यह OH यहां पर लगचाएगा समझ में आगए किस अब कोई वाली बात is this clear है अच्छा मैं एक बास उता हूं आपको कि अना आपके मन में विचार होगा कि भया यह धीमा है आपको कैसे सवाल होना चाहिए न आपके मन में कि यह वाला पहला पद धीमा होता है यह आपको कैसे पता तो देखो यहाँ पर क्या होता थोड़ा था न ऑन अफ ऑन चलता रहता है रियक्शन थोड़ी सी वैकोर डिरेक्शन में भी आती रहती है इस पर दोनों तरफ का तीर मिलेगा आप यह काफी जादा होता है ना तो रियक्शन फटाफट हो जाती इसी लिए हमने बोला है कि यह रियक्शन SN1 मेकेनिसम फटालो करती ह। कि यहाँ पर जो सांधृता है व gesch Shank matter करती है इसकी matter नहीं गरती है तो इस लिए ये एक ही चीज़ की सांदरता पर depend कर रहा है और ये पीछे आ जाता है ये वापिस reaction ऐसा है सब को समझ में आई गए वाली बात और यहां पर एक बात ध्यान देंगे कि अभिक्रिया की जो दर होती है न वो धीमे चरण पर depend करती है तो ये एक note वाली बात होती है वैसे तो एक करती है ठीक है स्टुडेंट्स समझ गएक है सब इने इस बात को अभी क्रिया की दर जो है वाईसा आप दीमे चरण पर निरभर करती है मतलब पहले वाले step पर reaction की rate जो है speed जो है depend करती है अब मेरे को इसका जो एकाध पॉइंट आपको और बताना है उसको बताने के लिए एक खाली पन्ना लेना पड़ेगा तो इसका फोट्टो ले ले लें तो बहुत बढ़िया रहेगा तो बढ़ जाए आगे एक पन्ना और एड़ करते हैं हम लोग यहाँ पर कि हम देखें अब हमारे पास में नेक्स्ट पॉइंट है हैलाइड की सांधृता पर निर्वर करती है केवल हैलाइड की सांधृता पर निर्वर करती है अलकिल हैलाइड की सांधृता पर इसलिए उसे प्रतम कोटी का बलगती का अनुसरन करती है यहाँ अलकिल हैलाइड की अभिक्रिया शीलता का क्रम का क्रम देखें सब्गाने क्या है क्रम अभी क्रिया शील्टा का आरेक्स की तो आप देखोगे न 3 डिगरी वाले सबसे ज़्यादा रियक्षन तेजी से देते हैं क्यों उसका रीजन क्या है कि हमारे पास में 3 डिगरी जो कार्ब धनायन बनता है न वो सबस्याद स्थाई होता, समझाता हूँ, देखो कैसे बना लो पहले फटा-फट से एक बार फिर समझाता हूँ मान लो कुछ ऐसा जीन है इससे कम तेजी से ये reaction देगा हमारे पास में, इसमें एक ही R होगा मान लो, और यहाँ पर भी reaction देगा, क्या reason है उसके पीछे तो कारण यू लिख लो आप ये कारण है, हमारे पास में कार्ब धनायन का स्थायत्व का करम का स्थायत्व तो कौन सा कार्बो केटायन ज्यादा स्थाई होता है, बहुत सिम्पल है देखो अगर थ्री डिगरी कार्बो केटायन है जैसे मान लो ये वाला है फॉर एक्जाम्पल तो इस केस में क्या होगा, तीनों इसको इलेक्ट्रोन देते हैं अपने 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 तो इसका प्लस थार थोड़ा शांत रहता है, ठीक है पॉजिटिव का चार आ रखा है इसके उपर वो इतना शांत नहीं हो पाता इलेक्ट्रोन यहां से आते हैं और यहां से तो आते नहीं है और इससे कम स्थाई कौन है हमारे पास में तो आप देखोगे इसससे कम स्थाई है 1 डिगरी बाला यहां भी hydrogen आगया मालों यहां भी hydrogen आगया तो केवल एक ही जना electron supply कर रहा है तो कार्ब धनायन इतना stable नहीं होता तो काईज से आप देखोगे तो 3 degree हमारे पास में सबसे शांदार reaction देगा फिर 2 degree देगा फिर 1 degree देगा मतलब असल में यह है कि अगर कार्ब धनायन बनेगा ही नहीं तो वो SN1 देगा कैसे कार्ब धनायन बनेगा तभी तो नाभिक रागी आकर के attack करेगा ना धनायन पर तो नाभिक रागी कार्ब धनायन का बनना इतना important है यहां पर कि यह वाले जो दोनो है न यह तो reaction ही नहीं देंगे हमारे पास में यह वाले कौन से दोनो एक और चलो इसको भी बना लो आप एक बार कि माल लो तीनो ही hydrogen's है इसके पास में तो यह दोनो चीज़े तो SN1 reaction देंगी ही नहीं भूल दाओ यह SN1 देंगी दोनो उसमें भी यह नाटक बाजी करेगी वो तो SN1 reaction देंगी ही नहीं दोनो चीज़ें एक कार्बन वाली और बिना कार्बन वाली क्योंकि यह स्थाई नहीं होगा ना यह कार्बोकेटन स्थाई नहीं है वैसे भी तो आप दिमाग ही मत लगाओ कि अगर आपके पास में कोई कहा दे कि CH3X है हमारे पास में इसकी नाभिकरागी प्रतिस्थापन अभिक्रिया कराने है तो आप उसको बोलना भाई है SN1 नहीं होगा SN2 कराओ क्योंकि SN2 उल्टा था SN2 में तो बढ़िया है कि यहां से आपके पीछे से अटेक कर जाया का नभिकरागी तो उसको तो टेंशन ही नहीं है वो तो बल्कि यह फटा फट देगा और फिर यह देगा उसमें यह दोनों नहीं देते लेकिन यहां पर ज़स्ट उल्टा हो गया अगर आप कनेक्ट कर पा रहे हो तो जस्ट उल्टा हो गया SN1 और SN2 में तो यह बात इवन आप देखोगे न तो हमारी बुक में हमको बताया है क्या कि जो SN1 अभिकरिया है ना अलेलिक हैलाइड अच्छे से देते हैं अलेलिक हैलाइड क्या था अलेलिक हैलाइड था हमारे पास में जैसे मालो CH2X है मालो और यह आगे जिस कार्बन से कनेक्टेड है वो double bond से कनेक्टेड है ऐसा हमारे पास में structure है मालो एक बार के लिए इसको ऐसे खोल के बना लेते हैं यहां hydrogen लगा दो और इसके भी hydrogen को खोल खाल दो यहां पर आप तो यह है हमारे पास में अब यह वाला ध्यान से समझेंगे अपन लोग की यह वाला जो है न यह SN1 क्यों देता है SN2 क्यों नहीं देता है तो यह मस्त बात है इसके पीछे जैसे मालो इससे क्या होगा कि X निकल जायेगा न तो यहां पर यह कार्बन यहां भी चलो मालो CH2 होगा ऐसा मालो आप तो क्या होगा यह जो CH2 है इस कार्बन से कनेक्टेड है इसके पास में एक hydrogen है यह आगे इस और यहाँ पर क्या pro-tech हमारे पास में कुछ विलायक थे हैं महाँ पर, तो यह अब हमारे पास में कार्ब धनायन बना, क्या बना स्टूडेंट्स, कार्ब धनायन, तो अब इसका क्या अनुनाद हो जाता है, मतलब यह double bond के electrons यहाँ shift हो जाता है, और इस पर 2 hydrogen रहते हैं, तो होता क्या है, अनुनाद से अब इस पर positive charge आजाता है, तो positive का charge ना घूमता रहता है, यह electron वापस यहाँ चले जाते हैं, फिरियों, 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 तो जितना ज़्यादा अनुनाद रहता है, उतना ज़्यादा स्थायत वो रहता है, तो यह चीज स्थाई होती है, धनायन स्थाई हो गया इसका मंदब, तो यह धनायन क्योंकि बना पा रहा है, तो इसलिए यह SN1 mechanism से reaction करेगा, बस और कुछ नहीं, क्योंकि यह अनुनादी सनचना बना पा रहा है, इसका वो stable है, कार्ब धनायन इसका stable है, इसलिए यह SN1 mechanism से reaction करेगा, समझ में आगए सब को यह वाली बात, यह हो गया, अलिलिक का, अभी पड़ा वन्शॉट में शुरू में, अलिलिक के बारे में, अभी काम में आगया हमारे, फिर उसके बाद आप देखोगे तो बेंजलिक, तो बेंजलिक हैलाइड में, SN1 mechanism, तो बेंजलिक क्या होता है, ध्यान है सब लोगों को, बेंजलिक हैलाइड की बात हो रही है, जैसे मान लीजिए एक बार के लिए, यह है बेंजलिक हमारा, कार्बन है हमारे पास में, और इसके पास में H2 है सपोस, और यहाँ पर मान लीजिए कि X जुड़ा हुआ है इसके पास में, तो अब होता क्या है, बेंजलिक हैलाइड है यह, तो यह SN1 देगा, क्यों दिमाग लगाते हैं इस पे, तो क्या होगा, जैसे ही इसको हम लोग H प्लस वाले वो प्रोटिक विलायक विलायक में डालेंगे, तो हमें क्या देखने को मिलेगा, कि यहाँ पर यह X निकल जाएगा, तो यह CH2 पॉजिटिव बचेगा, तो अब क्या करें भईया, तो अब देखो क्या होगा, कि यह ELEKTRON यहाँ जाएंगे, यह ELEKTRONS यहाँ जाएंगे, डबल मॉन बनाने, और इस कार्बन के प्लस के चार्ज को खतम करने के लिए, पाप को खतम करने के लिए, तो अब क्या होगा, अनुनाद चालू हो जायागा इसमें भी, अनुनाद जब चालू होगा, ध्यान से देखो सब्जने, बई अनुनाद हो रहा है न, तो मतलब काम सेटल हो गया, तो इस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, बई वो पॉजिटिव का चार्ज यहाँ शिफ्ट होगा, अब क्या होगा, अगले में आप देखोगे, नेक्स्ट स्टेप में, कि ये वाले उलेक्ट्रोन यहाँ आएंगे, इस पॉजिटिव के चार्ज को खतम करने के लिए, तो उससे फिर क्या होगा, फिर वो पॉजिटिव का चार्ज, आगे शिफ्ट हो जाएगा, अनुनाद तो कितना बनाया है, ये अनुनाद आते ही, तो मेरा मन करता है, डांस करने लग जाओ, अब देखो क्या है, अब फिर से वही चीज होगी, कि ये वाले उलेक्ट्रोन यहाँ आएंगे, ये प्लस के चार्ज को खतम करने के लिए, और एज़र रिजल्ट हमें क्या देखने को मिलेगा, फिर से पोजिशन चेंज, पॉजिटिव चार्ज की, कि पॉजिटिव चार्ज यहाँ आ जाएगा, डबल बॉन यहाँ, डबल बॉन यहाँ, देखो कैसे, कि यह पॉजिटिव का चार्ज उपर वापिस चला जाएगा, CH2 के पास में, और यह डबल बॉन ऐसे शिफ्ट हो जाएगा, तो वहीं आ गए, जहाँ से हमने शुरू किया था, मतलब जितनी ज़्यादा अनुनादी संरच्छना होती है न, तो उतना ही ज़्यादा धनायन इस्थायतु है, तो इसका धनायन का इस्थायतु बहुत ज़्यादा है, तो यह easily कौन से mechanism से reaction देगा, SN1 mechanism से reaction देगा, SN2 से नहीं देगा, मतलब मद्यवर्ती बनाता है, धनायन बनाएगा, और फिर यह reaction देगा, बहुत simple सी बात है, तो फढ़ा फट से notice कर लो, यह अपने पढ़ ली नाभिकरागी प्रतिष्थापन अभिक्रियाएं, अब अपन बढ़ रहे आगे, तो यह तो है अपनी पहले तरह की नाभिकरागी प्रतिष्थापन अभिक्रियाएं, पहली तरह की reaction जो यह देते हैं, अब अपने ना इनके उपर एक topic है, देखो मैं आपको इमानदारी से बता दू, exam के point of view से एक दो number से ज़्यादा का नहीं है, एक से दो marks, इस से ज़्यादा का मेरे हिसाब से तो नहीं है, लेकिन समझने की दरश्टी से बहुत important topic है, तो इसम नहीं समझ में आया है, तो छोड़ देना, इमानदारी से कह रहा हूँ, छोड़ देना, अगर पड़ा है पुराना, तो easily समझ में आजाएगा, क्योंकि समझने वाला topic है, और number कोई एकाज से जादा आएगा नहीं, इस से अगर कोई सवाल आता है, तो तो देखो क्या है हमा हमारे पास में, मैं आपको बहुत simple में बताता हूँ, अपने पास में जो प्रकाश होता है, वो बहुत सारे तलों में ऐसे मानलो, क्या कर रहा होता है, दोलन कर रहा होता है, क्या कहोगे, मतलब बहुत सारे तलों में वो मौझूद होता है, हर तरफ चल रहा होता है, आप ऐ यह normal हमारा सामान्य प्रकाश है, क्या है? सामान्य प्रकाश, तो होता क्या है कि कुछ-कुछ चीजों में ऐसा गुण होता है, यहाँ जैसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इसको हम लोग एक nicole prism से गुजारते हैं, अब आप धिमाग मत लगाना कि nicole prism क्या है, यह मान लोग प्रकाश बोलते हैं लोग यह प्रकाश देखो इस तरह से बहार आता है एक ही तल में दोलन कर रहा होता है मतला इसको हमने क्या दिया कि यह हमारे पास में क्या है सम्तल धुरूवित प्रकाश अब हमें मतलब होता है इस लाइट से इस प्रकाश से अब कुछ-कुछ पदार्थ हमारे पास में ऐसे होते हैं जैसे हमारे पास में अब जो हम टॉपिक पढ़ने वाले जो जैसे मानलो कोई हमारे पास में लेट से क्या है प्रोपेनॉल है मानलो या उसमें कोई एक हेलोजन कहीं पर जुड़ा हुआ ऐसा कुछ मानलो अलकोहल जुड़ा हुआ एक तरफ है एक तरफ CH2OH ऐसा कोई योगिक है हमारे पास में सिंपल अपन ने किया कि उसको पानी में मिलाया उसको अपने मगगा भरके रखा और उसमें से हमने देखा कि जब इस तरह के प्रकाश को उसमें से हम गुजारते हैं तो यह हमारे पास में मान लीजीए कांच की नली में पदार्थ कांच की नली में पदार्थ का क्या है हमारे पास में एक्वेस विलायन है उसको पानी मिला के उसमें डाल दिया तो ये क्या करते हैं इस सम्तल धुरुवित प्रकाश को घुमा देते हैं मariamente मैं आन्ठ लगा के हैं से देख रहा हु कि ये कहा जाता है प्रकाश तो आ तो रहा था जब सीदा था लेकिन आगर माल लो उसको दाहीने गुमा दिया यह माल लो उसको बहीने गुमा दिया तो यह प्रकाश को घुमा एते हैं मुलब आ तो इस अक्ष पे रहा था मालो वो इतना गूम गया दाही ने गूमेगा यह बाही ने गूमेगा देखने वाले के लिए तो ऐसे जो पढ़ार्थ होते हैं वो प्रकाशिक सक्रिय पढ़ार्थ होते हैं बस आप मेरे साथ देना, नहीं समझ में चोड़ देना, क्या कहा रहा हूँ, सामाने प्रकाश को निकोल प्रिज्म, सम्तल धुरुवित प्रकाश में बदलता है, सम्तल धुरुवित प्रकाश जो है, उसको अगर इस पदार्थ में से, कोई प्रकाशिक शक्री पदार्थ है, म को मापने वापने के लिए सारे यंत्रवंत्र हैं आप उसकी चंता मत करो आप तो केवल थेवरी पे ध्यान दो तो जो पदार्थ मालो ऐसे समतल धुरुत प्रकाश उस पदार्थ में से होके घुजरा और उसने दाहीं तरफ घुमा दिया तो उसको बोलते हैं दक्षन यहाद रखो ना यार L से उल्टा तो यह L यहाँ फिर माइनस से इसको हम लोग लिख करके दिखाते हैं अभी थोड़ी दिर में आपको समझ में आयागा और इस वाले को हम लोग प्लस यहाँ फिर छोटा D से लिख करके दिखाते हैं थम्स अप अच्छा ऐसा क्यों पढ़ लेकिन उस में से आधा यह वाला योगिक क्या करता है प्रकाश को दाहीने घुमाता है समतल दृवित प्रकाश को और आधा इसी का जो ओड़ी का हिस्सा है वह भाहिने घुमाता है हमारा होबढ़ा गुं क्या कर रहा है एक इतरफ गुमाना सूतर सेम है गल्लांग सेम है इनके अन्यगुन समान होते है। लेकिन प्रकाशिक गतिविधी समान नहीं होती। प्रकाश को आधा उसी का योगिक यूँ घुमाता है ठोड़ा उसका यूँ घुमाता है। तुमारी किश्मत ही खराब होगी तो एक्जाम में पूचे का कि धुरुवण समावयवता से आप क्या समझते हैं वैसे अगर समझे हो तो समझाद होगी कोई बड़ी बात नहीं अब इससे रिलेटेड ये टॉपिक है आणविक असममित्ता, काईरलता और प्रतिभिंब रूप इसको समझना इंपोर्टेंट है एक नमबर के लिए नहीं समझ माया छोड़ देना तो मैं फड़ा फट से बता रहा हूं देखो लूइस पास्चर नाम का एक व्यक्ति था उस समतल ध़ुद प्रकाश को उल्टा घुमार है तो एक प्लस है और एक मायनस है तो उन्होंने दिखाया कि दोनों प्रकार के क्रिस्टलों में समान सांधृता वाले जली विलेन, समान परिमान, समान परिणाम किन्तू विपरित दिशा में घुणन प्रदर्शित करते हैं, उन्होंने प्रदर्शित करा, experiment करके दिखाया, किस दिर को सब कुछ सेम है, लेकिन ये प्रकाश को यूँ घुमा रहा है, ये प्रकाश को यूँ घुमा रहा है, उसी के अलग-अलग क्रिस्टल, तो दिमाग लाया कि ऐसा क्यों हो रहा है, तो दो वेग्यानिक थे हमारे पास में, एक वॉन्ट हॉफ थे और दूसरे ले बैल थे, तो इन्होंने बोला, experiment के अलग-अलग से काम कर रहे थे, अलग-अलग रूप से, तो इन्होंने experiment से बताया, कि ये उसकी असममित्ता के कारण है, अनों की asymmetry के कारण है, देखो आगया ना, असममित्ता, अब ये topic बहुत गहरा रुचिकर है, असमित्री का मतलब क्या होता है, जैसे माल लोग की कारण है, इससे चारों चीज़ें जो जुड़ी हुई है न, अगर वो चारों चीज़ें अलग-अलग है, तो ये असमित्त कारण है, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, असमित्त कारण, ये असमित्त है, अगर चारों में से दो भी सेम हो गए तो व असम्मित नहीं होगा मतलब ये कौन दिखायागा पहली condition क्या हो गई कि असम्मित होना चाहिए पहला condition हो गए हमारे पास में असम्मित आ होनी चाहिए तो अगर कह रहे हैं यदि आणवे का असम्मित मौझूद है आप लोगों को कोई योगिक है मान लो उसका medical use इस तरह से होता है कि अगर वो प्रकाशिक सक्रिय है मान लो तो गजब की दवाई है लेकिन अगर वो प्रकाशिक सक्रिय नहीं है तो वो काम का नहीं ऐसा तक होता है तो इसलिए यह गुण भी scientist लोगों के काम आ गया सेम सूत् विवस्ता में और अध्यारूपित नहीं होताइब अब बात आ गई हमारे पास में दर्पन प्रतिविंब की अब थोड़ा सा कान आखे न आख खोल कर सब कुस वे सुनना है इसको देखें सबड़ने यहां पर क्या है हमारे पास में काईरल्टा समझ रहे है है हम लोग ये भी important है केवल ऐसा पूछ ले कि निमनमे से कौन सा chiral है कौन सा chiral नहीं है तो ये क्या चीज है वो भी समझ में आ जाएगी आपको इसको पढ़ो पहले सब्दने देखो क्या कह रहा है same same glass है एकदम same same ball रखी हुई है कह रहा है जिनका दरपन रूप जो है न एक दूसरे को पूरी तरह से ढख देता है उसको हम लोग एक chiral बोलते हैं अगर दरपन रूप किसी चीज का उसको पूरी तरह से ढख दे तो उसको एक chiral बोलते हैं लेकिन अगर किसी चीज का दरपन रूप उसको पूरी तरह से cover नहीं करे तो उसको students हम लोग बोलते हैं काईरल वस्तु में बोलते हैं मैं इसको एक बार छोटे से example से बताऊंगा फिर अपन इसका जो chemical compound का example लेंगे ना तो तुम अच्छे से समझ पाओगे देखो थोड़ा सा interesting topic है काईरलता चेक करना और काईरलता मालब काईरल है या नहीं जैसे माल लोग बॉल है तो इसको पूरी तरह से ढखेगा कि नहीं ढखेगा तो आपको क्या करना पड़ेगा इस वाले दरपन रूप को 180 degree घुमा के रखना पड़ेगा 180 degree घुमा के फिर इसके उपर रखके देखना पड़ेगा तो इसको जब आप 180 degree घुमा के रखोगे तो क्या ये वापिस ये वाली चीज नहीं देदेगा हाँ साही बात है तो ये तो उठा के इसके उपर आ अगर अध्यार उपित हो जाए मैं फिर repeat कर रहा हूँ तो ये कैसा है a chiral, chiral नहीं है कैसा है a chiral है और जैसे मालो और example है हमारे पास में glass वाला जो हमें book में दिखाया ना book में थोड़ा अच्छे से नहीं दिखाया इसलिए मैं तुमको बना करके दिखा रहा हूँ तो मालो तो अब मैं कह रहा हूँ कि इसको चेक करना है कि chiral है कि नहीं है तो इसको 180 degree घुमाओ एक प्रतिविम्ब रूप को तो आपको क्या देखने को मिलेगा यहाँ पर इसका structure कैसा बनेगा थोड़ा structure पर मज़ा ना टेड़ा मेड़ा हो रहा है ना तो ये चीज अब ये point वाप नहीं है देखो मैं समझाता हूँ कैसे ये मेरा right hand ये मेरा left hand अगर मैं मालो इस हाथ के सामने यहां दरपन हो तो दरपन के अंदर यहाथ आपको ऐसा ही दिखेगा ऐसे दिखेंगे तो अब अगर आपको चेक करना है कि chiral है कि नहीं है तो किसी एक को 180 degree घुमाओ और इसको यूँ किया और इसको लाकर करके इस वाले के ऊपर रखो तो देखो नहीं धख रहा है मदल्ब आपको लग रहा है कि यह यह वाली चमडी मदला हमारी जो समझो कैसे हो रहा है होना चाहिए था ऐसे संदमे है यह सब को यह लिवाद लेकिन हो रहा है ऐसे कि इस तरह से पूरी तरह से उसको cover नहीं कर पा रहा है ये मतलब उल्टा आ रहा है उसके उपर सीधा नहीं आ रहा, यू नहीं आ रहा संदमे ही बात, ये यू किया और इसको ला करके यू रखा तो यह काईरल वाला होता है हमारे पास में concept देखो पीछे देखो यहां देखो students के इसको direct समस्त है direct मतलब कैसे कि हम कह रहे हैं कि यह दोनों हाथ है कि मानलो इसको उठाके यू रख दिया तो देखो मचली जलकी रानी हो गई है उसको cover ही नहीं कर रहा है अध्यरोपित नहीं कर रहा होता है यह कहने का मतलब है तो यहां देखेंगे सब्दने इस बात को कि यह वाले जो structures हैं हमारे पास में यह कैसे हैं काईरल वस्तु हैं यह अन अध्यरोपित हैं यह इनका प्रतिबिंब रूप एक दूसरे के ऊपर अध्यरोपित नहीं होता है वैसे हमें इन दिखाया है हमने कि कि किसी योगिक के अनुं में तुरे में व्यवस्ता में सम्मेति नहीं होता है अगर कोई असम्मित है तो अध्यरोपित नहीं होगा अब अपन इसको भी छोड़ते हैं अपन ना सीधा ही इसका एक example देख लेते हैं सीधा ही एक अपन प्रेक्टिकल एक् होते हैं मतलब यह सारा हम क्यों पढ़ रहे हैं क्योंकि सिंपल सी बात है देखो काईरल अनु जो होते हैं वो ध्रोण घुर्णक होते हैं बस इतनी सी बात है काईरल अनु ध्रोण घुर्णक होते हैं अब अपन इसको एक बार करके देखते हैं जैसे हमारे पास में यहां पर यह रहा, एक example है हमारे पास में यहाँ पर propane to all, तो for example चेक कर रहे हैं कि यह chiral है की नहीं है तो पहला example है हमारे पास में propane to all, एक नदे प्रोपेन to all का लेना है किसका लेना है, example हम लोगों को propane to all का ही ले रहे है, ठीक बात है चलो देखो, तो क्या है सूत्र हमारे पास में, प्रूपेंटुल का, प्रूपेंटुल का सूत्र हमारे पास में CH, इधर मालो CH3, इधर भी CH3, और इधर हमारे पास में OH, अब इसको चेक करना है कि यह धुरूण घुर्णक है या नहीं है, मतलब काईरल है या नहीं है, हमें मतलब यह प्रकाशिक activity दिखाए गए अगर धुर्ण गुर्णक नहीं है तो प्रकाशिक सक्रिय नहीं बात कता है है तो फिर दिखाएगा plus minus zone दिखाएगा तो यह कैसे देखेंगे हम लोगों देखो हम लोगों ने इसका structure ऐसे बनाया है कैसे बनाया है जैसे माल लो यह हमारे पास में एक CH3 है 3D में structure बनाना है इसके लिए ध्यान रखना है बस अपने को यह हमारे पास में यहाँ पर O H है यह हमारे पास में यहाँ पर H है और यहाँ पर माल लीजिए हमारे पास में है अंदर की तरफ यहाँ पर एक और CH3 है देखो, इस कार्बन से चार चीज़ें जुड़ी हुई है ना आप भली इसको ऐसे बना दो यहाँ पर तो और एजीली समझ जाओगे यहाँ है, चार चीज़ें हो गई तो चार चीज़ें कैसे जुड़ी हुई है तो यहाँ समझो, यह वाला डंडा बाहर की तरफ है मतलब यह कार्बन बीच में यह CS3 बाहर है यह उपर वाला CS3 अंदर है यह OH हहाँ पर है और नीचे उसी तल पर हमारे पास में H है दो चीज़ें सेम तल पर होती है दो चीज़ें ओपोजिट तल में होती है और यह अंदर जा रही होती है तो यह वाला अंदर जा रहा है यह डंडे वाला बाहर निकल रहा है तो अब हमें इसका दरपन प्रतिबिम बनाएंगे यह दरपन बना दिया आपने तो देखो दरपन प्रतिबिम कैसे बनेगा तो यह वाली चीज दरपण में पास दिखेगी यह ऐसे दिखेगा अपने को और फिर यह वाली चीज दूर दिखेगी हमारे पास में यह दूर जा रहा है और एच पास आ रहा है तो एच यहां दिखेगा और यह चीज आप देखोगे तो दूर की तरफ दिखेगी न हलाकि य अब भी model model को छोड़ो तुम इसी से ही समझो बस इतनी सी बात है दो मिनट में खतम करेंगे इस topic को tension मतलो विल्कुल भी इसका दरपण परती बहुत आइने में देखो के तो ऐसे दिखेगा ना लेकिन आपको चेक करना है तो ऐसा नहीं कि अब आप सीधा ही इसको इसके ऊपर पर है अंदर तो मैं क्या रहा हूं इसको 183 डिगरी घुमाओगे तो यह कहां चली जाएगी यहां जाएगी तो यह तो बाहर हो गई तल से यह तल है बीच में तल के पहले अंदर जा रही थी लेकिन अब तल के बाहर हो गई यह तो तो बस यह बात समझनी है अपने को यहा जायागा बस वाइठ ही लो कलर इसको CS3 को नीचे समझो कि CS3 नीचे नीचे नहीं समझना बाहर आगया और मानलो ही जो बाहर था जो वैक्ति बाहर था वो अगर 183 डिगरी घुमा होगा सब कुछ ही घूंगा ना रही तो यह वाला जो CS3 है ना यह इसकी जगह अंदर चला गया और यह वाला हाइड्रोजन जो यहीं पर था हमारे पास में तो इसको फ़रक पड़ेगा नी फ़रक पड़ेगा नी का क्या मतलब है देखना ध्यान समझना इसको कैसे बनाएंगे हम लोग यह बाहर आ गया उसको मेरे को ऐसे नहीं बनाना था न वो CS3 जो है इसकी जग और यहा उसी तल पे है तल की बात हो रही है यहाँ तो अगर那我們 तो हमारे पास में उसी के उसी तल पर है है समझतों बस ही यहा था जैसे समय तार ओष यहा था गुमा के हमने उसको यही रख दिया उसी तलपे अब देखंla को इसको उठाओ इसके उपर लाके रखो तो क्या ये उसको अध्यारोपित कर रही है ये देखो H के उपर H आ रहा है CS3 के उपर CH आ रहा है OH के उपर OH आ रहा है CS3 के उपर CH सबको सेम किसे उपर सेम आ रहा है तो ये इसका मतलब ये तो अध्यारोपित हो गई ये तो अध्यारूपित हो गई, इसका मतलब ये काईरल नहीं है काईरल नहीं है, कैसी है, एक काईरल है जब गिलास अध्यारूपित हो रहा था न तो एक काईरल था तो इसका मतलब, देखना समझना, काईरल अनुधुर्वन गुणाक होते है तो जो अद्धार उपस नहीं होती chiral क्यालाती तथा उस गुन को chiral ता कहते हैं तो ये तो chiral नहीं है, ये तो ये chiral है तो इसका मतलब ये प्रकाशिक सक्रिय भी नहीं है, optical activity भी नहीं देती प्रकाशिक सक्रिय नहीं बस इतनी से बात हो ये अचा एक example ऐसा ले लेते हैं, जो प्रकाशिक सक्रिय हो, problem solved, बस एक example ऐसा ले लो, यह है मारे बास में butane to all, अब यह प्रकाशिक सक्रिय है, क्यों समझना, जैसे अचा यह उपर आला क्यों नहीं था, आप यह यह देख करके बता सकते हैं, इसमें 2-2 CS3 हैं जर, यह तो असम् पिती नहीं है, तो कैसे होगा, आई बात समन में ही सबको, तो आप देखो क्या कह रहा हूं, मैं एक और example लो, example number 2 लो, butane to all, butane to all, क्या है, CH3, C, और यहां लेख लो, आप, OH है, और यह H है मान लो, और यह है, आपके पास में CH2, CH3, ठीक हैं, यहां फिर आपको CH2, CH3 करके आप लिखो, C2H5 लिख लो, तो अब बनाओ देखो इसका structure, कुछ भी होना लेते हैं, जैसे मान लो की हमारे पास में carbon से, OH मान लो यहां पर है, और CH3 मान लो, एक हमारे पास में, कैसे बनाया है थोड़ा structure, एक चीज ऐसे लगा दो, एक चीज ऐसे लगा दो, और एक बनते हैं कि बनता है कि नी बनता, मतलब यह chiral है यह वाला, तो अध्यार ओपित नहीं होना चाहिए, यह ध्यान रखना है अपने को, अध्यार ओपित नहीं होना चाहिए, यह तीनों चीज अपने 3D में जमादी मान लो, तो एक तरफ OH डाल दिया, एक तरफ C3 डाल दिया, एक तरफ H डाल दिया और एक तरफ अपने C2H5 डाल दिया तो अब इसका हम लोग क्या बनाएंगे दरपन प्रतिबिम बनाएंगे देखो फटा फट से घुमाओ उसको तो दरपन प्रतिबिम बड़ा सिंपल है कि जो चीज यहाँ पास में है वो पास में दिखेगी यह डंडा दूर जा रहा था तो यह डंडा दूर की तरफ दिखेगा आपको और यह रहा आपके पास में OH और यह जो चीज है आपको पास की तरफ आते हुए दिखेगी यह आगया आपके पास में C2H5 और यह CH3 तो देखो उसी तल में है तो वो तो वहीं को वहीं दिखेगा उसके तो क्या फर्क पड़ रहा है अब लेकिन देखो अगर आप अभी इसी कंडिशन में उसको इसके उपर उठा के रखोगे तो वो तो हो ही नहीं सकता अजयरोपित करोगे कैसे होगा ही नहीं हो तो OH कहां जाएगा किसके उपर नहीं जाएगा इसको एक्स तो सी डिग्री घुमाओ तो देखो घुमाओगे तो मतलब क्या होगा यह चीज बाहार है OH लेकिन अब यह बाहर से कहां चली जाएगी अंदर चली जाएगी समझना यह बाहर है और यह C2H5 अंदर है तो दोनों को आप घुमा रहे हो तो बाहर वाला अंदर जाएगा अंदर वाला बाहर आ जाएगा मतलब क्या होगा कि यहाँ पर आप देखोगे तो जो OH है वो यहां आ जाएगा और जो C2H5 OH है आपके पास में वो यहां आ जाएगा C2H5 आ जाएगा आपके पास में Hydrogen जो है इसको भी घुमाया तो इसकी जगे चेंज होकर के यहां आ जाएगी और जो CH3 है कायदे से वो यही रहना चाहिए अब देखो यह टॉपिक तो ऐसा है जो मेरे को भी एक बार के लिए घुमा देता है लेकिन देखो अपन ने एकदम सही किया समझना कैसे देखो यह C2H5 यही है C2H5 यही है लेकिन प्रॉब्लम क्या है प्रॉब्लम यह हो रही है कि यह अंदर की तरफ है यह बाहर की तरफ है सत्यानास हो क्या काम उतना मतलब समझो इसको उठा के जब इसके ओपर रख रहे है तो अध्यार ओपिक नहीं हो रहा है क्योंकि यहाँ पर C2H5 अंदर की तरफ है और यहाँ पर C2H5 बाहर की तरफ है तो अध्यार ओपन नहीं हो रहा है यहाँ पर OH बाहर आ रहा है यहाँ पर OH अंदर जा रहा है तो इसका मतलब कि यहाँ पर अध्यार ओपन नहीं हो रहा अध्यार ओपन सूपर इंपोजिशन नहीं हो रहा और इसका मतलब यह चीज़ कैसी है? Chiral है Chiral है इसका मतलब क्या है ये प्रकाशिक सक्रिय है समझ में आई सबको ये कैसी चीज है प्रकाशिक सक्रिय है Optically Active है बस ये है बात हमको जो समझ नहीं थी अब तो अपन आगे जा सकते तो फटाफट से देख लो अब तो थोड़ी सी थियोरी है क्या है हमारे पास में थियोरी प्रतिविम्ब रूप या एनिंशियोमर तो क्या कहते है देखो ये SN1 और SN2 से connected है अभी समझ में आजागा दो मिनिट में आप दो मिनिट और दोगे खतम हो जागा और समझ में भी आ जाएगा तो हम करें प्रतिविम्ब रूप या एनिंशियोमर क्या क्या लाता है जो त्रिविम्ब समावयवी परस पर अध्यारोपित नहीं होते न हो सकने वाले दरपन प्रतिविम्बो की तरह होते है जैसे मालों यह चीज है जैसे अभी पीछे बनाया आपने ये वाली चीज और ये वाली चीज जो है ना ये क्या है तृविम्ब समावयवी है तो सेम लेकिन ज़ोमिटरी अलग है थीडी में अरेंज्मेंट अलग है तो तो थीडी अ dirpi mud समावयवी है अंतर केवल किस बात का होता है, समतल धुरुवित प्रकाश को घुनत करने में होता है, जैसे मालो पीछे अपने देखा न, ये वाला हो सकता है, समतल धुरुवित प्रकाश को लेफ्ट घुमा देगा, ये वाला हो सकता है, राइट घुमा देगा, ये अंतर होता है, एक प्ल तो देखो रहसे मिश्रण क्या होता है जैसे मालो ऐसा कोई हमारे पास में प्लस वाला और माइनस उसका क्या है समावयवी है क्या नाम दिया इसको अपने प्रतिभिम्ब रूप है कोई प्रतिभिम्ब रूप है हमारे प्लस एक माइनस है दोनों को बराबर मात्रा में मिला द क्योंकि जितना ये वाला उसको प्लस में घुमादेगा प्लस उसको जितना इधर गुमादेगा दाइन तरफ माइन तरफ गुमा देगा तो नल हो जाएगा आपको कुछ रिजल्ट ही नहीं मिलेगा तो ऐसे मिश्रण को हम लोग रैसमिक मिश्रण बुलते हैं दो प्रतिविंब रूपों का समान अनुपात में मिश्रण जिसका धुरुण घुर्णन चुनने हो जो समतल प्रकाश समतल धुरुद प्रकाश को जीरो घुमाएं बस इतनी सी बात है एक रैसमिक मिश्रण को उसके नाम से पूरू DL लगा देते हैं यहां फिर प्लस माइनस लगा देते हैं प्लस माइनस मतलब कहला यहां चहरु हो गुमा रहां ध मातलब करना प्लस मुंसं ब्रकाश यह होंगा है तो रैसमिक मिश्रण स्मतल प्रकाश को जारते हैं तो गहीं नहीं मुड़ता जितना वो है उतना ही वो है उसमें इसलिए अब रैसिमिकरण क्या है रैसिमिक मिश्रण बनना तो क्या प्रतिबिम्ब रूप के रैसिमिक मिश्रण में बनने की प्रक्रिया एक्जाम में आ गया रैसिमिकरण किसे किसे कहते है तो रैसिमिक मिश्रण कैसे बन रहा है प्रतिबिम रूप से रैसिमिक मिश्रण कैसे बन रहा है जो प्लस और माइनस वाला प्रतिबिम रूप है उनको मिला रहे हो आप समान अनुपात में उससे आपके पास में रैसिमिक मिश्रण बन रहा है तो यह तो प्रक्र को ऐसे ध्यान रखना है, कुछ ना बिगड़ना, कुछ ना बिगड़ना, जैसे अगर आप देखोगे न, हमने SN1 में देखा था, तो जो structure रहता है, वो ही रहता है, उसका त्रिविम विन्यास बिगड़ता नहीं, उल्टा नहीं होता, विन्यास का प्रतीपन नहीं होता कि इस यह कार्बधनायन बनता है, यहां से X निकलता है, और यहीं पर आकर कि नुक्लियोफाइल लग जाता है, तो हमें देखने को मिला कि इसका जो arrangement था, वो change ही नहीं हुआ, तो इसमें SN1 में धारण होता है, लेकिन अगर आप प्रतिलोमन देखेंगे, inversion, तो हमने पढ़ा था विन्यास का प्रतिलोमन, तो यह किसमें होता है, हमारे पास में SN2 में होता है, क्या, विन्यास का उल्टा हो जाना, तो यह हमें SN2 मेकेनिजम में देखने को मिलता है, क्योंकि वो चीज़ पीछे जा के अटेक करती है, तो पूरा उल्टा हो जाता है मामलाई, तो देखो क्य चारो तरव चारो चीज़े जो नहीं बदलuju जैसे है वैसे ही रहे तो इसको इसको लोग मोते disciple अगर प्रतिलोमन क्या होता है इसटु में में यह क到ट परिणाम स्वारुण का विन्यास परिवर्तित होजाता है जो असम्मित कार्बन है ना सेंटर वाला उसका विन्यास उल्टा हो जाता है तो ऐसा SN2 में होता है और ऐसा SN1 में होता है इसलिए हमने पड़ा है इसलिए हमने इसमें एकार टॉपिक छोटा सा और भी है लेकिन उसमें ज्यादा भेजा जाएगा आपका तो इसलिए मैं स्किप कर रहा हूं तो अपन भली इसको छोड़ देना मैं फिर क्या रहा हूं कितनी सारी चीजों को विलोपित कर देते हैं बहुत सिंपल है इसको बोलता है बीटा विलोपन आपको बस एक दो चीजें ध्यान देनी क्या कि आपके पास में क्या होना चाहिए एक हेलो एलकेन की रियक्शन है पहली बात तो जैसे माल लो यहाँ पर कोई X है आपके पास म क्लोरीन है चलो यहाँ पर क्लोरीन है आपके पास में बीटा आपके पास में क्या होना चाहिए हाइड्रोजन बीटा हाइड्रोजन का मतलब होता है पडोसी का हाइड्रोजन यह माल लो इसको आपने अलफा माल लिया तो पडोसी बीटा हो गया तो यह सारे बीटा हाइड् Potassium Hydroxide का Alcoholy Willen Alcoholy, इसको ऐसे लिखते है मतलब इसका होता है Alcoholy Willen है किसका KOH का, अब देखो इसको याद करने का तरीका क्या है, कि देखो समझो अगर Potassium Hydroxide दारू वाली चीज है Alcoholy, अलकोहल वाला तो निकल लेता है खाटक, खाटक, खाटक Plus, यह आगया आपके पास में HCl संब्हाई सबको तो Beta Carbon से Hydrogen परमानों तथा Alpha Carbon से Halogen Alpha Carbon से Halogen निकलेगा, Beta Carbon से Hydrogen बाहर निकलेगा का Willopen होता है, इसे Beta Willopen भी कहते हैं, इसे Beta Willopen भी हम लोग कहते हैं भाईया पानी वानी पीले ने अच्छी ये अपनी आलत की दही हो गई है, इसी की तैसी हो गई है तो फटा फट से लिख लो तुम, फिर सिद्जफ पढ़ेंगे पर सिद्जफ बड़े आगे बड़े तो ये है, इसका और हमारे पास में क्या है विलोपन में ठीक है, और एक्जामपल है, एक्जामपल देख सकते हैं अपन KOH वाला और अब जैसे एक एक्जामपल पेपर देख लें और है इसमें बिल्कुल है जी पेपर है आपने पास में रहे है पेपर की गमीना है तो आप समझे सब दोने जैसे और एक्जामपल देख लो मालो CH3 यहाँ CH है आपके पास में और यहाँ पर आपके पास में लेट से ब्रूमीन है और यहाँ पर फिर से CS3 है तो वही alcohol का है आपके पास में अल्कोहली केवच तो क्या होगा यहाँ पर यहाँ से ब्रूमीन निकलेगा अब देखो इदर वही बी आपके पास पर यह यह तो खुद alpha है यह beta है यह beta है तो beta वाले से hydrogen को उठाना है अब देखो यह वाला same है इधर भी जो है इधर भी वही है तो कहीं से भी उठालो फरक नहीं पढ़ रहा लेकिन कहीं पर अगर ऐसा हो फरक पढ़े तो वहाँ पर एक नियम लगता है वह बताते हैं अभी आपको तो यहां तो अभी क्या होगा फिलाल यहां से bromine निकलेगा यहां से hydrogen निकलेगा तो HBR को बोलो bye-bye और yogurt क्या बनेगा यहां double bond बन जाएगा तो हो जाएगा CH2 double bond CH और यहां पर हो जाएगा CH2 क्या बोलती बबलिक लेकिन आप सुनना एक सवाल घड़ा होगा क्या कि अगर मा यहां पर हो bromine और फिर यहां पर हो आपके पास में CH3 तो अब देखो समस्या हो जाएगी पैदा सामने तो आपको लिख करके देदिया क्यार एलकोहौली को होना चाहिए तो आपको बोला कि यह तो alpha carbon है यहां से तो आपको bromine को उठाना है यह तो clear है लेकिन बीटा वाले hydrogen क उठाना क्यों कि यह अलग चीज है यह वाला देखोगे ना आप तो यह कौन सा हमारे बास में 2-degree carbon है और यह वाला देखोगे तो यह लग दोनों चीज़े अलग है तो इसका अंसर हमको दिया सेज्जेफ नाम के वेक्तिन है क्या है सेज्जेफ नाम के वेक्तिन जिनके ना तो क्या बनेगा product हमारे पास में CH3 फिर यहां जाएगा आपके पास में CH2 फिर यहां जाएगा आपके पास में CH ठीक है इससे bromine गया यहां double bond बना लेंगे यह double bond बन गया और यह आगया आपके पास में यहाँ पर CH2 तो एक तो यह चीज बनी है आपके पास में अब मालो एक बार इस से उठाते हैं अपन हाइडरोजन तो यहाँ क्या बनेगा हमारे पास में CH3 और यहाँ पर आ जाएगा CH और यह आजाएगा आपके पास में यहाँ पर double bond CH और ब्रोमिन तो गया और इधर यह CS3 चली रहा है यह चीज बन जाएगी अब दोनों में से कौन सा मुख्या बनेगा तो जवाब है यह वाला यह वाला बनेगा मुख्या दीर यह तालीज को और यह वाला बनेगा अल्प क्यों? क्यों भीया क्यों? तो सेज़ेफ ने बोला वो अल्कीन बनेगी वो अल्कीन बनेगी वो अल्कीन बनेगी बोले भीया सीरिल चल रहा है क्या तो देखो बोले भीया वो अल्कीन बनेगी जिसके चारों तरफ दोनों तरफ तीनों तरफ जितने भी तरफ हैं एलकिल समूह जादा हो जिसके जारों तरफ मलब जिसके दोनों तरफ लिख लो तीनों तरफ लिख लो एलकिल समूह जादा हो तो अब आप देखो इस double bond के इसी तरफ बस एक एलकिल समू है लेकिन इस double bond के इधर भी एक एलकिल समू है और इधर भी एक एलकिल समू है तो ये वाली मुख्य बनेगी अच्छा याद करने की ट्रिक आप ऐसे याद कर सकते हो hydrogen आप उससे ले लो जिसके पास कम है जो गरीब है उससे ले लो ऐसा ही करता है ना दुनिया में भी तो ऐसा ही होता है गरीब होसे और पैसा लो फिर वो अमीरों के पास देखो 300-300 करोड निकलता है अरे क्या बता है तुमको तो जिसके पास कम है hydrogen है उससे hydrogen को जाकर के खेंच लो इसको बोलते है Seth Jeff का नियम students क्या बोल दी बुबलिक तो Seth Jeff का नियम है हमारे पास में बढ़ जाए है हमारे पास में बढ़ जाए है क्या आगे बोलो क्या बोल दी बुबलिक तो एक और reaction है हमारे पास में मस्ट शांदार reaction है उसको लिखते हैं पर इसको तो लिखो यार तुम लोग मस्ट मज़ा जागा फोटो ले लिए तो ले लो देखो नहीं लिए तो ले लो फटावट तो नेक्स है हमारे पास में तीसरी हमारे पास में अभिक्रिया है यहाँ पर धातूओं से अभिक्रिया अब यह जो चीज हम लोग बनाने वाले हैं यह इन व्यक्ति ने गल्ती से उना दी थी दातुम से Abhikriya समझ लहोगे अब तक तो तुम लोग Abhikriya यह हम लोग बनाने वाले हैं Grignaad reagent Grignaad abhikarmak तो बहुत सिंपल है magnesium से Abhikriya करा रहे हैं पहली अपन लोग mg से Abhikriya magnesium से Abhikriya तो क्या है हमारे पास में यहापर बहुत सिंपल है देखो Rx की reaction जब हम लोग किस से कराते हैं magnesium से कराते हैं किस के presence में निर्जल एथर बस इसको ध्यान रखना सब दने निर्जल एथर की presence में जब यह reaction होती है students तो क्या बनता है हमारे पास में Rmgx बनता है इसको हम लोग बोलते हैं Grignard अभी कर्मक बहुत important चीज़ा आगे काम आएगी Grignard अभी कर्मक बहुत सारी जगवं पर हम लोग इसको काम में लेते हैं Grignard reagent इसको English में बोलते हैं Hindi में बोलते है Grignard अभी कर्मक इसमें कुछ भी हो सकता है For example जैसे हम लोग ऐसे ले ले For example यह हमने example ले लिया C2H5Cl ले लिया क्या है C2H5Cl ले लिया और Magnesium से reaction करा दी वही निर्जल एथर के presence में होगी यह ध्यान रखना है निर्जल एथर क्या बन जाएगा आपके पास में यह R की जगे है C2H5 आपके पास यह तो मैंने का पूरी हाथ से लिखना बनती है C2H5MGCl यह बन गया हमारे पास में तो ग्रिन्यार अभी करमा का अच्या दे क्रियाशील होते है किसी भी स्रोच से प्राफ्ट प्रोटोन से अभी क्रिया कर हाइड्रो कार्बन देता है तो इसको किसी भी जगे से प्रोटोन मिलेगा न तो फट से जाके उससे रियक्शन करेंगा या भी दिखाएंगे तो हमको कैसे करेगा यह और जो है हमको क्या दे देता है यह हाइड्रो कार्बन बना करके दे देता है इसका बहुत यूज है देखो जैसे यहाँ पर दिखाई रखा है हम लोगों को जैसे माल लो यह इतना reactive होता है पानी से reaction कर लेता है माल लो हमने कहा R, M, G, X जो है इसको जब हमने पानी से reaction कराते है तो देखो पानी टूटता है 2 में H+, में और OH- में तो इसकी नजर क्या रहती है यह जो है ना magnesium यह OH के साथ भाग जाता है इसको लेके और इसको लेके भाग जाता है कैसे M, G, OH, X बना करके अलग हो जाता है और आप देखोगे यह hydrogen जो है R के पास आ जाता है तो RH बन जाता है मतलब hydrocarbon बन जाता है hydrocarbon बन जाता है बई देखो magnesium है ऐसा है क्या लोग बोलोगे ज्यादा ऐसा क्या यार क्या बोलो प्लस वाले लोग तो उनको minus वाले ज्यादा ची होते हैं अपनी तरफ तो OH भी minus ले लिए अपनी तरफ एक्स भी minus उसको भी ले लिए अपनी तरफ भाग गया हाँ से ऐसा है तो ये RH बना करके hydrocarbon हम लोगों को बना करके दे देता है यहाँ पर देखो एक point है हमारे पास में और कि ग्रिन्यार अभिकर्मक से अभिक्रिया के समय जरासी भी नमी को निकालना आवश्यक है नहीं तो जल के साथ अभिक्रिया कर लेता है इसलिए अभिक्रिया को शुष्क इथर में करते है अगर आप से माल लोग अभी पूछे कि यहाँ पर निर्जल इथर क्यों लिया है तो आप बोलोगे देखो ग्रिन्यार अभिकर्मक इतना ज़ादा अभिक्रिया शीला जरासाभी अगर आपने पानी छोड़ दिया तो यह तो हाइट्रोकार्टन बना करके देगा यह चीज़ बन जाएगी आपके पास में ग्रिन्यार अभिकर्मक खतम हो जाएगा यह नाम है वही सब कुछ है यार मेरे दोस्त तो वोट्ट रियक्शन क्या होती है अच्छे से कर लेना वेरी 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 इंपोर्टन तो क्या मतलब है तो बोले है किसकी रेक्षिन आर एक्स की है तो ध्यान रखना सबको तो इसमें लेना है ना ना करते प्यार तुमीं से कर बैठे वाँ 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 तो न रा न रोना नहीं और फिर बनेगा क्या हमारे पास में इसमें बहुत सिंपल है तो यहां पर थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है देखो यह एक्स है ना यह सोडियम के साथ बहार निकलता है सोडियम हमको दो लेने होते हैं तो यहां पर यह जीज स्वारी हमें दो लेनी होती है सोडियम भी दो लेने होते हैं बहुत बड़ी बात है तो होता क्या है हमारे पास में आर और आर कनेक्ट हो जाता है और टू टाइमस X बहार आजाता है, समझे कैस बजने क्या हुआ, देखो, R और R connect हो गया आपस में, उच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च तो डबल लिकिन पहले आप क्या से कारवन आणा डबल कारवन हो गए र एक्स लिया र र बन गए आपके पास में और यह न था न तो यह एक्स के साथ निकल गया यह देखो इसको ऐसे भी बनाते एक आर एक्स को माल लो आपने ऐसे बनाया बीच में आप लोगों ने na लिए और फिर दूसरी तरफ आपने x और r' को ऐसे लिखा तो देखो होता क्या है यह 2 na है हमारे पास में समाल लें, तो क्या होगा यह बाहर निकल जाते है खटा-खट तो देखो क्या बन जाता है हमारे पास में यहाँ पर simple r से r' connect हो जाता है और 2 times of na x हमारा अलग हो जाता है यह हमारे पास में students votes reaction और यह होती है हमारे पास में शुष्क इथर की presence में यह बस हमें ध्यान रखनी है शुष्क इथर यह वाली भी और जो पीछे हम लोगों ने पढ़ी थी न ग्रिन्यार अभी कर्मक जिसमें बनाया था यह भी शुष्क इथर था निर्जल इथर शुष्क इथर एक ही बात होती है तो दोनों में same condition है जो आपको ध्यान रखनी रहेगी students समझ गए कि अबिकरागी पढ़ी प्रतिस्थापन और फिर इसके अलावा हमने कुछ-कुछ रियक्शन और पढ़ी तीसरी धातूं से अभी कर्या थी दूसरी विलोपन अभी कर्या थी और तीसरी थी हमारे पास में प्रतिस्थापन अभी कर्याएं प्रतिस्थापन में रामांड खिच गई पूरी नाभिकरागी प्रतिस्थापन में फिर SN1, SN2 आगई फिर रैसिमी करण और वो सारे सारे आगए फिर विलोपन पढ़ी फिर धातूं से पढ़ी धातूं में दो पढ़ी अब इसके बाद हम लोग कहले हैं मेगनेशियम से जब रियक्शन कराता है तो हेलो एरिनो की अभिकरियाँ है अब हम लोग पढ़ रहे हैं तो यह एलो एरिनो की अभिकरियाँ पढ़नी है अपने को फिर बस कुछ एक जो product है उनके उपयोग देख करके खतम हो जायागा topic तो देखो hello arena में पहली है नाभिकरागी प्रतीस थाफन अभिकरिया है अब खास बात क्या है कि ये जो है ना hello arena ये नाभिकरागी प्रतीस थाफन अभिकरिया देने में ऐसा interested होते नहीं है क्यों नहीं होते है interested वो बताते हैं हम लोग आपको तो ये aryl halide नाभिकरियाओं के प्रती कम अभिकरियाशील होते हैं तो हम कारण देखते हैं सीधा हम इनके कारण समझेंगे हमारे पास में चार कारण है और exam में अगर मान लो आप से पूछ लिया कि क्यों है कम अभिकरियाशील तो आप बता तो पाओ तो आप इसको बोलेंगे कम अभिकरियाशील कुछ ही होती है एक आदी कोई reaction होती है अब कम अभिकरियाशील होने का कारण क्या है कारण कारण तो बहुत simple सा कारण है है मेरे भाईया दो-तीन कारण है ध्यांस देखेладी हुअं तो देखो उम्हारे पास में क्या है हेपी लो जन बाबू की जए हो हेपी यहां चुड़ा हुआ है इसके बासमें इतनी जारी तीन- तीनयू आई जा होता नहीं न वीडू, क्यों नहीं होता न वीडू, तो इधर देखनेंगा न वीडू, देखो यार अवित्ता ठक जाने के बाद, एनरजी वना के रखने के लिए कुस्तों करना बड़ेगा न, ऐसे ही खुजी खुजी दे रहे हैं खुद को, तो पहला तो क्या है, अनुनाद के कारण, आंशिक द्वियाबंद, पहला है आपके पास में कारण कौन सा, अनुनाद, और अनुनाद के कारण क्या हो जाता है, आंशिक द्वियाबंद, यहां पर हमें देखने को मिलता है, तो पहला कारण आप लिख सकते हैं, अनुनाद के कारण, आंशिक बच्पन वाली बना करके द्वी आ बंद मतलब नुक्लियोफाइल दूसरा है उसके लिए बॉंड तूटना पड़ेगा तो वो तूटता नहीं फिर वो गड़बड हो जाती जैसे यहां पर हमें डवल बॉंड देखने को मिल जाता है और यहां पर हमारे पास में इसके उपर हलका सा positive चार्ज जाता है ठीक है वो तो कोई बात नहीं अब क्या होता है कि यहां से electron फिर यहां shift हो जाता है तो यहां negative आ जाता है यहां फिर क्या होता है यह electron आगे shift होता है फिर यह यहां shift होता है तो यह चार यहां shift हो जाता है तो हमें देखने को मिलता है कि उपर तो double bond है एक्स के साथ में और यहां पर हमारे पास में क्या है अब नेगिट्व यहां आ गया डॉल वोंड यहां अगया तो यह वाला अनुनादी जो संदरचना है ना इनके कारण फोड़ी समस्या रह जाती है यह वापस यहां शिफ्ट हो जाता है तो नेगिटिव यहां डॉल और यह हमें जो चीज चाहिए वो नहीं करके देता तो पहला रीजन हो गया हमारी पास में दूशरा रीजन वया दूशरा कारण बताएंगे तो दुशरा रीजन वया यह यह एप, कि या यहादर जो एक जुड़ा है ना यह जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है या यह SP2 संकरित पर कार्बन है अच्छा, फिर SP2 संकरित कार्बन में क्या होता है SP2 संकरित कार्बन में S गुण अधिक होता है किस से अधिक होता है SP3 की तुल नामे लिख दो भली आप SP3 से अधिक होता है SP3 से अधिक होता है मतलब क्या S गुण का मतलब है कि electron कितना नाभिक के पास में खीचा है तो ये जो carbon है ना sp2 वाला तो इसमें s का power थोड़ा जादा है sp3 से थोड़ा जादा है तो ये बंद के electron को थोड़ा जोर से अपनी तरफ खीचता है तो उसको अपनी तरफ थोड़ा पका ही जलता है कि हम तुम्हार को नहीं जान देंगे, ऐसा, SP3 बोलता है, ठीक, जाना तो जा, तो आप देखो के ना, तो पीछे देखे थे, अपने जैसे मानलो, यह हमारे पास में कार्मन सारे सिंगल बांट्स बना के बैठा है, और यहां पर तो यह SP3 था, तो पीछे वाले जो हमने देखे थे, वो रिएक्शन साइसी थी, SP3 वाली थी, लेकिन यहां पर SP2 आ गया, तो यह एक हमारे पास में थोड़ी समस्या रह जाती है, इसलिए यह रिएक्शन इसलिए नहीं होती, मतलब नहीं होती, दो रिजन हो गया हमारे पास में, तीसरा रिजन देखेंगे, अचा फोटू गींचना है दो, गींचना हो, one, two, three, तीसरा लिजन, तीसरा लिजन है यहां में आले पास में, थर्ड रिजन इस दा, अगर मालनो चलो, तो यहां पर फैनिल धनायन बनेगा, तो फैनिल धनायन अस्थाई होता है, फैनिल धनायन का अस्थाई होना हो, यह चीज अस्थाई है, इस इस क्लिर गाइस, फैनिल धनायन की स्टेबिलिटी बहुत कम होती, होती नहीं ऐसा मानलो आप, फैनिल धनायन अस्थाई होता है स्थाई नहीं होता है फैनिल धनायन का अस्थाई अनुनाद के द्वारा स्थाई नहीं हो पाता अगर ये धनायन की बात करें न तो पॉजिटिव चार्ज घूमने जा नहीं पाता कहा जाएगा यह समस्य रहती है इसके साथ में अब उसके बाद एक और क्या है चौथा रीजन है हमारे पास में संभावित प्रतिकर्शन जैसे मान लो मलते हैं यह कब बना समझे रहे हैं इस पर एक्स डुड़ा होता एक्स निकल गया हमें यह तो चाहरे थे यहां नेगेटिव पाता है और यहां भी नेगेटिव पाता है तो इससे क्या हो जाता है कि जो अटैक करने आ रहा है ना उसको प्रतिकर्शन देखना मिलता है बहुत सारा जैसे समझो इसके चारों तरफ इसके खुद के एलेक्ट्रों फिर यहां पर इसके एलेक्ट्रों हो तो संभावित प्रतिकर्षण देखने को मिलता है, इसको संभावित प्रतिकर्षण के कारण भी अटेक नहीं कर पाता है, मेनला नाबिकरागी प्रतीष थापन है कि एक नाबिकरागी दूसरे नाबिकरागी कि वो रहता दे वहाँ से इसको बोले टाय दा बाय बाय दा पाय यह जा हो tua हाँ से समझ गए सारे स्जूडेंट्स इस बात को तो यसलिए नहीं देता है तो इन में से कुछ अभीक्रियाएं हैं हमारे पास में तो कुछ अभीक्रियाएं कुछ अभी क्रियाएं कुछ कुछ होता है क्या करूँ हाई कुछ अभीक्रियाएं हाँ तो कुछ अभीक्रियाओं में हमारे पास में यह आपके पास में है इसका इसका जखर में यह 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 X है जो यह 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 अलग हो जाएगा न यह यह X अलग हो जाएगा लेकिन यह आसानी से नहीं होती देख रहो न तुम कितने पापड बेलने पढ़ रहे हैं इसके लिए बहुत जढ़ा पापड इसके लिए बेलने पढ़ रहे हैं तो एक बात ध्यान देंगे students जो बिहार, sorry, UP बगरा की जो अलग books चलती है इसको डोव विधी बोलते है डोव विधी फिनॉल का निर्माण के काम में आती है अगर आप से कोई पूछे कि फिनॉल का निर्माण करना है तो आप ऐसे फिनॉल का निर्माण करके बता सकते हो पिनॉल का निर्मान की एक विदी है लेकिन खर्चा पानी बहुत ज्यादा है 623 Kelvin Temperature, 380M Pressure भाई यह कहां से लाएंगे इता अरे अत्रा कहां से लाओगे तो देखो हम आसान बना सकते हैं इसको बहुत पाईसा खर्च हो रहा है न तो इसको हम थोड़ा इजी बना सकते हैं थोड़ा आसान बना है थोड़ा आसान बना सकते हैं इस मेथड को बना सकते हैं थोड़ा सा आसान बना सकते हैं कैसे आसान बना सकते हैं देखेंगे सब्देने सांती से इस बात को कि अगर हम क्या करें और्थो और पैरा पर इलेक्ट्रोन अपनयक समुह लगा ले कैसे बना सकते हैं और्थो व पैरा पर इलेक्ट्रोन विद्ड्रोइंग ग्रुप लगा कर कैसे और्थो और पैरा पर इलेक्ट्रोन अपनाने वाले समुह लगा कर कि अपना बना ले मुझे अपना बना ले वाँ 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 दिल के शहर में नगर तू बसा ले क्या शांदार बात है तो यहां देखेंगे यहां पर हमने माल लीजिए यह ने यो टू जोड़ दिया रिख अभी जो एनो टू होता ना अपनी तरफ खीचने वाला आदमी होता है मतलब क्यों होता है इस और नेगेटिव है क्योंकि देखो ना तुम नाइट्रोजन तीन बांड बनाता है तुम चार बनागे वाटे वससे तो इसने क्या अगर रखा है खुद का तो लोन पेर हो भी दिरखा है तो इसके उपर पॉ अब हम उसी रियक्षिन में यह वही रियक्षिन लेना यह तेंपरेचर और प्रेशर का देखो क्या हाल होता है एने वह लेना है और मात्र 443 केल्विन पर ही अपना काम निपड़ जाता है एच प्लस नेना है थोड़ा अल्का पूल का अमल ले लिया आपने 443 कहां आपको 300 380m लेना पड़ रहा था, 623 Kelvin temperature लेना पड़ रहा था, केवल temperature चीए, pressure का भी लपड़ा नहीं है, same reaction हो जाएगी, same reaction आपकी हो जाएगी, ये X की जगे कौन आजाएगा, आपके पास में OH आजाएगा यहां पर, और नीचे बस आपका ये NO2 रहेगा, उसका खुज नहीं कर सकत अब जैसे मान लो कि अगर, दोनों जगाँ उपर हो, जैसे मान लो हमारे पास में ये चीज temperature और कम हो जाएगा, बस ये बताना चाहरा हूँ मैं आपको, कि यहां पर हमारे पास में X हो, यहां भी NO2 हो, और यहां भी orth हो और पेरा, keep this in mind, meta पर नहीं लेते, इस पर नहीं ले हो जाएगा, और आपको product वही मिल जाएगा, जो आप चाहते हैं जन्मों से, कि भीया, यहां तो NO2 है आपका, यहां भी NO2 है, आपका ठीक अच्छी बात है, यहां OH हा जाएगा, और NAX, NAX यहां पर हमारे बाहर निकल जाएगे, क्या हमारा 2,4-dinitrofenol, 2,4-dinitrofenol बन गया, समझे रहे हैं सब देने इस बात को, अब अगर मान लो, हम तीनों तरफ ही नाइट्रो गूरूप ले ले वो इतने electron इसके खींच लेते हैं, कि यह reaction जल्दी हो जाती है, मतलब क्यों होता है, कि इसके electrons को अपनी तरफ खींच लिया जाता है, बुरी तरफ से, तो यह X जो है New page, तो यहाँ देखें सब देने, क्या है, कि अगर हम मान लो, इसी में ही क्या करें, तीनों तरफ नाइट्रो ले ले ले, इदर दोनों और्थो पर नाइट्रो ले ले ले, और पैरा पर भी नाइट्रो गूरूप ले ले, तो यह reaction बड़ी आसानी से हो जाएगी, केवल मत देखा है, हम लोगों ने यहाँ पर, CL, CL, CL के example लिये हैं, वैसे सारे के सारे हम लोगों ने, बहुत simple में, अपने क्या किया है, इसको heat ही कर दिया ना, पानी में डाल करके, तो यह अपना काम हो जाएगा, यहाँ पर, हमको क्या मिल जाएगा, यह नाइट्रो मिल जाएगा, यह भी नाइट्रो ग्रुप रहेगा, और यहाँ नीचे भी नाइट्रो ग्रुप रहेगा, यह गला ही धुल गया अपना तो, नहीं मतलब धुला नहीं है, धुला नहीं धुलेंगे इसको, इसी easy हो गई, मतलब जितना आपने electron अपने एक समुह उसमें लगा दिये ना, त अगर माल लो आप नाइट्रो मेटा पर लगा दोगे ना, तो उससे कोई फरक नहीं पड़ेगा, मैं बताता हूँ आपको देखो यह चीज हो क्यो रही है, तो देखो आप पीछे आओ देखो, पुरानी इतिहास देखो थोड़ा सा, यह अपने देखा था, कि कोई भी अग अगर आपने क्या किया देखो, यहाँ पर पैरा पर NO2 जोड़ दिया, तो पैरा वाला क्या कर लेगा, उसको खीच लेगा माइनस को, अपनी तरफ खीच लेगा माइनस को, तो उससे क्या होगा, कि क्लोरी निकलने पर मजबूर हो जाएगा, OH वहाँ पर सेट हो जाएगा, तो उसी समय, जब यह माइनस को स्ट्रक्चर मिल जाता है, समझ गाई, कि नाइट्रोजन उस माइनस को खुद पर आते ही पैरा पर खीच लेता है, और as a result, वहाँ पर माइनस उसको लगता है, क्लोरीन पर हमार तो बच्चा गया, हाथ से लेक्टोन आयागा नहीं वापिस, तो वो निकल लेता है, पतली ग तो नाइट्रोजन ने खीच लिया उसको अपनी तरफ, उसका तो काम ही यही था, उसको लगा यही था, तो उसने जैसे ही खीचा, तो यह क्लोरीन को लग गया कि हमारे एक एलेक्टोन वापिस नहीं आने वाले चलेना ही ठीक रहेगा, तो क्लोरीन यहां से निकल आता है, ह ऐसे ध्यान रख सकते हो, तो यह देखो, अनुनादी सन रचना से, अब देखो यह तो चलो समझ में आ जाता है, मैटा वाला समझ में नहीं आता, मैटा वाले का कोई फाइदा नहीं है, अगर आपने मैटा पर नाइट्रोगरूप लगा दिया तो उसका कोई फाइदा नही हो, क्योंकि आपने ओएच ने अटेक किया, ओएच यहां पर आके लगा मालो यह अवस्था बनी, तो अब मैनस का चार्ज जब घूमने निकल रहा है ना अनुनाद में, तो वो मैटा पर आता ही नहीं है, मैटा पर आएगा तो नाइट्रोगरूजन खीचेगा ना, उसको नाइट्रोगरूजन लगाते हैं, तो उसका कोई मतलब नहीं होता, यह मैं एक्सपेक्ट नहीं करता कि एग्जाम में इतना इतनी बड़ी सानुचना तुमको बनाने के लिए बूलेगा, बट अपनने सीखी है, डीटेंड लेक्चर में इसको बनाया है, अपनने, आप चा कोई इॉलेक्ट्रोण मांगने है, बेंजीन देने के लिए लुए टयार है, बेंजीन के पास पर ओर्तूपर मैनस ह्योग परापर मैनस है, अनुनात के चख़खर में, यह इसके कारण, आपने इलेक्ट्रोण देटरा सेवाता है, गुमादा रहता है और पर लयुग्रपर परा पर औरपर पर है जाय को यह आओ कुछ होतो तो सही आूथ ही और पटार यह स Talойд बहाद दुगा यह सी तो यह वाली रिएक्षांस तो अच्छे बलकी है, Hello Erin, तो देखो इसमें कौनसी कौनसी reaction है हमारे पास में students, तो इसमें है हमारे पास में hello janan, पहली reaction, hello janan, अगर मेरे को hello janan ही जोड़नी है तो, जैसे मानलो, मैंने ये ले लिया, benzin drink को ले लिया, chlorine ही इसमें already, लेकिन मेरे को chlorine ही add करनी है, hello jan ही करवानी एड, तो हमको यहाँ पर लेना पड़ता है FECL3, उत्परे रख्यों रूप में क्या होता है, यह Lewis अमल की तरह विवहार करते हैं, वही पुराने जमाने का इनका mechanism है, बस इसको निर्जल लिया है, निर्जल FECL3, क्या बन जाएगा हमारे पास में यहाँ ध्यान देंगे, तो यह chlorine जो है, दो जगे आके जुड़ेगा कहां कहां, एक तो और्थो पर और दूसरा पैरा पर, क्यों देखना सुनना, यह chlorine टूटता कैसे है, CL+, में टूटता है और CL- मैनस में, तो CL- तो इसके पास जाता है, और CL+, यहाँ जाता है, और कायदे से यहाँ से निकलने वाला जो hydrogen है, फिर हो CL- से जुड़ जाता है, यह मैं कितनी बार तुमको कथा कह चुका हूँ पहले भी, तो इसको नहीं लिखूँगा, मैं यहाँ पर इसको हटाऊँगा, मैं सीधा product बनाऊँगा, तो हमें केवल main prorator से मतलब है, तो एक चीज हमको ऐसे मिलेगी, यहाँ chloro है, यहाँ chloro आ जाएगा, यह वाला हमारे पास में क्या होगा, ortho dichlorobenzene कह सकते हैं इसको हम लोग, और यह क्या होगा, हमारे पास में 1,4 dichlorobenzene हम लोग इसको कह सकते हैं, तो यह वा तरफ भी खुद के लेक्ट्रोन हैं, दोनों में लड़ाई हो जाती है, तो यह वाला कम बनता है, वो जादा इस्थाई है, जादा बनता है, इसमें क्या है, तो यह इसका नाम आप 1,2 dichlorobenzene कह सकते हैं, 1,4 dichlorobenzene, 1,2 dichlorobenzene, दे ताली, simple है, इसकी reaction तो बहुत simple है, बहुत करके अंत की तरफ, सेकेंड है, नाइट्रो करण, क्या है स्टुदेंट्स, नाइट्रो करण, नाइट्रो गुरुप जोड़ना है हमको, तो यह लिया हमने, हैलो, एरीन को, इसमें क्लोरिन ले लिया, माल अपन ने, और नाइट्रो करण करने के लिए, हमको reaction करानी है, इसमें भी सेम उत्पात बनेंगे, आपको यह चीज ध्यान रखनी है, तो क्या बनेगा, आपके पास में क्लोरिन आ गया, तो यहां पर आप ध्यान रखोगे, तो और तो और आपके पास में नाइट्रो गृप जुड़ेगा, और दूसरा जो प्रोड़क्ट बनेगा, उस वन क्लोरो, टू नाइट्रो बेंजीन इसका नाम हो जाएगा, इसमें भी वही सीन है, देखो क्या, येवाला आपके पास में मुख्य उत्पाद बनता है, लड़ाई के खारण, और येवाला अल्प बनता है, क्योंकि इनमें लड़ाई जाता होती है, उसमें लड़ाई नही करना अपने को यह one chloro to nitrobendine मतल אז को क्लोरिन का सि पहले आए गा नाइट्रो जन अन बाद में तो one chloro रो कि कि तो nitrobendane है यह सारी इक्षंस सिमिलर है और थो और पेरा पर कुछ-kुछ-कुछ लिदा कर जोड़ लो उसका नाम आब आप ख़ुद रख सकते हैं अब जी के सलफोनेशन तो सलफोनेशन सलफोनी करण कह सकते हो आप इसको सलफोनेशन अंग्रेजी शब्द है हिंदी वर्ड है हमारे पास में सलफोनी करण क्या होता है तो भाई सलफोनी करण देख लो क्या होता है सलफोनी करण में हमारे पास में बेंजीन रिंग है जिसमें क्लोरीन मा किसे सांद्र H2 SO4 से अकेले सांद्र H2 SO4 से अकेले गरम करते है इसको तो हमको क्या मिलता है SO3H group add हो करके मिलता है मालो यह group है तो यहाँ पर SO3H यहाँ add होता है और SO3H पैरा पर add होगा यह SO3H नाम क्या होंगे वही देखो यह मुख्या है और वो आला हमारे पास में अल्प है नाम क्या होंगे तो एक का नाम है हमारे पास में क्या 4 chlorobenzene sulfonic aml 4 chlorobenzene sulfonic aml एक का लिख लो दूसरे का खुद लिख ले ना 4 chlorobenzene sulfonic aml यह सारी conversion में कोई सी भी आ सकती है 4 chlorobenzene sulfonic aml इसको 2 chlorobenzene sulfonic aml बोल दोगे सेम काम कर रहें के नहीं कर रहें सेम काम डिट्टो यहाँ पर क्या sulfonic group जुड़ गया हमारे पास में sulfonation हो गया हमारे पास में हमारे पास में यह था तीसरा चौथा है हमारे पास में यहाँ पर फोटो ले लियो तो ले लो नहीं तो ले लो 1 2 3 4 4 छौथा है भ्या आपके पास में हाँ पर fridle kraft abhichriya रे पैसा वसूल abhichriya 수rium क्राफो यह तो उस में भी पढ़ चुकिया हम दूसरे chapters में भी किया है bankruptcy और आम की अबिकरण क्या है तो कौनजी कौनजी है हमारे पास में, तो बहुत सिंपल है, देखो, एक में तो हम लोग क्या कर रहे हैं, अलकिल समूँ इसमें जोड रहे हैं, तो जैसे हमारे पास में क्या है, हेलो, बेंजीन है, मतलब क्लोरीन है मान लो, तो इसका मैं रेक्शन करा रहा हूं, let's say, CH3Cl ले ना होता हमको कोई सा यहां पर, तो बहुत सिंपल है, देखो, यह टूटेगा, ऐसे टूटेगा, कि क्लोरीन जो है, दोनों एलेक्शन खुद ले जाता है, नेगेटिव चार्ज के साथ भाग जाता है, यह बचता है, तो यह कहां अटेक करेगा, और थो और पहरा पर अटे इस्तरी पैरोँ पर, मैथिल है, क्लोरो है, क्लोरो का सी पहले, मैथिल का है यह PraEL hym बाद में, तो 1-2-2-methyl-benzine, और 1-4-methyl-benzine, यह आपके पास में है, अलप उत्पाद और वह वाला है, आपके पास में मुख्य उत्पाद, क्या कोई सवाल? इसको बोलते है alkili current क्योंकि alkyls हमों जोड़ा न methyl क्या हो गया alkili होगा तो इस वाले को बोलते है Friedel Kraft alkili current alkili current Friedel Kraft की दो reactions है उसमें यह वाली alkili current है दूसरी देख रहे है वो acil current होती है उसमें acil group जोड़ता है यह जोड़ रहा है तो इसमें फोल्डार को सबसेılar तो इसल गूरूप कहा है तो इसमें तो इसको जोड़े लिए देखो जोड़न nom तो देखो काम तो आपको अभी वही करना है आपको चीज तो वही ले नहीं है इसका reaction हमें कराना है यहाँ पर SL group से अब देखो SL Sumoho क्या होता है यह याद कर लो SL Sumo तो SL Sumo होता है हमारे पास में R C double bond O डुरू अब यहाँ कुछ भी हो सकता था रहा कच्छो भी हो सकता थो तो माल लोगों ने यहाँ लिया CS3 C double bond O और let's say CL तो यहाँ क्या किया हम लोगों ने वापस से निर्जल ले लेल CL3 लेलिया तो उससे क्या फाइदा मिला अपने को यह लूई समल से बस यही फाइदा होता है यह इस bond को गजब तोड़ता है यह नेगेटिव आके यह यह इसकी तरफ आ जाता है तो यह पॉजिटिव बसता है समझत रहों कार्बन पर पॉजिटिव चार जायता है तो यहाँ नेगेटिव है यहाँ भी नेगेटिव है और पैरा पर भी नेगेटिव है तो और थो और पैरा वाला हम लोगों को प्रोड़क्ट मिल जाता है मतला आप देखोगे हमको कुछ ऐसा मिल जाता है ऐसे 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 और यहाँ पर है हमारे पास में क्लोरीन यहाँ पर इधर और आप देखोगे तो एक ग्रूप यहां जोड़ गया C double bond O और CH3 प्लस प्लस ब्र्र उस पर जोड़ दो ना पैरा पर जोड़ दो CL यहां पर और एक इसको यहां जोड़ दो मालो double bond O यहां पर है और CH3 को अपर ने यहां पर जोड़ दिया इस तरह ऐसे बना दो तो यह क्या बन गया हमारे पास में acyl group उसमें जाकर add हो गया समझ रहे हैं इस बात को सारे students तो इसका नाम देखो क्या रखेंगे 2 chloroacetophenone वाँ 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 ऐसे भी नाम होता है 2 chloroacetophenone यह है आपके पास में 2 chloroacetophenone 2 chloroacetophenone और यह होगा आपके वाँ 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 है जनम जनम से जो चलिया रही है यह मुख्या है आपके पास में और यह वाला आपके पास में अल्प उत्पाद बन रहा है मैं कह रहा हूँ दिल पे चापलो उसको अजनमान जी के तो दिल खोल गए तो में पोचे कौन रहते हैं अंदर तो पोले तुम फ्रीडल क्राफ्ट अल्किली करनो असली करनो अम को याद भी यह तो बोले फ्रीडल क्राफ्ट बोला और तुम चलो हो गए इसको तो ऐसा याद रखना है क्योंकि एक्जामस में ये ही पूषी जाती है सिधा नेली पर ऐं रिक्षन फूछी जाती है सिधा या मानलोँ एक्जाम में पूछ लेगा कि अल्किली करन के लिए हमारे पास में उत्पाद अभिकारक कौन सा लेना पड़ेगा फ्रीडल क्राफ्ट SLE करण के लिए अभी कारक क्या होंगे एक नमबर का question बंगे objective दो-दो चीजें लिखी वे होंगे चार options में सही वाली पैचान नी किसी भी तरह से questions हमसे इस तरह से पूछे जा सकते हैं ये था SLE करण समझ गया सारे students बढ़ जाएं आगे बढ़ जाएं इस इस क्लियर सेम फिनॉल की भी है सेम इसकी है तो सेम सेम तो याद रखनी चाहिए ना अलकॉल फिनॉल में भी है सेम रेक्शन फोटो ले लो इसकी 1,2,3 ये तो लिखनी लिखनी आपको copy में जो चीजेशे में लिखकर के लाया था आप लोगों के लिए वो इतनी important नहीं थी महला थोड़ी थोड़ी थी लेकिन ज्यादा ये most important है वो तो अपन हाथ से लिख रहे है अब देखो उसके बाद क्या है हमारे पास में धातों के साथ अभिक्रिया तो अभी हमने पढ़ी अब अब अपन धातों के साथ में अभिक्रिया पढ़ी ना अब अपन धातों के साथ में अभिक्रिया पढ़ रहे है धातों के साथ में ये अभिक्रिया बस ये थोड़ी सी reaction सो और है धातों के साथ अभिक्रिया तो इसमें जो पहली reaction है है मारे पास में वो है words फिट्टिंग यहां पहले आपन देख लेते हैं fitting देख लेते हैं आपको दो-दो ये चीजें भी लेनी पड़ेंगे इसको टेड़ा बनाते तो मज़ा आता ये एक सहां से निकलेगा, एक सहां से निकलेगा दोनो एने निगल जाएंगा उसके साथ में और फिर क्या बनेगा, दोनो फैनल आपस में जुड़ जाएंगे मतलब डाई फैनल बनेगा हमारे पास में दोनो बेंजीन रिंग जो है आपस में ऐसे जुड़ जाएंगी समझ रहे हैं सब दोने इस बात को क्या है ये हमारे पास में डाई फैनल देखो याद करो, वोड्स अगर याद है तो ये वाली भी याद है वूड्स और फिटिंग साथ में याद होती है और यहाँ पर क्या बन जाएगा, आपके पास में टू टाइमस राफ ने एक्स बन जाएगा कोई डाउट है किसीप को इसलिए ter direct reaction you can be непontinent miss है अच्छा इसमें क्या लेते हैं अंह们 लोत निर जल शुश्क इथर या निर्जल इथर एक ही बात है शुश्क इथर या निर्जल इथर देखो उसमें भी यह लेते है ग्रनेयर अभी कर्मक वाले में भी यह लेते है इसमें भी यह लेते है अचा इसका वोड्स फिटिंग फिर क्या होगी अरे भीया बहुत सिंपल है दोनों को mix कर दो Woods और Fitting दोनों को mix कर दो मतलब कैसे एक आपने लिया ये चीज जैसे मान लो मैं आपके बता हूँ ऐसे लो देखो ऐसे बनाव इसको मान लो ये एक्स जोटाव है आपने दो sodium ले लिया आपने दूसरा ले लिया Rx मतलब एक तो बेंजीन वाला और एक सिंपल वाला इनकी जब रियक्शन कर रहा है या आपने बाकी सब कुछ से यह ही चल रहा है तो यह दोनों X जो है यह sodium के साथ बहार आ जाते हैं तो हमें तो वही अरे उल्टा बनाना था इसको मेरे को इसको मेरे को उल्टा लिखना था आर यहां लिखो X यहां लिखो तो टू टाइम से ने एक बाहर आ जाएगा और आप देखोगे तो बेंजीन रिंग से जाकर के कौन जूट जाएगा नॉर्मल जो कारबन चेन है वो बेंजीन रिंग से जाकर के जूट जाएगी क्या सबको यह अली बात समझना रही इस इस क्लिर गाइस यह बहुत इंपोर्टन है मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ यह क्वेशन से एक्जाम में डायरेक्ट पूछे जाते हैं डायरेक्ट लाइक दिस और इसमें भी क्या लेना है आपको शुष्कीथर बोले तो निर्जल इथर इसमें भी आपको लेना रहेगा यह है सी शुष्कीथर आपको लेना है वुट्स फ्टंग और यह हया वोट्स अभी करिया wegen yogurt ए टीमों सेम और वर्ट्स फिट्ट्र वुट्स होथ अगर एक है तो तीन या देखिंग वोट्स क्या होता फिटिंग में फ्टिंग में हो चाहिए और फैनल में भी फैलड हो जाएगा और वोट्स फिटिंग में तो दोनों ही आ जाएंगे उसमें तो क्या है समझ गए सारे स्टुडेंट्स तो ये हमारे इस चैप्टर की रियक्शन भी पूरी हो गई अब बस हमारे पास में क्या है स्टुडेंट्स कुछ एक योगिक हैं जिनके हम लोगों को उपयोग पढ़ने हैं और एक डीडीटी है मतलब मैं पांच मिनट और लोगा बस आपके और इस चैप्टर को अपन टाटा बाय बाय सस्री अकाल बोलेंगे जैश्री राम बोलेंगे आज तो दुल गया तो यहां देखेंगे सब्जने पॉली हेलोजन योगिक वैसे तो यह देखो तुम खुद पढ़ सकते हो और इनमें यह सारे इंपॉर्टेंट नहीं है केवल डीडीटी जो है एक उस पर क्वेश्चन बनते हैं फ्रकारि दीडीटी लास्त में तो भ़ली वारे स्पीड में देख लेता है इसको विलायक के रूप में आता है पेंट में अपनायख होता है तो आरे सुभार निकालने लिए प्रोपलेंट के लिए उसको काम में लेते हैं और शादी निर्माण में विलायक के रूप में धातू कि सफाई में फिनिशिंग विलायक के रूप में अच्छा नहीं वाईू में थोड़ी सी मातरा अगर हो तो क्या होगा द्रश्य शंता में आंशिक शिंड़ता आती है सुनने में और देखन में कम होती है GAR हलकी सी हवा में ये हो तो वाईू में अधिक अंपर्क में आने ही कॉर्णिया जल सकता है, अगर सीधा आंखों में चली गए ना तो कॉर्णिया यह जो ऊपर की परत जो है हमारी उसको जला देगे आंखों की, इतनी खतरनाक चीज़ें बताओ, हतियार है हतियार, ट्राइग्लोरोमेथन, क्लोरोफॉर्म सब्ज़ने जानते हैं, पूरी दुनिया यानती है इसको, क्या है CH-Cl3 होता है ना क्लोरोफॉर्म तो, विलाया के रूप में, प्रशी तक के रूप में भी ठंडा करने के चीज़ें आती हैं और साथ में आप देखों के पहले चिकित् पर क्या है वायू में इसकी अल्प मातरा से सांस लेने में चक्कर ठकान सर्ग में दर्द ऐसी की तईसी ही दिर्ग कालिक संपर्क से लिवर और व्रक का शय हो जाता है लिवर मतलब यकरत मतलब लिवर और व्रक मतलब किड़नी तो लिवर और किड़नी खराब हो जाते हैं अगर लंबे समय तक इसके संपर्क में आये तो आप किदनी, बताओ, कोई चीद हवा में दिख भी नहीं रहे आपको, और इतनी खतरनाक है, प्रकाश की उपसिती में वायू दौरा धीरे धीरे ऑक्सिजनित होकर कि अत्य दिख विशाली गैस यह बनाती है, फॉसजीन बनात कि पूर्टा भरी हुई रंगीन बोतलों में रखते हैं, आप बोलना क्योंकि अगर यह वायू में संपर्क में आ गई और इस पर प्रकाश पड़ गया, तो यह क्या बना देती है, फॉसजीन अत्यंत जहरी लिगे, इस होती है, तो इसकी बोटल के ऊपर देखोगे ना, त ऐसे मानलो यह बोटल है अपने पास में तो इस बोटल में ऐसे कोई भी कोल्डरिंग की बोटल आती है तो उसमें उपर खाली जगे छोड़ते हैं लेकिन इसमें जगे नहीं छोड़ते हैं क्योंकि अगर हवा रह रह गई उसमें तो फॉसदीन मन जाएगी और फॉसदीन खो कोड़ो कर दिया चालू घयर मैं गहरा हूँ कि ट्राइयोडमेतन यह ध्यान में रहना चाहिए अपने को एंटी सेप्टिक के रूप में भी काम में आता था एंटी सेप्टिक मतलब समझते हैं कहीं चोट लग गई तो उसके उपर लगाने के काम में भी आता था लेकिन इस इसको अब काम में नहीं लेते हैं पहले लेते थे इसको पहले चोट लग गई तो इसी को लगाते थे लेकिन अब नहीं लगाते क्योंकि बद्बूस ही आती थी इसमें से टेट्रा क्लोरोमेथन मतलब कार्बन के पास में चार-चार क्लोरीन हो कार्बन टेट्रा प्रशी तक बनाने में एरोसॉल कैन के लिए प्रणोदक मतलब बहुत सिंपल है एरोसॉल कैन जाक बाहर निकलती है तो जाक को बाहर निकालने वाली चीज यह है फिर क्या कह रहे है औशद उत्पादन में सामने विलायक की भंती तो यह आप देखो ना बहुत सारे विलायक ह जैसे कोई औशदी है घुली नी पीने की दवाई बनानी हमान लो तो उसको इसमें मिला दो तो उसमें घुल जाएगी औशदी पिला दो उसको ऐसा 1960 के मध्य तक यहां उद्योगों में ग्रीज को साफ करने वाले द्रव तथा घरों में दाग दब्बे हटाने वाले द्रव और अग्नी शामक के रूप में ज्यादा उप्योगी था में स्थाई शती हो सकती तो इधर की जो भी आप पढ़ रहे हो ना इनमें से काफी सारे ऐसे हैं जो हमारे लिए खतरनाक हैं गंबीर इसे दी मूर्शा आ सकती है ब्योंश हो सकता है गहरी मीन मृत्य हो सकती है देखो हिर्दय की गति अनिय में तो जाती है दिल रुप सकता बताओ आंखों के संपर्क में आने पर जलन उत्पन होती है CCL4 उपरी वायू मंडल में पहुंचकर ओजोन परत को विरल बना देती है जिससे यूवी किर्णे प्रत्वी पर मनुश्यों में तवचा कैंसर आंखों की विमारियों तो था विकार और प्रतिरक्षा प्रणाल होता है skin cancer होता और ऐसी खूप सारी चीज़ें ऐसा होती है आखों की बीमारियां होती है तो अच्छा का cancer होता है और प्रतिरक्षा प्रणाली हमारी खराब जाती मतलब विदारण होना मतलब जो हमारा immunity system है जो हमें बीमारी से लड़ने में help करता है वो system कमजोर होता है हमार क्लोरो फ्लोरो विपन मेथेन और एथेन में जितने भी क्लोरो लगाना है आपको जैसे मालो cf4 हो गया cf3cl हो गया cf2cl2 हो गया cfcl3 हो गया और भी अगर ऐसे बनते हैं मेथेन और एथेन के ऐसे composition तो उनको फ्रेयान बोलते है तो यह प्रशीतक के रूप में बहुत ज्य ज्यादा यही काम में लिए जाते है अब तेरे के स्थाई निश्क्रिय तथा निरावेशी नौन टॉक्सिक असंग्शारक मला स्थाई हैं निश्क्रिय हैं reaction नहीं करते हैं निरावेशी होते हैं नौन टॉक्सिक होते हैं असंग्शारक होते हैं नौन को रोजन नहीं करते खराब नहीं करते चीजों को आसानी से द्रवित हो सकने वाली गैसे है इसली इनको लिक्वीफाय भी हम लोग कर सकते हैं स्टुडेंट्स फ्रेयॉन फ्रेयॉन 12 जो है ना CF2-CL2 इसका नाम है फ्रेयॉन 12 सरवादिक प्रयोक्त है जिसका उत्पादन स्वार्ट सभी क्रिया द्वारा CCL4 से किया जाता है अब देखो कितनी important बात हो गई अगर आप जीवन में कभी chemistry continue करना चाहते हो तो important है नहीं तो क्या है एरोसल प्रणोदक के रूप में तो सारों में लिख देना इस सेप्टर में कहीं आ जाते हो अगर कहीं पूछागा नहीं वेस्तो एरोसल प्रणोदक चार बारी बता दिया में तुमको यह ओजोन परत को इसका question आता है आप लोगों के कुछ कुछ लोगों के यह important इसका structure आ जाता है और कुछ नहीं एक नंबर में दो नंबर में structure पूछ लेगा और नाम पूछ लेगा बस यह द्यान रखो तो क्या है हमारे पास में यह तो इसका history है second world war के time के बाद में इसको बहुत जादा काम म और टाइफस वाहक जूओं को समावत करने में प्रभावकारी होता तो मलेरिया के मच्छर मारते थी और टाइफस जूओं होती है मत एक जूओं होती है वो टाइफस फैलाती है टाइफस एक खतरनाक बिमारी है तो उन दोनों को खटम करने के लिए काम में आता था वो कीटों के अनेक प्रजातियों ने डीडीडी के प्रति प्रति रोधात मागता विक्सित कर ली मतलब मानना समझना ऐसा है अगर कोई पराशेटा मौल गोली दे रहे हैं बाद बाद के लिए तो क्या होता है फिर हमारे शरीर को ना उसके आदत पढ़ जाती फिर नया अगर बै को बनाने तो अब उससे फर्क नहीं पड़ता उसको तो वैसा ही क्या हुआ कि जिन कीडों कीटों पर और मच्छरों पर डाल रहे थे ना इसको उन मच्छरों को समझ में आ गई कि इससे बचना कैसे है तो उनने अपने बच्चों को समझा दिया तो अब जो नह मच्छर है उनमें इसके लिए प्रतिरोधात पकता है कि यह उससे लड़ लेते हैं अब मतलब इसका मतलब यह है कि यह जो है हमारे पास में कीट यह से नहीं मरते है ऐसा समझ सकते हैं आप लोग तो फिर उसके बाद क्या है डीडीडी के अत्यदिक रासायने के स्थाय तो तथा इसकी प्रतिर में बदी रहती है अंतर गरहन लगातार इस फ्रहिगताय से होतारहि तो जन्तों में डीडीटी की मत्रा समय के साथ बढ़ती जाती बढ़ती जाएगी, बढ़ती है कि फिर प्रॉब्लम्स होंगे उससे तो सेयुक्त राज्य में 1973 में इस पर प्रतिबंद लगा दिया गया था लेकिन आज भी हम लोग दुनिया में इसको खूब जादा काम में ले रहे हैं बसे लास पेज इसका स्रॉक्चर देख लो आप लोग दो नंबर का सवा आपसे एक्जाम में पूछा जा सकता है ध्यान में रखेंगे स्रॉक्चर इसका बताना है हम लोगों को और इसके बनने की रियक्शन एक रियक्शन बस हमसे इसके बनने की ध्यान में रख सकते हो स्रॉक्चर देखो बड़ा सिंपल है क्लोरीन कार्बन क्लोरीन क्लोरीन ट् और फैनल यह रहाए आपके पास में इधर भी तो इसका नाम किया दिडिटी बोलते है बति है इसको तुम पर नाम ऺंड ड क्लोरो बाइए क्लोरो क्योंकि नपक्लोर mooi फिर डी स्बीड चाट इस आकना स्लिला सामाने नामें आयूपेसी नहीं द्यानक यहां लिघतुक गओंगे लोर कि लोर अब वहाइर आप लोगों अगर नो पर यह कर बदोस्कीन तो एतेनों कि ट्राइपलो एतेन तो इसके बनने के लिए अपने को दो चीजे चीजी होती कुछ खास नी ये रहाओ में इसके बनने की रियक्शन वह तो हम तुमार बड़े भाईया हैं इसलिव बता रहें हलागी देखो दुनिया भर की किताब हों देखो दस चीज़ें बता देंगे होगा दस चीज़ों से हमको मतलब नहीं होना चाहिए हम तो मुद्दे की बात करें बस एक चीज होती हमारे पास में क्लोरल उससे बनाते हैं इसको कैसे यह तो वाइट कलर लेते हैं अपन बना के दिखाते हैं तुम लोग को यह याद कर लेना अगर तुम लोगों को लगता है कि आपके यहाँ पर यह वाला बनाने का रियक्षिन आ जाएगा तो इसको याद कर लेना यह डबल बॉन्ड ऑक्सिजन इसको बोलते हैं कोरल CHOR-L, हिंदी में लिखना चाहँ तो इसको कोरल ऐसे लिख लेना इसका सामझ नाम है अब क्या होगा इसका रियक्षन हमको दो-दो क्लोरो बेंजीन से करानी है और एक और से करानी है तीरा हो गया तीरा हो गया तीरा तो इनमें गार वी बना लुआ बैसे ऐसे एक एक आइडरोजन को भाःर निकाल दिया जबर दिंद्द क्यूद्गीूंकि से सिंपल है ना बेखो इसका हाइडरोजन इसका ओक्सिजन जो है पानी बना कर गया निकल जाएंगे काम हो गया तो क्या होगा एक H2O अलग हो जाएगा हमारे पास में माइनस H2O कर दो और ये प्रोड़क्ट आपके पास में जाएगा दो क्लोरो बैंजीन लेने और इसके सामने एक ऐसी चीज लेनी है जो जोड़ करके वही चीज आपको बना करके दे तो स्टूडेंट्स थेंक्यू सो मच यार लव यौल यार हमारी पीट गई आज तो हम सांदार वाला जो है सोने वाले हैं तो एक काम करो फटा फट से फोटो ले लो और एक चीज में आप लोगों को देखो यहां पर अनौन्स कर देता हूँ यार लास्ट में कि देखो मैं ना तुम लोगों के लिए मतलब इसके प्रिवेस है इसके जो क्वेशन्स है ना वो छाटने का मेरे को थोड़ा समय नहीं मिल पा रहा है लेकिन मेरे को पूरी उम्मीद है क्योंकि अपने 12 में अगर हम बिहार बोर्ड को छोड़े तो बाकी सारे बोर्ड के जितने चैप्टर है अपने में जो कॉमन चैप्टर है तो वो जादा नहीं बच रहा है अपने पास में अगला अपन जैसे उपसास है जो के योगी का कर लेंगे फिर एक और हम लोग D&F ब्लॉक का देख देंगे मालो फिर हमारे पास में बच रहा है विलैन बच रहा है वैजुत रसायन बच रहा है अगningar ब इस बास चैप्टर अपने पास में और बच रहे Regel बो अगर इतने हो जाते हैं तो मुझे लगता है कि last के days में भी अगर मैंने आपको ये चीज दे दी ना last के 15 दिनों में भी टिक करके मैं आपको PDF जो है वो दे दूँगा previous years की तो मुझे लगता है settle हो जाएगा काफी और अभी क्या होगा कि आपका एक बार course हो जाएगा जैसे अभी कि Amin वाला chapter थोड़ा अठका हुआ है तो फिर मेरे को थोड़ा आराम आजाएगा मतलब थोड़ा समय मिल जाएगा जैसे 10 का भी course हो जाएगा तो थोड़ा समय मिलेगा हाला कि देखो ये तो जूठी है वैसे क्योंकि one shots होते हैं तो समय नहीं मिलता बिल्कुल हमें नहीं मिल पाता तेकिन फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ कोशिश प्रयास मेरा जारी है मैं भी मेरे साथ जुड़े हुए मैं भी करी रहा काम है ना तो बस आथ की वक्षा में इतना ही रख रहे हैं बस आप सभी से request है कि वीडियो को लाइक करना है शेयर करना है जतना आप कर सकते हो ताकि मतब लेर्मेट शेयर जो चाहता है वो सच हो पाए जो नाम है सार्थक हो पाए और बस अपने जुनियर्स को भी बोलना है कि जुड़े हैं अगर जोड सके तो और आप लोगों को में ही बोलूँगा कि देखो हम तो आपको मौका दे रहे हैं आपको फीस वापिस दे रहे हैं आप 90 परशंट ला दो फीस वापिस ले जाना आप आपकी तो बस थेंक्यू सो मच आज शांदार वाला थकें मिलेंगे आपसे पन एक और वन शॉट में उतनी ही उर्जा के साथ में ठकें तो क्या हुआ यार आपकर करके वापिस दे आरो जाएंगे सुबह तक तो चलिए सुडेंट्स